हाँ प्रो, मैंने प्रोग्राम ऑनर्स नहीं, मुझे मिला नहीं वो, तो मैं बस दिखा रहा था, बस यही चीज है। चलिए अब हम बात करते हैं कॉस्टिंग की। कॉस्टिंग के अंदर सबसे पहले हमें कुछ बातों को समझना होगा, फिर हम चैप्टर स्टार्ट करेंगे सर कॉस्ट शीट। हमारा फर्स्ट चैप्टर जो रहने वाला है उस चैप्टर का नाम है सर हमारा क्या, हालांकि इस चैप्टर को हम सिंपली बोलेंगे कॉस्ट शीट। और कॉस्ट शीट को अगर हम पढ़ते हैं आगे और डिटेल में तो हमें क्या पढ़ना पड़ेगा कॉस्ट शीट में, तो सर इस चैप्टर में सीखने को मिलेगा इसमें सीखने को मिलेगा हमें प्रॉफिट निकालना या फिर लॉस निकालना। सर प्रॉफिट एंड लॉस तो फाइनेंशियल में भी निकालना सीखते थे, लेकिन इसको निकालना होगा अकॉर्डिंग, सर निकालना होगा अकॉर्डिंग टू कॉस्ट। बड़ी सीधी सी बात है, कॉस्ट के हिसाब से प्रॉफिट या लॉस निकालना होगा यहां पे। उसके लिए आपको कुछ बातें पता होना चाहिए। हम पहले क्या करते थे सर, नॉर्मली ये बनाया ट्रेडिंग पी एंड एल और काम स्टार्ट हो गया हमारा, ये ट्रेडिंग पी एंड एल। यहां पे हमारा डेबिट क्रेडिट का कोई मतलब नहीं रह जाता। यहां पे हम जो फॉलो करने वाले हैं ना, वो करने वाले हैं शीट, कॉस्ट शीट का नाम है। तो शीट का मतलब है एक टेबुलर फॉर्म में, शीट का मतलब है एक शीट होगा और इस शीट पे कुछ ऐसे डिटेल हम फिल कर देंगे। यहां डेबिट क्रेडिट का कोई लेना नहीं देना नहीं है, इस तरीके से शीट होगा। और यहां पे हम हर एक चीज का एक कॉस्टिंग बना के एक प्रॉफिट या लॉस निकाल लेंगे, that is इसको बोला गया कॉस्ट शीट। यहां पे हम कॉस्टिंग के हिसाब से अपना प्रॉफिट एंड लॉस निकालेंगे, तो इसलिए बोला गया सर इसको कॉस्ट शीट। सर अब कॉस्टिंग को बाइफिकेशन करें ना, अगर हम अगर अकॉर्डिंग टू कॉस्ट देखें, कॉस्ट का बाइफिकेशन करें तो कॉस्ट को दो भाग में बांटा गया है, जो कि हमें इस शीट के अंदर समझाना होगा एग्जामिनर को। सर एक होता है हमारा डायरेक्ट, एक होता है हमारा इनडायरेक्ट। सर डायरेक्ट का मतलब क्या है और इनडायरेक्ट का मतलब क्या है? डायरेक्ट का मतलब यह है जो अपेरेंटली दिख रहा है, जिसे आप देख के बता सकते हो, डायरेक्टली बता सकते हो कि ये है, उसे बोलेंगे डायरेक्ट। सीधा देख के उसके कॉस्टिंग को मेजरमेंट कर सकते हो, उसे क्या बोलेंगे सर? डायरेक्ट। बिल्कुल ये क्लास भी अपलोड होंगी, सारी क्लासेस अपलोड होगी जैसे कि पहले होती आई है। तो डायरेक्ट कॉस्ट, अगर मैं सिंपल सी बात, मैंने अभी थोड़ी देर पहले एक एग्जांपल लिया था, जैसे कि बर्गर का बात किया था मैंने, इसके अंदर मैकडी के अंदर आप जानते हो, तो अगर मैं बात करूं तो आपको अगर मैं उसकी कॉस्टिंग बताऊं ना, तो आपने भले ही सौ रुपए का खरीदा।
लेकिन उसके अंदर जो बंद है, जो ब्रेड है, मान लेते हैं दस रुपए का, उसके अंदर जो आलू की टिक्की है मान लेते हैं वो भी दस रुपए का, कितना हद मान के मान लोगे, इतना ऐसा तो नहीं है पाँच किलो आलू लगा देंगे उसमें, तो ये बीस रुपए का, और बाकी उसके अंदर पनीर डलवा लो, चीज डलवा लो, that is आपका मान लो वो भी दस रुपए का टोटल पड़ता, थोड़ा थोड़ा तो डालेंगे वो, तो टोटल आप अंदाजे से ले लेते हो सर तीस रुपए का बर्गर है, हमसे सौ ले रहा है, वो कमाई कितना कर रहा है, सत्तर रुपए। यानी आप किसी प्रोडक्ट को देख के उसका कॉस्टिंग जज कर लेना, उसको बोलते हैं। आपने पता है क्या जज जो करते हो ना, वो कौन सा कॉस्ट जज करते हो, डायरेक्ट कॉस्ट जज करते हो। जैसे मेरे पास ये कैलकुलेटर था, कैलकुलेटर का जजमेंट लिया हमने, बोला भैया पचास से साठ रुपए में बन जाता होगा, दो सौ रुपए में बेच रहा है, तो हम कौन से कॉस्ट के जजमेंट कर रहे हैं, डायरेक्ट की। तो डायरेक्ट कॉस्ट वो होता है जिस जो डायरेक्टली लगता है प्रोडक्ट को बनाने में, उसे बोलते हैं हम डायरेक्ट कॉस्ट। इनडायरेक्ट कॉस्ट क्या होता है सर, जो आप नहीं सोच पाते। जैसे फैक्ट्री के अंदर या फिर मैं बर्गर की बात करूँ, उस जहाँ पे गए थे आप आउटलेट पे लेने के लिए, वहाँ पे देखो आपका एसी, एक ट्यूबलाइट जल रहा है, दस ट्यूबलाइट जल रहा है, तो दस ट्यूबलाइट का कितना खर्चा आपके बर्गर पे है। जो सर्वाइव कर रहा है वहाँ पे, जो आपको सर्व कर रहा है, जो उसका कितना खर्चा आपके ऊपर, सैलरी आपसे कितना लिया जा रहा है, जो क्लीनर है उसका सैलरी कितना लिया जा रहा है, गार्ड जो है उसका सैलरी कितना लिया जा रहा है, ये सारी चीजें तो आप देख ही नहीं रहे। वो कॉस्ट कौन सा होगा हमारा, इनडायरेक्ट। यानी जिस खर्चे को मोटा मोटी, एक बोलते हैं ना मोटा मोटा इतना खर्चा आएगा, तो जिस खर्चे को मोटा मोटी आप पता कर लेते हो that is direct expense, और जिस खर्चे को आप पता नहीं कर पाते वो कौन सा होता है हमारा इनडायरेक्ट एक्सपेंस। लेकिन सर डायरेक्ट एक्सपेंस में भी दो चीजें हैं, तीन चीजें हैं बेसिकली। अगर आप डायरेक्ट एक्सपेंस में भी जाओगे तो यहाँ भी तीन चीजें निकल के आएँगी। सर तीन चीजें क्या निकल के आएँगी यहाँ पे, एक तो आएगा मटीरियल। सर मटीरियल का मतलब जैसे आप यहाँ पे बर्गर की मैं बात कर रहा हूँ तो बर्गर के अंदर बंद है आपका, वो मटेरियल है, टिक्की आपका मटेरियल है, उसमें चीज डला हुआ है या पनीर डला हुआ है, वो क्या है, मटेरियल है। लेकिन इसके साथ साथ उसे जो रैपर करा जा रहा है वो भी एक मटेरियल है, रैप करके देते हैं ना आपको, वो भी क्या है, एक मटेरियल है। तो एक हो गया वो मटेरियल। उसके बाद आपने सोचा कि किस इस प्रोडक्ट को बनाने में कितना टाइम लग रहा होगा, उसकी सैलरी इतनी हो जाएगी। तो आप डायरेक्ट लेबर भी कई बार पता कर सकते हो, जिसका पीस रेट वेज रेट के हिसाब से हमें गिवन होता है। तो डायरेक्ट के अंदर आप देखोगे ना, मैं डायरेक्ट खर्चे की बात कर रहा हूँ सर, मैं बात किसकी कर रहा हूँ, डायरेक्ट खर्चे की, एक्सपेंस की। तो अगर मैं डायरेक्ट एक्सपेंस की बात करूँ ना, तो एक तो डायरेक्ट एक्सपेंस में हमारा मटेरियल आ जाएगा, सेकंड वन आ जाएगा हमारा लेबर, और थर्ड वन आ जाएगा हमारा ओवरहेड।
हम पहले बेसिक कॉन्सेप्ट बिल्डअप कर लेते हैं माइंड में, फिर हम चैप्टर स्टार्ट करेंगे। सर मटेरियल का मतलब सामान, सिंपल सी बात है। लेबर का मतलब मेहनत जो लग रहा है। सर लेबर तो डिटरमाइन करना बहुत मुश्किल है, ऐसा नहीं है, कुछ चीजें प्रोडक्ट आपका पीस वाइज भी मिलता है, उसमें पता कर लेते हैं हम लेबर कितना है। जैसे मान लेते हैं कि आपने कुछ काम एक स्पेशली करवाया अपने लिए, तो बोलेगा भैया सामान का तो इतना लगेगा आपका, आपका दो सौ रुपए तो सामान सामान आ जाएगा। आपने कोई मान लेते हैं आ, ऐसा काम डेकोरेशन वगैरह या कुछ भी ऐसा काम अपने लिए स्पेशली ऑर्डर किया, तो बोला भैया दो सौ का तो सामान आएगा और हमारी दिहाड़ी दे देना, सौ रुपए मेरा लेबर लगेगा, जितने काम करूँ एक घंटा लगे दो घंटा लगे तो तीन सौ हो गया ना। तो ये डायरेक्ट है, डायरेक्ट के अंदर आपको मटेरियल भी पता चल गया और लेबर। और ओवरहेड क्या होता है? खर्चा। ओवरहेड का खर्चा होता है। पहले हम जो अकाउंट्स में पढ़ते थे ना, अकाउंट्स में खर्चा, पी एंड एल में debit, direct expense, indirect expense. Costing बोलता है भैया डायरेक्ट डायरेक्ट इनडायरेक्ट खर्चे के चक्कर में मत पड़ो, हम खर्चे का नाम एक मॉडर्न नाम रखेंगे जिसको बोलेंगे ओवरहेड। तो अगर मैं कॉस्टिंग में बोलूं ओवरहेड, मैं बोलूं कि तीन ही खर्चे रखेगा, लेबर यानी इसमें वेजेस है और खर्चा। मैं बोलूं भैया, अगर बोलूं मैं फॉर एग्जांपल डेप्रीशिएशन का खर्चा, सर ओवरहेड है, बिजली का बिल ओवरहेड है, पानी का बिल ओवरहेड है, अकाउंटेंट की सैलरी वेज लेबर में आ जाएगा। यानी इसके अलावा जितने अपार्ट ऑफ खर्चे हैं ना, वो सारे के सारे खर्चे आपके किसमें आ जाते हैं? ओवरहेड में। रेंट, मकान का किराया, वैसे तो बोलते हैं रेंट is a expense, लेकिन अब कॉस्टिंग में ऐसा नहीं होगा, रेंट क्या है? ओवरहेड है। समझ में आ रही है बात आपको? ये सारा रहेगा। सर इनडायरेक्ट का मतलब क्या है? इनडायरेक्ट जिसके बारे में आप पता ही नहीं कर पा रहे सर। सर ऐसा कौन सा खर्चा नहीं पता कर पा रहे? एक फैक्ट्री है, फैक्ट्री के अंदर माल तैयार हो रहा है, कितने का माल लग रहा है, एक लेबर कितना पीस ले रहा है, कितना बिजली का बिल लग रहा है, ये सब पता कर सकते हो। ऐसा भी कर सकते हो कि भैया एक पीस को बनाने में एक घंटा मशीन चलता है, एक घंटे में दो यूनिट लगेगा, तो ये क्या हो गया? ओवरहेड, डायरेक्ट ओवरहेड, जिसका आप पता कर सकते हो। लेकिन what about उसका जिसके बारे में पता नहीं है, जहाँ पे कोई कंसिडर नहीं किया था, बाहर गार्ड खड़ा है, वो गार्ड भी तो इसी फैक्ट्री के माल बनाने के लिए खड़ा है, तो उसका जो खर्चा है वो इनडायरेक्ट एक्सपेंस है। सेम ऐसे इसके ऊपर मान लेते हैं रैपर वगैरह किया जाता है, पैकिंग किया जाता है, तो माल तो बनने के बाद पैकिंग हो रहा है बाहर, वो इनडायरेक्ट एक्सपेंस है। सेम मान लेते हैं कि इस सामान को ले जाना, लेके आना, कैरेज का खर्चा हो रहा है, बन गया तैयार, एक जगह से दूसरे जगह ले जा रहे हैं, तो ये भी तो खर्चा कंपनी के कॉस्ट से ही तो रिकवर होगा। ये कौन सा खर्चा है? इनडायरेक्ट एक्सपेंस है। तो यहाँ पे भी देखा जाए तो सेम तीन पार्ट आने वाले हैं। यहाँ पे भी आप देखोगे तो तीन पार्ट ही होंगे।
एक होगा हमारा सर मटेरियल, एक होगा हमारा सर लेबर, एक होगा हमारा ओवरहेड। ओवरहेड को ना मैं OH लिख दिया करूंगा। तीन तरीके के हमारे यहां पे खर्चे होने वाले हैं, सिंपल सी बात है। यानी हमारे खर्चे डायरेक्ट और इनडायरेक्ट हैं। ये हमारा कॉस्ट शीट जो रहेगा ना, कॉस्ट शीट के अंदर पता है हम क्या करेंगे, कॉस्ट शीट के अंदर हम खर्चे को डिवाइड कर देंगे। हमारा कुछ ऐसे यहां खर्चा आएगा, फिर इसके बाद कुछ खर्चे निकल के ये आएगा, फिर इस खर्चे को निकल के आएगा, फिर हमारा अल्टीमेटली सेल्स या प्रॉफिट निकल जाएगा। अभी हम देखेंगे उन चीजों को। तो सर हम कॉस्ट की टाइप की बात करें तो कॉस्टिंग को बांटा जाए तो दो पार्ट में बट जाता है हमारा। इस वाले पार्ट को हम ध्यान नहीं देते फिलहाल के लिए, हम इस वाले पार्ट को ध्यान नहीं देते हैं फिलहाल के लिए, ठीक है। ये पार्ट नहीं है, हमें सिर्फ ऊपर वाले पार्ट को ध्यान देना है। ये आपकी किताब का ही है, हटा ही देते हैं इसको ना, क्रॉप ही कर देता है इससे अच्छा तो। चलिए अब कहता है क्या सर, मटीरियल, मटीरियल के बाद हमारा क्या है सर, लेबर और एक्सपेंस। मटीरियल में देखा जाए तो डायरेक्ट मटीरियल डायरेक्ट भी हो सकता है, इनडायरेक्ट भी हो सकता है, लेबर भी डायरेक्ट भी हो सकता है, और एक्सपेंस, एक्सपेंस का मतलब ओवरहेड, ये भी डायरेक्ट भी हो सकता है और इनडायरेक्ट भी हो सकता है। अब इनडायरेक्ट कहां कहां हो सकता है सर? डायरेक्ट तो माल बनके तैयार हो गया, इनडायरेक्ट कहां कहां हो सकता है सर? फैक्ट्री में हो सकता है इनडायरेक्ट, ऑफिस में हो सकता है इनडायरेक्ट, और कहां हो सकता है सर? सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन के एरिया में हो सकता है। यानी फैक्ट्री में इनडायरेक्ट कहां हो सकता है? जो गेट के बाहर गार्ड खड़ा है उसकी सैलरी जा रही है, that is indirect expense. Office में हो सकता है जहां पे सेल हो रहा है सामान, माल तो बनके तैयार हो गया, जहां सेल हो रहा है तो सेल होगा, डिस्ट्रीब्यूशन पॉइंट, अकाउंटेंट सैलरी, ये सारी चीजें होगा, वो कौन सा होगा? ऑफिस का। सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन में फ्री सैंपल दे रहे हैं, ले भाई एक सैंपल लेके देख ले, या फिर वहां पे ऐड कर रहे हैं, स्टिकर्स लगा रहे हैं, तो वो भी तो हमारा खर्चा ही है कहीं ना कहीं, उसी कॉस्ट में से तो रिकवर होगा। वो कहाँ हो जाता है? सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन, यानी माल को डिस्ट्रीब्यूट करने का खर्चा। सेम ऐसे अगर देखा जाए ना तो हमारा लेबर के अंदर इनडायरेक्ट में क्या होगा, जो फैक्ट्री में है, ऑफिस में लेबर, हालांकि मैंने यहां एग्जांपल ले लिया था इसका, तो ये यहां फैक्ट्री में हो सकता है, ऑफिस में हो सकता है, सेलिंग डिस्ट्रीब्यूशन। मैं एक बार मटेरियल का दोबारा से एग्जांपल ले लेता हूं जो कि हमारा फैक्ट्री में होगा। जैसे हम कोई भी प्रोडक्ट करते हैं तो ये रॉ मटेरियल हो गया, ऑफिस के अंदर क्या हो गया, उसके अंदर पैकिंग हो गया, मतलब final packing. Selling and distribution में क्या हो गया, मान लेते हैं कि फाइनल स्टीकर वगैरह लगाए जा रहे हैं, क्लीनर वगैरह जो लगा रहे हैं वो हो गया, या फिर आप फाइनली जो कर रहे हो। लेबर में क्या हो गया, फैक्ट्री में तो डायरेक्टली जो वेज रेट लेता है, ऑफिस में क्या हो गया, जो अकाउंटेंट वगैरह हो गया उस तरीके से। और इसके सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन में जो सेलिंग एजेंट है उसके लिए हो जाएगा। सेम ऐसा देखा जाए हमारे किसकी बात करते हैं, इनडायरेक्ट एक्सपेंस के अंदर फैक्ट्री में भी हो सकता है, ऑफिस में हो सकता है। यानी सर डायरेक्ट एक्सपेंस सिर्फ फैक्ट्री में ही होता है, ध्यान रखिएगा, छोटी सी बात है। डायरेक्ट एक्सपेंस कहां हो सकता है, सिर्फ और सिर्फ, लेकिन इनडायरेक्ट तीन जगह चला जाता है, फैक्ट्री में भी हो सकता है आपका, सेलिंग ऑफिस में भी हो सकता है, और साथ के साथ आपका कहां हो सकता है, सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन में भी हो सकता है। ये तीन चीजें याद रखना। यानी सर डायरेक्ट कहां होगा, डायरेक्ट सिर्फ और सिर्फ हमारा, सर ये वीडियो अभी नहीं कहीं यूट्यूब पे अपलोड होगी, अभी नहीं होगी ये अपलोड तो फिलहाल। तो डायरेक्ट की हम बात करें ना, तो डायरेक्ट की बात करें तो डायरेक्ट वो है जो कि फैक्ट्री के अंदर होगा, और इनडायरेक्ट तीनों जगह हो सकता है, फैक्ट्री के अंदर भी, ऑफिस के अंदर भी और दूसरी जगह भी। तो कॉस्ट को हमने डिटरमाइन किया तीन तरीके से होता है। अब एक बार हम पढ़ भी लेते हैं सर। अगर मैं डायरेक्ट मटेरियल की बात करूं, डायरेक्ट मटेरियल की बात करूं या इनडायरेक्ट मटेरियल की बात करूं, यहां एग्जांपल भी देखिएगा क्या क्या है। कहता है सर डायरेक्ट मटेरियल वो है इज ऑल्सो आपका described as a raw material. जो रॉ मटेरियल कच्चा माल जो होता है डायरेक्ट मटेरियल है। प्रोसेस में जो भी जाता है, जैसे मटेरियल हो गया, और उसे प्राइम मटेरियल भी बोला जाता है। इस शब्द को याद रखिएगा, प्राइम मटेरियल यानी प्राइम कॉस्ट भी बोला जाता है। प्रोडक्शन मटेरियल भी बोला जाता है, स्टोर मटेरियल भी बोला जाता है। कंस आपका जो हमारा यूज होने होने वाला है कंस्ट्रक्शन के लिए, सीमेंट वगैरह, वहां के लिए भी मटेरियल बोला जाता है। इसके बाद देखा जाए तो वॉपिंग मटेरियल भी बोला जाता है, या फिर कार्ड बोर्ड बॉक्सेस वगैरह, जैसे कार्डबोर्ड बॉक्सेस के आपके पूरे बॉक्स में जाते हैं ना वो, तो ये क्या है हमारे किसका एग्जाम्पल है, मैंने सिर्फ डायरेक्ट मटेरियल लिखा और उसका एग्जाम्पल लिख दिया यहाँ पे। अगली बात करते हैं इनडायरेक्ट में क्या होगा sir. Indirect material consumable store हो सकता है, जैसे ऑयल हो सकता है, एंड क्या हो सकता है सर, वेस्टेज हो सकता है, आपका प्रिंटिंग हो सकता है इनडायरेक्ट मटेरियल में, जो उसके ऊपर पेंट करके, मतलब स्टिकर्स वगैरह मान लीजिए। फ्यू एग्जांपल इनडायरेक्ट मटेरियल के क्या क्या हो सकते हैं, जैसे कि फैक्ट्री, ऑफिस और सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन, तीन जगह पे हमारे हो सकते हैं ये क्या इनडायरेक्ट मटेरियल। कहां कहां हो सकता है हमारा, फैक्ट्री में भी हो सकता है, ऑफिस में भी हो सकता है। सर लेबर में क्या होगा सर, लेबर के अंदर मटेरियल को फिनिश करने के लिए जो एफर्ट लगाया जाएगा नीडेड सच ह्यूमन एफर्ट को हम लेबर कहेंगे। और labour can be direct as well as sir direct labour ये है हमारा डायरेक्ट लेबर जो प्रोडक्शन से सीधा सीधा रिलेटेड होता है। कहता है direct labour is also described as a process labour, आपका प्रोडक्टिव लेबर या फिर कह लो ऑपरेटिंग लेबर या मैन्युफैक्चरिंग लेबर या डायरेक्ट। और मैं सीधी सीधी बात करूं, दो पेज पढ़ लिया ना, इसका एक कंक्लूजन निकालू ना, मैं अभी तक वही बोल रहा था, डायरेक्ट मटेरियल कौन सा होगा जो सर सीधा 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 सामान बनाने में यूज होगा, डायरेक्ट मटेरियल। इनडायरेक्ट जो कि सीधा नहीं होगा लेकिन यूज तो हो रहा है, वो तीन जगह हो सकता है सर। कहां कहां हो सकता है सर? फैक्ट्री में भी हो सकता है और ऑफिस में भी हो सकता है और सेलिंग और डिस्ट्रीब्यूशन में भी हो सकता है। लेबर भी सेम ऐसे ही है सर, डायरेक्ट भी हो सकता है, इनडायरेक्ट। जो हमारा सामान बनाने में जो लेबर लगा हुआ है मेन, उसे डायरेक्ट लेबर बोल देंगे, और जो ऑफिस में अलग अलग जगह पे उसे क्या बोल देंगे, इनडायरेक्ट लेबर बोल देंगे। एग्जाम्पल है इनडायरेक्ट लेबर का, may be related to the factory, office, selling and distribution. तो ये सारे नोट्स आपके ऑलरेडी अपलोडेड हो गए होंगे, नहीं होंगे तो मैं करवा दूंगा। अब इसके अंदर इनडायरेक्ट में कौन होता है? स्टोर कीपर हो गया, फॉरमैन हो गया, जो कि सामान बना ही नहीं रहा लेकिन फॉरमैन क्या कर रहा है, सिर्फ देख रहा है। टाइम कीपर हो गया आपका, या फिर आपका जो डायरेक्शन दे रहा है, डायरेक्टर फी, सैलरी, ये सारी चीजें क्या है हमारे इनडायरेक्ट में आ जाता है। एक्सपेंस कौन से होते हैं सर? डायरेक्ट एक्सपेंस हो सकते हैं और इनडायरेक्ट। और एक्सपेंस को मैंने यहां क्लियरली बता दिया, इसको क्या बोलेंगे सर हम, ओवरहेड बोलेंगे। मैन्युफैक्चरिंग वर्क फैक्ट्री, अब इसके बाद डायरेक्ट और इनडायरेक्ट एक्सपेंस है। अब ये किसके एग्जांपल है? मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस, वर्क या फैक्ट्री प्रोडक्शन, ये सर एग्जांपल है डायरेक्ट के। Rent related to the insurance of factory premises, power use to the factory building, plant and machinery. कहता है कि मैन्युफैक्चरिंग और फैक्ट्री और प्रोडक्शन से रिलेटेड होगा उसकी बात कर रहे हैं। यानी खर्चे भी सर दो ही हैं, मिला के हम बात करें। ऑफिस एडमिनिस्ट्रेशन में क्या क्या हो सकता है, ऑफिस में क्या क्या खर्चे हो सकते हैं, ये बस सिंपल सी बात है। ऑफिस का किराया, ऑफिस में लाइट, हीटिंग, यानी ऑफिस के अंदर जो खर्चा है भाई वो ऑफिस का है। मैं अपना प्रिंटर अपने फैक्ट्री में रखूंगा तो फैक्ट्री का खर्चा है, और अपने ऑफिस में ले जाके यूज करूंगा तो ऑफिस का खर्चा है। आपका वहां पे एंड टेलीग्राम वगैरह, पोस्टेज का, टेलीफोन का खर्चा, तो ये सारे खर्चे आपके, मैंने कुछ एक एग्जांपल दे दिया, क्लियर होगा। लेकिन हम जब प्रैक्टिकल करेंगे ना अभी तो और ज्यादा क्लियर होगा। सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन में कौन कौन से खर्चे हो जाएंगे वो लिस्ट लिखा हुआ है कि सर पैकिंग के खर्चे हैं, लोडिंग चार्ज खर्चे हैं, या फिर कैरेज आउटवर्ड मान लो आप, या कलेक्शन चार्जेस है, बेड डेट्स है, ये सारे कहां के खर्चे माने जाएंगे, सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन के खर्चे माने जाएंगे। कहता है कि आइटम एक्सक्लूड, ये बड़ी खास बात कही इसने, ये मैं इसी का वेट कर रहा था, ये मुझे समझाना था।
देखो हम कॉस्टिंग कर रहे हैं, प्रॉफिट एंड लॉस निकालेंगे, यानी सर कॉस्ट के अंदर हम प्रॉफिट एंड लॉस इस चैप्टर में निकालने वाले हैं। तो सर फाइनेंस में भी तो निकाला था, फाइनेंस में हम सारे खर्चे दिखा देते थे सारे, लेकिन कॉस्ट के पी एंड एल निकालते टाइम पे बोला गया भैया ऐसा खर्चा जो कि हमारे प्रोडक्ट से रिलेटेड ही नहीं है उसको दूर करो यहाँ से। यानी जब हम पी एंड एल बनाएँगे ना, इनका जब स्टेटमेंट प्रॉफिट निकालेंगे लॉस निकालेंगे, तो ऐसा खर्चा जो कि हमारा रिलेटेड ही ना हो, किससे रिलेटेड ना हो, उस प्रोडक्ट को बनाने से उसे दूर कर दो। अगर एग्जामिनर उस खर्चे को दे तो इग्नोर it. तो सर ऐसे कौन-कौन से खर्चे हैं जो कि उससे रिलेटेड होता है और हमें इग्नोर करके चलना है, वो यहाँ पे लिस्ट गिवन है, जिसको ध्यान से देखिएगा, कई बार एग्जामिनर पूछ भी लेता है। क्या कहता है, there are certain item which are include in the financial account. ये फाइनेंशियल अकाउंट में इंक्लूड होता है but not in cost account में नहीं होता, ये पता होना बहुत जरूरी है। जैसे कहता है एप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉफिट, यानी प्रॉफिट का बंटवारा, जैसे दो पार्टनर है, दो पार्टनर प्रॉफिट बांट रहे हैं, या फिर उसके एप्रोप्रिएशन मतलब जनरल रिजर्व में पैसा ट्रांसफर कर दिया। भैया जनरल रिजर्व में आप पैसा ट्रांसफर कर रहे हो तो प्रॉफिट का एप्रोप्रिएशन कर रहे हो, उसका प्रोडक्ट से क्या ले, ले, लेना देना है। जबकि जनरल रिजर्व हमें एक तरीके से खर्चा मान के पी एंड एल में से डेबिट करते हैं, फिर हम रिजर्व एंड सरप्लस में लेके जाते हैं। तो यहाँ पे कहता है कि एप्रोप्रिएशन ऑफ आपका सिंकिंग फंड, सिंकिंग फंड का मतलब सर डीआरआर, आपने अगर ट्वेल्थ क्लास में पढ़ा हो या फिर आपने आ, उसमें पढ़ा हो कॉर्पोरेट में तो डीआरआर, तो डीआरआर भी हमारा एक तरीके से खर्चे की तरीके से ट्रीट करते हैं प्रॉफिट में से, लेकिन वो सर हमारा फाइनेंस का खर्चा है। डिविडेंड पेड कर रहे हो शेयर होल्डर को। अब मैं बना रहा हूँ यहाँ पे कैलकुलेटर, और कैलकुलेटर को बनाने से लेके बेचने तक का खर्चा निकाल रहा हूँ, तो शेयर होल्डर का डिविडेंड से इसका कोई लेना ही देना नहीं है, मैं नहीं पे कर रहा डिविडेंड को, कोई फर्क थोड़ी पड़ेगा बनाने के खर्चे पे। तो डिविडेंड भी किसका खर्चा है सर, हमारा फाइनेंस का खर्चा है, कॉस्ट का नहीं है। टैक्स इनकम एंड प्रॉफिट पे जो भी टैक्सेस दोगे आप इनकम और प्रॉफिट के ऊपर, तीन खर्चे हो गए, ध्यान दीजिएगा। एक तो सिंकिंग फंड का खर्चा, डिविडेंड पे, टैक्सेस जो प्रॉफिट के ऊपर दोगे, और क्या है sir, transfer to general reserve, अभी जो बता रहा था मैं transfer in excess of provision on depreciation, depreciation पे प्रोविजन बनाना आपका, तो ये सर हमारा इसका खर्चा नहीं है, क्योंकि हम कॉस्टिंग बनाते हैं हमेशा एक्चुअल के हिसाब से। अगर मैंने कहा कि ये डेप्रीशिएशन इतना प्रोविजन है लग सकता है, तो नहीं सर, जितना लगा है उसी के हिसाब से कॉस्टिंग निकालिए, क्योंकि हम कस्टमर को ऐसे थोड़ी ना बोलेंगे कि भाई इसका प्रोडक्ट का प्राइस सात भी हो सकता है और आठ भी हो सकता है, उसे तो एग्जैक्ट प्राइस बताना पड़ेगा हमें। एंड बेड डेट्स प्रोविजन ये नहीं लिया जाएगा। Amount return of goodwill, preliminary expense और अंडरराइटर कमीशन ये भी नहीं लिया जाएगा। सर प्रिलिमिनरी एक्सपेंस आपको पता होना चाहिए, शेयर इशू करने से पहले, कंपनी बनने से पहले खर्चे, इसको ना राइट ऑफ किया जाता, वैसे तो अकाउंट्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बोलूं तो था, अब बोला गया राइट ऑफ का कोई चक्कर नहीं है, एक बार में दिखाए जो नए अकाउंटिंग स्टैंडर्ड आए, लेकिन कॉस्टिंग के अंदर अभी भी पुराने के हिसाब से सोच रहे हैं कि अगर ऐसा कोई खर्चा हो तो उसको कहां मानना है, फाइनेंस का, कॉस्ट का खर्चा वो नहीं है।
चार्जेबल आपका डोनेशन, डोनेशन अगर देते हो किसी को, चैरिटेबल डोनेशन देते हो तो वो भी आपका किसका खर्चा है, डोनेशन से हमारे प्रोडक्ट का बनाने का क्या मतलब है sir. Loss sale of investment, आपने इन्वेस्टमेंट कर दिया, बिल्डिंग खरीद लिया और वहाँ नुकसान हो गया तो प्रोडक्ट से कोई लेना देना नहीं है। एक्सपेंस ऑन ट्रांसफर ऑफ आपका कंपनीज ऑफिस, ऑफिस क्या करा आपने, ट्रांसफर कर दिया कंपनी के ऑफिस को, आप एक जगह से दूसरे जगह शिफ्ट कर रहे हो, उसका खर्चा हम थोड़ी बियर करेंगे, ये नहीं माना जाएगा। आपका क्या है इंटरेस्ट ऑन बैंक, सर नहीं होता, ये परेशान करेगा। जैसे मैंने बोला चलो प्रॉफिट निकालो और मैंने बोला इंटरेस्ट, सर इग्नोर, इंटरेस्ट हमारा कॉस्ट से क्या लेना देना सर। डिबेंचर पे, मोर्टगेज पे कोई भी इंटरेस्ट हो नहीं लिया जाएगा। ये सारे लिस्ट वो मैं लिख रहा हूँ यहाँ पे जिस खर्चे को हम अपने जो प्रॉफिट एंड लॉस बनाएँगे उसमें नहीं दिखाएँगे। आपका डीमर्ज पे, आपका डैमेज पेबल आपने कर दिया, किसी का डैमेज कर दिया जिसे हम बोलते हैं कि कंपनसेशन पे, कोई मतलब नहीं है। पेनल्टीज दिया आपने, फाइन दिया, लॉस ड्यू टू आपका, आपका स्क्रैपिंग मशीनरी, उसका कोई नहीं होगा। आपका remuneration paid to the proprietor excluding, मतलब इस सब चीजों का कोई मतलब यहाँ पे नहीं है। प्योरली फाइनेंशियल इनकम, कुछ इनकम भी है जिसको नहीं कंसीडर करना। वो जितने भी करे थे वो क्या थे सर, सारे खर्चे थे। सर एक बार फिर से मैं पूरा बता दूँगा, डायरेक्ट इनडायरेक्ट, अभी मैं एक बार बस आ, बताने दो, फिर पाँच मिनट के अंदर पूरा हम कर लेंगे। तो सर इंटरेस्ट रिसीव भी हमारा इनकम नहीं है, इंटरेस्ट पेड जब खर्चा नहीं है तो इंटरेस्ट रिसीव भी इनकम नहीं है। Profit made sale of investment ये भी इनकम नहीं है, क्योंकि हमारा प्रॉफिट किससे होना चाहिए सर, ये कैलकुलेटर बना रहा हूँ तो कैलकुलेटर बना के होना चाहिए, ठीक है ना। इसके बाद कहता है सर रेंट रिसीव इनकम नहीं है, ट्रांसफर फी रिसीव इनकम नहीं है सर। ये आएँगे आपके आगे आने वाले चैप्टर में, क्योंकि जब मैं करूँगा ना रिकंसिलेशन तो ये सारे खर्चे दिख जाएँगे। इंटरेस्ट डिविडेंड रिसीव नहीं है सर, ब्रोकिंग रिसीव कोई भी नहीं है, डिस्काउंट या फिर कमीशन रिसीव करते हो तो ये भी हमारा खर्च इनकम नहीं है, ये भी इनकम नहीं माना जाएगा। तो अभी तक फटाफट से अभी तक क्या देखा, बड़ी छोटी सी चीजें देखिए, मैं एक वर्ड में कंक्लूड करूँ कि भैया हमारा जो सिलेबस है दस बारह चैप्टर का है, उसमें से कुछ आना है, तो सिलेबस तो अभी क्या करेंगे जान के, जब चैप्टर आएगा तो देखेंगे। अभी हमने देखा कॉस्टिंग सीख रहे हैं और कॉस्टिंग के अंदर कुछ मोटी मोटी बातें सीखना। एक ओवरहेड नाम नया आया है, उस ओवरहेड नाम को क्या बोलते हैं हम, खर्चे को बोलते हैं। खर्चे को बदल के नाम रख दिया ओवरहेड। और यहाँ पे खर्चे होते हैं हमारे डायरेक्ट खर्चे होते हैं, इनडायरेक्ट। और मैं सही बताऊँ ना तो क्वेश्चन करते हुए आपको फर्क ही नहीं पड़ेगा कि कौन सा खर्चा डायरेक्ट है कौन सा इनडायरेक्ट, आप करते जाओगे बस। तो लेकिन फिर भी थ्योरी के पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ खर्चे डायरेक्ट होते हैं, कुछ इनडायरेक्ट होते हैं। डायरेक्ट खर्चे वो होते हैं जो हमें दिखता है और हम फटाफट से जज कर सकते हैं, और डायरेक्ट खर्चा फैक्ट्री में ही खर्चा होता है। कुछ इनडायरेक्ट खर्चे होते हैं जिसको हम कैलकुलेट नहीं कर पाते, लेकिन बहुत डिटेल में जाएँगे तो कैलकुलेशन होगा। और ये तीनों जगह हो सकता है, ऑफिस में भी हो सकता है, फैक्ट्री में भी हो सकता है, और सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन पॉइंट पे भी हो सकता है। ऑफिस का मतलब सर जब प्रोडक्ट बन के आपके ऑफिस में चले जाता है बिकने के लिए, जहाँ से शोरूम से बेचते हो, that is called office. Selling and distribution जब आपका मार्केट में प्रोडक्ट जाता है तो वहाँ भी खर्चे होते हैं, एडवर्टीजमेंट वगैरह, वो सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन का पार्ट माना जाता है। तो कितने सारे खर्चे ऑफिस के हैं, सेलिंग के, वो सारी हम अभी बात करेंगे।
और इसके बाद क्या देखा सर हमने, कुछ ऐसे खर्चे हैं जो कि प्योरली किसके हैं सर, फाइनेंस के हैं, उस खर्चे को हम क्या करेंगे, इग्नोर करके चलेंगे। और अगर कोई फाइनेंस का इनकम है उसको भी इग्नोर करके चलेंगे, यानी कॉस्ट अकाउंट करते समय पे इस खर्चे की कोई वैल्यू नहीं रह जाती। सर इसके बाद एबनॉर्मल गेन या लॉस, लॉस और gain on sale of fix assets, loss business property account या फिर आपका थेफ्ट फायर अकर, ये भी हमारा एबनॉर्मल लॉस गेन के एग्जाम्पल है जिसको हम कंसीडर नहीं करते, लेकिन इस पे मैं स्टार बना देता हूं, कब कब कुछ टाइम पे करना भी पड़ता है। अब बात आता है सर, एक वर्ड आता है सर प्राइम कॉस्ट। ये वाली थ्योरी ना प्राइम कॉस्ट वाली ना, जब मैं क्वेश्चन करके दिखाऊंगा तो आपको समझ में आएगा प्राइम कॉस्ट क्या होता है, फैक्ट्री कॉस्ट आपका क्या होता है। अब देखिए हम जो सवाल करेंगे ना कैसे करने वाले मैं बता देता हूं, हालांकि मैंने बना रखा है लेकिन फिर उसमें हम जो सवाल हमें पी एंड एल बनाना है तो पी एंड एल बनाने का क्या तरीका रहेगा वो देख लेते हैं एक बार। यानी फॉर्मेट पी एंड एल का। अमाउंट और यहां पर्टिकुलर और इधर cost sheet, इधर लिखेंगे cost sheet. बुक की पीडीएफ नहीं होगी अभी, मैं जो नोट्स मैं क्वेश्चन कराऊंगा उनकी पीडीएफ होगी, बाकी पढ़ने के लिए रीडिंग के लिए बुक आपको लेना पड़ेगा। सबसे पहले ना हम यहां पे सारे खर्चे लिखेंगे। सबसे पहले हम लिखने वाले हैं परचेज, सबसे पहले हम लिखने वाले हैं परचेज, और परचेज के अंदर ना हम खर्चे जोड़ देंगे। कौन से खर्चे जोड़ देंगे? Opening stock, opening stock. Sir opening stock, अब मैं स्टॉक को थोड़ा सा एक्सप्लेन करूं ना तो स्टॉक तीन तरीके के होते हैं, क्योंकि हम कॉस्टिंग सीख रहे हैं। पहले तो तीन तरीके के स्टॉक को इग्नोर करके चलते थे, अब स्टॉक सर तीन तरीके के हैं। एक है हमारा रॉ मटेरियल, एक है हमारा वर्क इन प्रोग्रेस, एक है फिनिश प्रोडक्ट। Finish product.
अगर हम बात करें रॉ मटेरियल फिनिश प्रोडक्ट, तो बड़ी सीधी सी बात है, कच्चा माल, रॉ मटेरियल का मतलब कच्चा माल है। जैसे आप एग्जांपल करो, घर में रोटी वगैरह बनाते हो, उसी का एग्जांपल ले ले, तो जो सूखा आटा होता है वो रॉ मटेरियल है। जो गीला आटा होता है, क्योंकि उसको गीले आटे के अंदर ना एक एक्स्ट्रा एफर्ट और डालना है। क्या डलेगा उसके अंदर? लेबर डलना है, मतलब कि कुछ थोड़ा सा और काम कर दे तो रोटी बनके तैयार हो जाएगी। तो जो गीला आटा है वर्क इन प्रोग्रेस है, मतलब अभी इसे हम आ, मतलब कि यूज भी नहीं कर सकते और छोड़ भी नहीं सकते, ऐसे सिचुएशन में है। सूखा आटा तो स्टॉक में पड़ा रहता है। वर्क इन प्रोग्रेस इसका मतलब ज्यादा समय लंबे तक हम नहीं रख सकते हैं। इसके बाद क्या बनता है हमारा फाइनली, जब रोटी बनके तैयार हो गया तो फिनिश प्रोडक्ट। तो स्टेजेस हैं इनके, एक है हमारा क्या, रॉ मटेरियल यानी कच्चे माल का ओपनिंग स्टॉक या क्लोजिंग स्टॉक जो भी हो, इसके बाद वर्क इन प्रोग्रेस का, उसके बाद लास्ट में फिनिश गुड्स। फिनिश गुड्स कौन सा होता है? जो बिकने के लिए हमेशा तैयार है। तो यहाँ पे जो मैंने ओपनिंग स्टॉक लिखा है ना, रॉ मटेरियल को मैं अब पता है किस नाम से बोलूँगा, रॉ मटेरियल को आरएम लिख दूँगा, वर्क इन प्रोग्रेस को डब्ल्यूआईपी बोल दूँगा मैं, और फिनिश गुड्स को ना मैं थोड़ा एफजी यूज करा करूँगा। तो ओपनिंग स्टॉक किसका सर, माइनस कर देंगे यहाँ क्लोजिंग स्टॉक, ये भी किसका होगा सर, परचेज को यहीं लिखिए, ओपनिंग रॉ मटेरियल को यहाँ लिखिए, माइनस कर दीजिए इसको और इसको माइनस करके डायरेक्टली आप बाहर लिख दीजिए। यानी इसके बाद और कोई खर्चे हैं क्या? बिल्कुल है, जैसे आपका वेजेस, जैसे कि वेजेस, अब वेजेस के भी कैटेगरी हैं सर। वेजेस कौन से वाला, अगर हम वेजेस की बात करें तो तीन तरीके का वेजेस है यहाँ। वेजेस की बात करें तो तीन तरीके का वेजेस है। एक तो आपका होता है डायरेक्टली प्रोडक्शन से रिलेटेड, हालाँकि दो तरीके का ही मान लो, एक तो डायरेक्ट होता है हमारा प्रोडक्शन से रिलेटेड और एक होता है अनप्रोडक्टिव। यानी सर वेजेस दो है, एक प्रोडक्टिव और एक अनप्रोडक्टिव। सर प्रोडक्टिव कौन सा है, अनप्रोडक्टिव कौन सा है, वो भी देख लेते हैं। जो एक डायरेक्टली मान लेते हैं, हम सैलरी आठ घंटे की देते हैं आपको, सौ रुपए मान लेते हैं कि आपको आठ सौ रुपए पर डे मिल रहा है, सौ रुपए घंटे की सैलरी है, लेकिन आप बीच में दो घंटे लंच भी करते हो, तो दो घंटे लंच कर रहे हो तो वैसे प्रोडक्टिव वेजेस देखा जाए तो 600 ही हुआ ना, आपको काम करने की तनख्वाह तो 600 ही हुआ। दो घंटे का मैं आपको वेजेस जरूर पेड कर रहा हूँ, लेकिन वो प्रोडक्शन से रिलेटेड नहीं है, वो कौन सा है हमारा अनप्रोडक्टिव वेजेस। समझ में आई बात? आपको ऐसे ढूँढने की जरूरत नहीं है, सवाल अपने आप ही आपको देगा। प्रोडक्टिव वेजेस हमारा डायरेक्ट एक्सपेंस का पार्ट होता है और ये हमारा फैक्ट्री एक्सपेंस का पार्ट होता है। इसके कई नाम हैं, इसके भी कई नाम हैं, हम अभी देख लेंगे थ्योरी वाले पार्ट में। तो सर वेजेस कौन से वाला है? प्रोडक्टिव वेजेस जो यहाँ लिखा है दैट इज प्रोडक्टिव। इसके बाद हो सकता है आपका मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस, मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस यानी ये भी डायरेक्ट होना चाहिए। और सिंपल वर्ड में बोलूं तो सारे डायरेक्ट एक्सपेंस, और यही डायरेक्ट एक्सपेंस है जो मैंने लिखा है, इससे ज्यादा नहीं होता कभी भी। अभी लेंगे इनडायरेक्ट भी, हर जगह की कैटेगरी अलग अलग कर रखा है हमने। बस मुझे फॉर्मेट वगैरह समझाने दीजिए, कुछ बच्चे डाउट भी पूछ रहे हैं तो मैं इसलिए ध्यान नहीं दे रहा। इसके बाद ना एक हेडिंग जनरेट होगा, उस हेडिंग को बोलेंगे हम प्राइम कॉस्ट। जब इन सभी को टोटल कर लेंगे ना तो दैट इज प्राइम कॉस्ट। और सर प्राइम कॉस्ट ही क्या होता है सर? डायरेक्ट कॉस्ट। इसको एक नाम और जाना जाता है डायरेक्ट कॉस्ट, है ना, डायरेक्ट ही तो है जो प्रोडक्ट के ऊपर लग रहा है, तो दैट इज आपका प्राइम कॉस्ट कह लो या फिर आप डायरेक्ट कॉस्ट कह लो। इसको हटा देते हैं। पहला हेडिंग हमारा बनके तैयार हो गया, और जो पहला हेडिंग बन के आया हमारा दैट इज हमारा प्राइम कॉस्ट आ गया बनके, मतलब कि कुछ टोटल करने के बाद जो हमें निकल के आया प्राइम कॉस्ट। अब इसके बाद ना हमें लिखने पता है क्या है, फैक्ट्री के खर्चे। इसके बाद हमें लिखना है फैक्ट्री के खर्चे, इसके बाद लिखना है फैक्ट्री के खर्चे। दो से एक दो दिन तो आपको लगेगा कि पता नहीं सब्जेक्ट कैसा चल रहा है ये, लेकिन उसके बाद सब समझ में आने लगेगा। यहाँ पे हम सारे फैक्ट्री के खर्चे लिखेंगे। कुछ एग्जाम्पल अगर मैं लूं फैक्ट्री के खर्चे के तो क्या क्या हो सकते हैं, अनप्रोडक्टिव वेजेस या फिर फैक्ट्री ओवरहेड, अब बच्चे बोलेंगे सर डायरेक्ट एक्सपेंस तो फैक्ट्री में ही होता है। डायरेक्ट एक्सपेंस ये वो है जो कि सीधा मटेरियल पे लग रहा है। अब सुपरवाइजर है, वो मटेरियल पे थोड़ी उसका काम है कोई, वो तो बस देख रहा है, लेबर को देख रहा है, वो आ जाएगा फैक्ट्री खर्चे में। फैक्ट्री ओवरहेड में क्या क्या आ सकता है उसकी मैं एक लिस्ट दे दूँगा जिससे कि आपको क्लियरिटी मिल जाएगी। जैसे ही इनको हम प्लस करेंगे ना, ऊपर से प्लस करके ये आया, फिर इनको इनको प्लस करेंगे, मैं एक एग्जांपल भी लूँगा, तो ये आ जाएगा हमारा ग्रॉस फैक्ट्री कॉस्ट। क्या आ जाएगा sir? Gross factory cost. Gross factory cost के बाद हम आ जाएँगे यहाँ पे क्या, फिर से इसके अंदर हम प्लस कर देंगे और माइनस कर देंगे। सर क्या प्लस करेंगे? ओपनिंग। सर ओपनिंग में डब्ल्यू I P, और सर माइनस करेंगे क्योंकि फैक्ट्री के बाद ही बनता है ये, ये आ जाएगा क्लोजिंग। यानी सर यहाँ प्लस माइनस करके रिजल्ट व्हाटएवर आए हमारा फर्क नहीं पड़ता, ये आ गया। इसके बाद एक नई हेडिंग जनरेट हो जाएगी जिसको हम बोलेंगे net factory cost. Net factory cost, और इसी को पता है क्या बोलते हैं? वर्क कॉस्ट। इसी को बोला जाता है हमारा वर्क कॉस्ट, इसी को बोला जाएगा वर्क कॉस्ट। पूरा प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है ये। चलिए, जैसे ही आपका वर्क कॉस्ट निकलेगा, इसके अंदर हमें कुछ चीजों को फिर से माइनस करना होगा, प्लस करना होगा। एडमिन, मैंने माइनस बोल दिया, एडमिन एक्सपेंस, जिसे एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंस भी नाम से बोलेंगे हम। सर क्या क्या हो सकता है, यानी ये मैं सिंपल सी एक बहुत इजी वर्ड में बोलूं ना, ऑफिस के खर्चे। फैक्ट्री निकल गया तो फैक्ट्री के बाद किसका नंबर आता है? ऑफिस, ऑफिस के एक्सपेंस। यानी सर ऑफिस का रेंट, मैं बेसिक सा एग्जांपल ले लेता हूं, ऑफिस, अगर फैक्ट्री के रेंट की बात करूँ तो यहाँ आ जाएगा, ऑफिस के रेंट की बात करूँ तो यहाँ आ जाएगा। मैंने फैक्ट्री एक्सपेंस लिखा, बेसिकली क्या लिखा जाता है अकाउंट्स, इसमें ओवरहेड लिखा जाएगा, ठीक है। तो फटाफट से हमने लिख लिया यहाँ फैक्ट्री का रेंट, ऑफिस, जो भी ये टोटल करके आया। हम जैसे ही इसको टोटल करेंगे एक और नई हेडिंग तैयार हो जाएगी हमारी, उसका नाम होगा हमारा, फैक्ट्री भी हो गया, ऑफिस भी हो गया, माल बन के तैयार है तो उसे बोलेंगे cost of production. Cost of production.
जो भी टोटल करके आएगा, यानी सीक्वेंस चलता जाएगा, उसको क्या बोलेंगे? कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन। जैसे ही कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन होगा, इसके अंदर से हमें फिर से कुछ चीजें माइनस और प्लस करनी होगी, प्लस और माइनस। प्लस करेंगे फिर से हम ओपनिंग स्टॉक। अब आपको समझ में आ रहा होगा आप कौन सा ओपनिंग स्टॉक लेंगे, दो तो यूज ही हो गया, माइनस करेंगे क्लोजिंग स्टॉक, तो बचा कौन सा बताओ? इसको थोड़ा ऊपर कर देते हैं, यानी सर दो तो यूज ही हो गया, अब एक ही बचा ना, कौन सा? Finish goods. एग्जामिनर जो है ना आपसे थोड़ा उलझाने की कोशिश करेगा ना, वो यही करेगा। मैं जहां जहां एग्जामिनर आपको परेशान कर सकता है मैं वहां पे स्टार भी लगा देता हूं, यहां परेशान करेगा एग्जामिनर। इस क्वेश्चन में सिर्फ यही वाला पॉइंट है जहां परेशानी होती है, बाकी तो कुछ नहीं है, सब एडलेस करने वाली बात है। जैसे ही हम इसको प्लस कर देंगे, माइनस कर देंगे, तो आ जाएगा कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड। आपने बहुत यूज करा होगा पहले, वो तो बड़ा सिंपल सा था, हमें सब कुछ मिल जाता था फाइनेंस में, यहां पे नहीं मिलेगा। इसको बोलेंगे हम कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड। ये सारा ऊपर से ना ऐड होता हुआ आ रहा है। कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड के बाद हम यहां माइनस कर देंगे सेलिंग एक्सपेंस। सर जो यहां माइनस करेंगे ना selling and distribution expense, sir यहां पे सर सेलिंग और डिस्ट्रीब्यूशन एक्सपेंस में क्या आ सकता है? अगर मैं सेलिंग और डिस्ट्रीब्यूशन एक्सपेंस की बात करूं तो क्या आ सकता है? मैं थोड़ा ऊपर कर देता हूं फिर एक साथ दिखा दूंगा। सेलिंग और डिस्ट्रीब्यूशन एक्सपेंस में आ सकता है सर आपका डिलीवरी या कैरिज आउटवर्ड, आपका आ सकता है कैरिज आउटवर्ड या डिलीवरी व्हीकल्स चार्ज या सेलिंग फ्री सैंपल, ये आ जाएगा। जैसे ही हम इसको यहां पे लिखेंगे, नया हेडिंग फिर जनरेट। अब जो एक न्यू हेडिंग जनरेट होगा सर, that is आपका होगा कॉस्ट ऑफ सेल्स। क्या जनरेट होगा सर? कॉस्ट ऑफ सेल, यानी ये कीमत हमें पड़ेगी। और जैसे ही हम इसको माइनस कर लेंगे, किससे माइनस करेंगे? नीचे, सबसे नीचे डाउन में लिख देता हूं मैं सेल्स। अगर आपको सेल्स पता है और आपको कॉस्ट ऑफ सेल्स पता है तो बीच का डिफरेंस क्या होगा? या तो प्रॉफिट होगा या लॉस। एग्जामिनर यही पूछेगा आपसे ज्यादा से ज्यादा टाइम।
एग्जामिनर आपसे ज्यादा से ज्यादा टाइम यही पूछेगा। यानी सर यहाँ पे हेडिंग थोड़ा सा आपको प्रैक्टिस करके याद भी नहीं रखना, चार पांच क्वेश्चन करेंगे वैसे याद हो जाना है। तो मैं अगर हेडिंग को तोड़ूं यहाँ पे, मैं एक जगह दिखा देता हूं, एक जगह तो पॉसिबल देखते हैं। या ऐसा करता हूं, चलिए मैं इसको टू बी कंटिन्यू यहां लेके आ जाता हूं। करना कुछ नहीं है बेसिकली, यहां से मैं कॉपी करके वहां ले जाता हूं उसको, और इतना इनफ होगा वहां ले जाना। हाँ, हाँ, ये ले जाते हैं, ये लीजिए आमने सामने आपको दिखा दिया है। इससे मिटा के हाँ जी, अब आपको विजुअल हो जाएगा प्रॉपर, ठीक है। यानी इसके बाद कंटिन्यू है, जब नोटिंग करेंगे ना तो इसके बाद कंटिन्यू है। अब मैं हेडिंग हेडिंग को हाईलाइट करूं एक बार कि सर आपने हेडिंग में क्या क्या कराया है, तो मैं हेडिंग को हाईलाइट करने जा रहा हूं, ध्यान से देखिएगा। पहला हेडिंग ये है, फर्स्ट हेडिंग की बात मैं करूं, फर्स्ट हेडिंग की बात करूं तो फर्स्ट हेडिंग हमारा ये है, ये तो हाईलाइट ही नहीं हो रहा। आ, चलिए हम ले लेते हैं, सर्कल ले लेते हैं। फर्स्ट हेडिंग हमारा ये है, अगर हम हेडिंग की बात करें तो। सर सेकंड हेडिंग क्या है? ये रहा। थर्ड हेडिंग क्या है सर? ये रहा। फोर्थ हेडिंग क्या है सर? ये रहा। फिफ्थ हेडिंग क्या है सर? ये है। और सिक्स हेडिंग क्या है सर? ये है। यानी अगर मैं cost sheet को डिटरमाइन करने जाऊँ तो cost sheet कितने हेडिंग याद रखने हमें? पहला क्या है सर? प्राइम कॉस्ट। दूसरा क्या है? ग्रॉस फैक्ट्री कॉस्ट। तीसरा क्या है? नेट फैक्ट्री कॉस्ट। उसके बाद क्या है? कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन। फिर क्या है? कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड। और लास्ट है हमारा कॉस्ट ऑफ सेल्स। ठीक है ना? फिर से पांचों हेडिंग, छह हेडिंग देखिए। पहला प्राइम कॉस्ट, प्राइम कॉस्ट को दूसरा नाम क्या कहते हैं? Direct cost. दूसरा क्या है सर हमारा? दूसरा फैक्ट्री कॉस्ट। फैक्ट्री कॉस्ट को हम और क्या कहते हैं? वर्क कॉस्ट भी कहते हैं, लेकिन नेट वाले को। इसके बाद फैक्ट्री कॉस्ट के बाद क्या आएगा हमारा? Net factory cost. Net factory cost के बाद कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, माल बनाने का खर्चा, फिर कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड और लास्ट में कॉस्ट ऑफ सेल्स। ये छह पॉइंट आपको याद रखने होंगे जो हेडिंग है। डब्ल्यू आई पी वाला जो सेक्शन है ना, डब्ल्यू आई पी बहुत रेयर यूज होता है, होता ही नहीं मान के चलो ये वाला पॉइंट तो यूज क्यों नहीं होता सर ये वाला यूज? क्योंकि बहुत कम कंपनी में डब्ल्यू आई पी का स्टॉक जो रखते हैं वो आपको दिया होगा एग्जाम्पल क्वेश्चन में। सर प्राइम कॉस्ट निकालने से पहले की बात करें, प्राइम कॉस्ट निकालने से पहले की बात करें तो हमें परचेज लिखना है, ओपनिंग स्टॉक लिखना है, माइनस करेंगे क्लोजिंग स्टॉक, और ये स्टॉक कौन से वाला होगा? रॉ मटेरियल वाला होगा, और प्लस कर देंगे सारे डायरेक्ट एक्सपेंस, वेजेस हो चाहे मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस हो, क्या निकल के आएगा? Prime cost. प्राइम कॉस्ट के बाद हम फैक्ट्री के खर्चे को अगर हम इसमें एड ऑन कर दे तो हमारा क्या निकल के आ जाएगा? Gross factory cost. उसमें डब्ल्यू आई पी को माइनस प्लस अगर कर दे तो क्या आ जाएगा? Net factory cost. और डब्ल्यू आई पी के बाद अगर हम उसके अंदर एडमिन के खर्चे और जोड़ दें जो कि ऑफिस के खर्चे होते हैं तो क्या आ जाएगा हमारा? कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन। उसके बाद हम ओपनिंग और क्लोजिंग स्टॉक माइनस प्लस कर दें तो क्या आ जाएगा हमारा? कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड। और उसके बाद कॉस्ट ऑफ अगर सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन माइनस हम प्लस कर देते हैं इसके अंदर जो भी होना है, क्या आएगा हमारा? कॉस्ट ऑफ सेल्स। और प्रॉफिट अगर कॉस्ट ऑफ सेल्स में हम एड ऑन कर दे तो निकल के आएगा सेल्स। अगर सेल्स दे दे तो बीच का डिफरेंस प्रॉफिट या लॉस जो भी निकलेगा वो निकाल सकते हैं। तो ये बेसिकली हम जब भी कोई भी क्वेश्चन करेंगे ना वो इस फॉर्मेट में करने वाले हैं। इसी फॉर्मेट को ना एक मैंने सिस्टमेटिक तरीके से कर दिया है। अभी फिर से देखते हैं अभी क्या सीखा है, देखते हैं कितने बच्चों को याद है नहीं है। चलिए देखिए, पहले हमने क्या देखा सर, cost sheet का फॉर्मेट देख रहे हैं। सबसे पहले क्या था sir, raw material consume. Raw material देखो एक ना मजे की बात है, रॉ मटेरियल कंज्यूम, कंज्यूम का मतलब पता है क्या होता है, ओपनिंग स्टॉक प्लस में परचेज माइनस में, ये होता है raw material consume. Raw material consume अगर आप लोगे ना तो आप ये वाली चीज ध्यान से देखो, ध्यान से देखो, ये ऊपर वाली बातें जो लिखी है वही है। या तो आपको एग्जामिनर ये देगा या तो फिर ये देगा, समझ रहे हो बात आप, क्योंकि इसी को कंज्यूम के फॉर्मेट में भी आपको दिया जा सकता है। फिर हमने क्या करा, डायरेक्ट वेजेस और डायरेक्ट एक्सपेंस। क्या निकल के आया पहला topic, prime cost. Prime cost का मतलब वो खर्चा जो कि डायरेक्टली हमें पता चल जाता है। इसके बाद फैक्ट्री ओवरहेड आएँगे सर। फैक्ट्री ओवरहेड में क्या क्या हो सकता है वो वर्किंग नोट नंबर वन में चेक करते हैं। तो चलिए हम factory overhead working number note number one में देख ही लेते हैं। ये सारे लिस्ट मैंने लिख दिया है फैक्ट्री ओवरहेड। जब भी आप क्वेश्चन करोगे तो परेशानी होने ही वाली नहीं है आपको। क्यों? क्योंकि सारी चीजें मैं पहले से ही लेके चल रहा हूं। तो सर फैक्ट्री में क्या क्या आ सकता है sir, unproductive wages. Unproductive wages मतलब वही जो खाली टाइम जा रहा है लंच में। इसके बाद सर एस्टिमेटिंग। एस्टिमेटिंग का मतलब होता है अंदाजा लगाना कि इतना काम करने में कितना खर्चा आएगा, यानी प्लानिंग करना एक तरीके से। इसके बाद आपका कैंटीन वेलफेयर एक्सपेंस, वर्कर वगैरह जाते हैं ना खाना खाने आने के लिए, तो कैंटीन वगैरह उसका खर्चा हो गया फैक्ट्री में। गोडाउन का एक्सपेंस, ये थोड़ा सा स्पेस रह गया, गोडाउन एक्सपेंस है। ब्रांचेस एक्सपेंस, अगर मेरे एक से दो ज्यादा गोडाउन है, मान लेते हैं गोडाउन एक नहीं होता ना, एक हो गया दूसरा हो गया, तो ये सारे फैक्ट्री का ही खर्चा माना जाता है। आपका डेप्रीशिएशन, फैक्ट्री के अंदर जो मशीनरी चल रहा है उसके ऊपर, मान लो मैं कहूँ ऑफिस के अंदर प्रिंटर है तो उसका डेप्रीशिएशन ऑफिस में जाएगा, ठीक है। इसके बाद कंज्यूमेबल स्टोर, छोटे मोटे खर्चे ऐसे हो जाते हैं जो कि ऑफिस में, जैसे कंज्यूमेबल स्टोर की मैं बात करूँ तो जैसे मशीनरी के अंदर कॉटन लग जाता है, मशीनरी के अंदर ग्रीसिंग करनी पड़ जाती है, मशीनरी के अंदर ऑयलिंग करनी पड़ जाती है, तो इसको हम कंज्यूमेबल स्टोर में रख देते हैं। ट्रेनिंग वर्कर, वर्कर को हम ट्रेनिंग देंगे, जब वर्कर को ट्रेनिंग देंगे that is also part of क्या है हमारा, ये एक्सपेंस है। वर्कर को जब कभी भी हम ट्रेनिंग देंगे तो ये भी हमारा क्या माना जाएगा सर, ये भी हमारा माना जाएगा एक्सपेंस। इसके बाद सर ट्रेनिंग के बाद क्या है हमारा पावर जो यूज होगा, मैंने शायद पीछे ना पावर वहाँ ले लिया था, पावर आपका इसका पार्ट माना जाएगा। अब ये ध्यान रखना होगा कि डायरेक्ट का है इनडायरेक्ट का है। मैं देख लेता हूँ एक बार मैंने पावर कहाँ कंसीडर किया, मुझे याद है मैंने यहाँ तो नहीं ले लिया पावर, नहीं यहाँ पावर नहीं लिया मैंने, पावर का डिस्कशन ही नहीं किया यहाँ पे। चलिए पावर, इसके बाद रेंट वेयर हाउस, वेयर हाउस का मतलब गोडाउन ही होता है एक तरीके से जहाँ माल को रखते हैं। लूज टूल्स रिटर्न ऑफ, अब लूज टूल्स देखो प्रिलिमिनरी एक्सपेंस रिटर्न ऑफ या underwriter commission written off वो नहीं आएगा, लेकिन लूज टूल्स रिटर्न ऑफ यहाँ पे आएगा। तो कितने खर्चे हो गए हमारे, मैंने यहाँ पे लिखे हैं, वैसे तो बहुत हो सकते हैं लेकिन मैं गिन लेता हूँ, एक दो तीन, ये क्या सीख रहे हैं हम, चार पाँच छह सात आठ नौ दस और ग्यारह। ये क्या सीख रहे हैं सर, फैक्ट्री के खर्चे कौन कौन से होते हैं उसकी बातें चल रही है अभी कि फैक्ट्री के खर्चे कौन कौन से होंगे।
इसके बाद और भी है क्या? बिल्कुल सर, और भी खर्चे हैं हमारे फैक्ट्री के। देखिए क्या क्या फैक्ट्री के खर्चे हैं। और देखिए और खर्चे हैं फैक्ट्री के, क्या है सर? 11 के बाद नंबर 12, ये भी फैक्ट्री के खर्चे हैं। जैसे वाटर सप्लाई, पानी का सप्लाई है, या फिर वर्क मैनेजर सैलरी जो वर्क मैनेजर का है, ये भी हमारा फैक्ट्री का ही खर्चा कंसीडर किया जाएगा। आपका लॉस ऑन प्लांट, आपका जो एश्योर्ड नॉर्मल वाला, नॉर्मल लॉस अगर हुआ तो वो माना जाएगा यहाँ का। Insurance on stock raw material, raw material का इंश्योरेंस करोगे तो ये भी फैक्ट्री का खर्चा है आपका। प्रोविडेंट फंड, जो फैक्ट्री के अंदर वर्कर काम कर रहे हैं उसका, वो भी यहीं का पार्ट माना जाएगा। आपका स्टोरेज एंड ऑफ द आपका फाइनेंशियल, जो भी स्टोरेज आप करते हो वहां पे, उसके लिए जो खर्चा होगा यहां पे माना जाएगा। सर स्टोरेज ऑफ फाइनेंशियल का मतलब क्या है? जो भी आप पेमेंट कर रहे हो, जैसे कि आपने स्टोर कोल्ड वगैरह ले लिया, आप होता है ना कई बार वेयर हाउस किराए पे ले लेते हैं, तो फैक्ट्री के अंदर ही कंसीडर किया जाएगा। सर 17 नंबर पे क्या है सर? एक्सपेरिमेंटल एक्सपेंस, आप आर एन डी करते हो, जैसे कि कोविड की वैक्सीन बनी तो फैक्ट्री में बहुत ज्यादा उस पर एक्सपेरिमेंट हुआ, कभी चूहे पे एक्सपेरिमेंट किया, कभी किस पे किया, तो वो भी तो खर्चा हो रहा है ना, तो वो भी एक्सपेरिमेंटल है। वेजेस ऑन फायरमैन, हम रखते हैं कई बार हमारे ऑफिस में अगर ऐसा कोई सेंसिटिव एरिया है तो हम एक वर्कर रखते हैं कि भाई आग वाग लग जाए तो उसको बुझाने के लिए, तो फायरमैन। सेल ऑफ स्क्रैप, जो भी आपका स्क्रैप बिकेगा ना वो माइनस हो जाएगा, यहाँ प्लस तो नहीं होगा सर, माइनस हो जाएगा। 19वां खर्चा नहीं है एक तरीके से। अब स्क्रैप, सेल ऑफ स्क्रैप क्या होता है? कुछ ऐसे खर्चे होते हैं जैसे कि मान लेते हैं स्टील है, एक ये स्टील आया, ठीक है, ये तो रॉ मटेरियल है स्टील। अब इसमें से अगर कटोरी निकालनी हो तो कितना भी आप करोगे तो ये कटोरी निकाल पाओगे या प्लेट निकाल पाओगे, जो ये वाला हिस्सा बीच का ये तो स्क्रैप में ही जाएगा ना, तो इस स्क्रैप को बेचते हो तो वो आपका जो आता है वो माइनस कर दिया जाता है, लेकिन ये डायरेक्ट है या इनडायरेक्ट वो देखना पड़ेगा, ठीक है। तो सर हमने ये क्या देखा था अभी, अभी देखा था sir working note number 1, that is हमारा क्या था, फैक्ट्री के खर्चे। तो इतने सारे फैक्ट्री के खर्चे, तो आपने भी ऐसे ही करना है क्योंकि इतना सारा लिखोगे तो बहुत बड़ा बन जाएगा एक तरीके से। कितना बड़ा बन जाएगा, 2 पेज का तो वही आ जाएगा। तो आपने क्या करना है, factory overhead working note number 1, और जो पीछे आपने करा है उसका टोटल करके आपको क्या करना है, बड़ी सीधी सी बात है, आपको यहां दिखा देना है टोटल। यानी सर ये वाला पार्ट यहां आ गया, मैं वही चीजें रिपीट कर रहा हूं एक तरीके से, और ये वाला यहां आ गया जो मैंने पहले समझाया था, तो ये आ गया। यानी प्राइम कॉस्ट निकालने के लिए क्या चाहिए sir, raw material opening stock minus closing stock plus में direct expense is equal to prime cost. Prime cost क्या होता है, जो कि सीधा सीधा मटेरियल बनाने या किसी चीज को मैन्युफैक्चर करने के लिए लगता है। उसके बाद क्या है सर, फैक्ट्री कॉस्ट। कितने सारे फैक्ट्री कॉस्ट अभी हमने देख लिए कि अनप्रोडक्टिव वेजेस हो गया, कैंटीन एक्सपेंस हो गया आपका, या गराज रेंट हो गया, या वेयर हाउस रेंट हो गया, वो सारे कहां माने जाएंगे हमारे फैक्ट्री। जैसे ही फैक्ट्री करेंगे आ जाएगा सर ग्रॉस। क्या आ जाएगा, ग्रॉस। ग्रॉस के बाद हमें निकालना पड़ेगा सर क्या, फटाफट से निकालना पड़ेगा हमें इसके अंदर ओपनिंग डब्ल्यूआईपी को माइनस कर देंगे, प्लस और माइनस कर देंगे तो हमारा जो रिजल्ट निकल के आएगा क्या, नेट फैक्ट्री कॉस्ट। अभी करा था मैं, दोबारा दोबारा रिपीट करवा रहा हूं ताकि आपको थोड़ा समझ में आ जाए। क्या आ जाएगा? नेट फैक्ट्री। यानी सर अगर मैं ग्रॉस फैक्ट्री और नेट फैक्ट्री के बीच में फासले की बात करूं तो स्टॉक का फासला है और कोई भी फासला नहीं है। वो भी क्या, डब्ल्यू I P, opening और क्लोजिंग। एडमिनिस्ट्रेटिव, एडमिनिस्ट्रेटिव का मतलब है सर ऑफिस का खर्चा, रख रखाव का खर्चा, रख रखाव का खर्चा, यानी सर ऑफिस का खर्चा। सर क्या क्या हो सकता है ऑफिस के खर्चे में, तो देख लेते हैं सर ऑफिस के खर्चे में क्या क्या होता है। देखिए क्या हो सकता है सर, ऑडिटर आता है, ऑडिट फीस लेगा। और क्या हो सकता है सर, आपका लीगल चार्ज होगा, ऑडिट फीस होगा, टेलीफोन का खर्चा होगा, ऑफिस का रेंट होगा, ऑफिस का डेप्रिसिएशन होगा, यानी जितने भी खर्चे ऑफिस से रिलेटेड है वो सारे कहां चले जाएंगे, एडमिनिस्ट्रेटिव ओवरहेड में। मैंने बोला ऑफिस का बिजली का बिल आया भाई तो एडमिन में जाएगा। मैंने बोला फैक्ट्री का बिजली का बिल आया तो फैक्ट्री ओवरहेड में जाएगा। बड़ी सीधी सी बात है, ठीक है। तो इसके बाद ऑफिस का खर्चा हम जैसे ही यहां कंसीडर करते हैं, ऑफिस का खर्चा कंसीडर करने के बाद हमारे पास क्या आ जाता है, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, सामान को बनाने का खर्चा, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन। यानी कितने हेडिंग हो गए देखो, सबसे पहले प्राइम कॉस्ट कर चुके हैं, ग्रॉस फैक्ट्री कॉस्ट कर चुके हैं, नेट फैक्ट्री कॉस्ट हो गया, चौथा था कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, छह ही बताए थे ना, पांचवा और ये क्या है हमारा छठा। इसके बाद सर क्या आ जाता है हमारा कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन में हम क्या करते हैं, फिर से माइनस प्लस कर देते हैं, लेकिन कौन से वाला स्टॉक, फिनिश गुड्स कर देते हैं, तो हमारा रिजल्ट आता है cost of, cost of production good sold बोल लो या कॉस्ट ऑफ गुड सोल्ड बोल लो, बात एक ही है। ये सिर्फ कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन होता है, ये गुड सोल्ड और ऐड हो गया हमारा। सर अब इसके अंदर देखा जाए फिर हम ऐड करते हैं इसमें क्या, selling and distribution overhead. Sir क्या क्या हो सकता है सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन ओवरहेड, उसकी लिस्ट देख लेते हैं। Sir selling and distribution overhead की हम बात करें तो क्या क्या हो सकता है सर, कैरिज हो सकता है, सेल्स एक्सपेंस हो सकता है, वेजेस हो सकता है। कैरिज मतलब आउटवर्ड, इनवर्ड हुआ ना तो वो चले जाएगा प्राइम कॉस्ट में। कैरिज इनवर्ड हुआ तो कहां चले जाएगा, प्राइम कॉस्ट में, आउटवर्ड हुआ तो यहां आ जाएगा। सेल्स सेलिंग एक्सपेंस हो सकता है, वेजेस, प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी, जो आप सेल्स करते टाइम पे जो भी आप बिल वगैरह लेके जा रहे हो उस टाइम पे, कमीशन पेड कर रहे हो अपने दुकानदार वगैरह को तो वो है, डिस्काउंट ऑन सेल दे रहे हो तो वो भी आपका खर्चा है। कॉस्ट ऑफ सैंपल, सैंपल आपने जो दिया उसका खर्चा है, यहीं पे आएगा आपका। आपका मार्केटिंग रिसर्च एक्सपेंस आएगा, ट्रेवलिंग एक्सपेंस आएगा, जो आपका एजेंट है जो सामान बेचने जा रहा है वो अपने सैलरी तो ऑलरेडी लेगा ना, तो उसका खर्चा यहां जाएगा। तो जैसे ही ये हम कंप्लीट कर देते हैं सर, हमारे पास जो रिजल्ट आ जाता है कॉस्ट ऑफ सेल्स आ जाता है। कॉस्ट ऑफ सेल्स के बाद हमारा क्या आता है सर, प्रॉफिट, बीच का बैलेंसिंग फिगर, और लास्ट में क्या निकल जाता है सर, सेल्स। हमारा लास्ट में पूछा जाएगा सर हमसे, फाइनली देखा जाए तो सेल ही पूछा जाएगा। हम क्वेश्चन बाद में देखेंगे, पहले हम यहां तक समझ लेते हैं। एक बार और हम डिटेलिंग में समझते हैं इसको कि सर कॉस्ट शीट वाक्य में है क्या। तो अगर मैं समझाऊं आपको सर कॉस्ट शीट है क्या, सर कॉस्ट शीट बेसिकली छह पार्टों में बांट दिया गया है, है ना। आपने ही बताया अभी सर कॉस्ट शीट को कितने पार्ट में बांटा गया है, छह पार्ट में बांट लिया गया है। सर छह पार्ट कौन कौन सा बांट लिया गया है, सर छह पार्ट जो बांटा गया है, अभी आपको बताया था, आप मन में भी रखना, नहीं याद आए कोई बात नहीं, मेरे साथ साथ बोलते रहना है, आपको समझ में आता जाएगा। पहला पार्ट था सर, यहां से स्टार्ट करते हैं पहला पार्ट। पहला पार्ट था सर प्राइम कॉस्ट। पहला पार्ट क्या था सर? इसके बाद आगे चलते गए चलते गए चलते गए, हम आ गए ग्रॉस फैक्ट्री कॉस्ट। फिर आगे चलते गए, आगे कहां sir? Net factory cost, net factory cost. फिर आगे चलते गए चलते गए, कहां आए? कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन। और आगे चलते गए तो क्या आया? Cost of goods sold, goods sold. और फिर थोड़ी देर हम आगे चले, कॉस्ट ऑफ सोल्ड कह लो, सेल्स कह लो, कुछ भी कह लेते हैं, है ना, कॉस्ट ऑफ सेल्स। इसके बाद फिर प्रॉफिट और सेल, अगला स्टेप। हमें तो ये छह पॉइंट मेजर याद रखने हैं ना, फिर प्रॉफिट या फिर सेल जो भी कह रहे हो। यानी सर ये पहला पड़ाव है जिसको पता करना है, फिर आपका अगला आएगा ये, उससे अगला आएगा ये, उससे अगला आएगा ये, पता होना चाहिए। मैं ये ये तो बोल रहा हूं, आपको पता होना चाहिए क्या है। यानी सर पहला आएगा आपका प्राइम कॉस्ट, फिर आएगा ग्रॉस फैक्ट्री, फिर आएगा नेट, फिर आएगा प्रोडक्शन, फिर आएगा गुड्स सोल्ड और फिर लास्ट में कॉस्ट ऑफ सेल्स। लेकिन सर यहां से यहां तक अगर आपको चलना है ना, इतनी आसानी नहीं है। अगर आपको यहां से यहां का सफर पूरा करना है तो आपको नॉलेज होनी चाहिए। सर यहां से यहां तक के सफर को पूरा करने के लिए किसकी नॉलेज होनी चाहिए? सर आपको परचेज आएगा, है कि नहीं, और प्लस क्या हो जाएगा सर? ओपनिंग स्टॉक हो जाएगा, माइनस क्या हो जाएगा सर? क्लोजिंग। कौन से वाला हो जाएगा सर? रॉ मटेरियल। और भी कुछ चीजें जुड़ेगी, बिल्कुल जुड़ेगी सर। क्या चीज जुड़ जाएगी हमारी? डायरेक्ट, मैं एक शब्द में बोल देता हूं एक्सपेंस। अगर आप इतनी चीजों की जानकारी रहते हैं तो आपने पहला पर आप कंप्लीट कर लिया और आप कहां पे पहुंच पाएंगे। लेकिन यहां से यहां तक जाने के लिए कुछ पता करना है या वैसे ही चले जाएंगे? प्राइम कॉस्ट से आपको जाना है ग्रॉस फैक्ट्री कॉस्ट पे। तो सर यहां से यहां तक जाने के लिए आपको किस बारे में जानकारी चाहिए? सर आपको चाहिए फैक्ट्री ओवरहेड, याद है सबसे लंबी लिस्ट इसी की है। यहां से यहां तक जाने के लिए आपको चाहिए सर फैक्ट्री ओवरहेड। समझ में आ रहा है ना आपको? अब फिर सर अगर मैं दोबारा अगेन बात करूं कि आपको फिर यहां से यहां जाना है तो क्या चाहिए? यहां से यहां जाने के लिए सर दो ही बातों को आपको जानकारी चाहिए, एक प्लस होगा एक माइनस होगा, एक होगा ओपनिंग स्टॉक, एक होगा माइनस क्या होगा सर क्लोजिंग स्टॉक, और वो भी कौन सा? W I P, W I P. Sir अगर आप यहां से यहां तक पहुंच गए हैं तो फिर ज्यादा दूरी नहीं रही। यहां से यहां जाने में क्या चाहिए आपको? यहां से यहां तक जाने में क्या चाहिए? एडमिन एक्सपेंस, यानी ऑफिस का एडमिन एक्सपेंस, ऑफिस के खर्चे। अगर आपको ऑफिस के खर्चे की जानकारी है तो आप बहुत आसानी से यहां से यहां तक जा सकते हैं। अगली बात करें, आप अब यहां से यहां तक जाना है तो क्या चाहिए आपको? सर फिर से चाहिए यहां से यहां तक जाने के लिए कहानी वही ओपनिंग स्टॉक और क्लोजिंग स्टॉक, लेकिन कौन सा? एफजी वाला चाहिए आपको। इसके बाद लास्ट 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 यहां से यहां तक जाने के लिए आपको क्या चाहिए sir? Selling and and distribution. यानी ये सारी अगर जानकारी है ना तो cost sheet आपके बाएं हाथ का खेल है, कुछ भी नहीं है, सिर्फ डेटा आपको गिवन है, डेटा फिल करिए और आप सात नंबर ले जाइए, एग्जामिनर ये कहता है। तो सर यानी यहां से जर्नी स्टार्ट होगा और यहां तक खत्म होगा। मेजर हेडिंग कितने मैंने बता दिए? छह, याद है? Prime cost, gross factory cost, net factory cost, cost of production और इसके बाद कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड और लास्ट है कॉस्ट ऑफ सेल्स। यहां तक किसी बच्चे को दिक्कत है तो बताइए। अभी बच्चे कह रहे हैं सर इनडायरेक्ट, इनडायरेक्ट डायरेक्ट में आपको पढ़ना ही नहीं है, वो तो सिर्फ थ्योरेटिकल पार्ट है, तो उसको जब थ्योरी का पार्ट कवर करेंगे तो तब भी कर लेंगे। अभी तक आप यहां तक मैंने सिर्फ आपको एक सवाल में और एक सिर्फ फॉर्मेट समझाने की कोशिश कर रहा हूं, और अगर यहां तक के आपको फॉर्मेट समझ में आ गया तो अब कोई दिक्कत नहीं है, फिर मेरे लिए आगे चलना आसान रहेगा। हेडिंग भी है इसके अंदर, उसके अंदर कंपोनेंट्स भी ऐड करने हैं। अगर मैं बात करूं यहां पे शेयर इशू एक्सपेंस कहां आएगा बताओ? फाइनेंस का खर्चा नहीं आएगा। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कहां आएगा? नहीं आएगा सर, फाइनेंस का खर्चा है। गुडविल रिटर्न ऑफ नहीं आएगा सर, फाइनेंस का खर्चा। जो वो लिस्ट बताए थे ना, अगर वो खर्चे दे देते हैं तो अगर बोले कि कहां फिट होगा तो बताओ सर आता ही नहीं इसमें, तो फिट कहां से होगा यहां पे? क्लियर? चलिए हम आगे चलते हैं। एक सवाल है मेरे पास जो मुझे करना है, जो कि सिर्फ फिल करके आपको दिखाना है, लेकिन उससे पहले मैं आपको कुछ नए नए वर्ड से भी और बता दूं कि क्या-क्या वर्ड होते हैं।
चलिए नए नए नाम तो हम बाद में भी डिस्कस कर सकते हैं, हम ये कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं। देखिए हमने अभी सीखा प्राइम कॉस्ट, अब अंदाजा लग गया होगा प्राइम कॉस्ट कैसे होता है। तो क्या कहता है, it consist of the cost of direct material, वही था, डायरेक्ट लेबर वही था, और डायरेक्ट सर प्राइम कॉस्ट की नॉलेज चाहिए तो आपको डायरेक्ट एक्सपेंस, डायरेक्ट लेबर और डायरेक्ट मटेरियल को जोड़ दीजिए, आ जाएगा prime cost. It's also known as a किस नाम से, फ्लैट कॉस्ट या फिर फर्स्ट, क्या कहते हैं, बेसिक फर्स्ट या फ्लैट कॉस्ट। तो ये ना जो सिनोनियम्स मैं लिख रहा हूं ना दूसरे नाम, तो इसको नाम को याद रखिएगा। एग्जामिनर बोल दे कि भैया आप निकालिए क्या फ्लैट कॉस्ट निकालिए, बोले ये कौन सा कॉस्ट पूछ लिया, पता ही नहीं चल रहा, जबकि आपको आता है प्राइम कॉस्ट तो आता ही है। तो प्राइम कॉस्ट का ही दूसरा नाम क्या है, फ्लैट कॉस्ट। इसके बाद अगला है हमारा फैक्ट्री कॉस्ट। अब आपको पता चल रहा होगा सर फैक्ट्री कॉस्ट क्या होता है, अभी बताया। तो कहता है कि ये क्या आपका करेगा, prime cost in addition, prime cost में एडिशन करोगे, work of factory overhead which is include cost indirect material, indirect material, एक डायरेक्ट मटेरियल तो प्राइम में, यहां पे indirect material, indirect labour, indirect expenses, मतलब मोटी मोटी बातें कर रहा है, of the factory, the cost as known as a work cost के नाम से भी जाना जाता है और प्रोडक्शन और मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट के नाम से जाना जाता है। तो वर्क कॉस्ट कह लूं, प्रोडक्शन कह लूं, कुछ भी कह लूं, या फिर फैक्ट्री कॉस्ट मैं कह लूं। इसको हम बाद में देखेंगे। यहां तक सारी पॉइंट्स क्लियर हो रहे हैं आपको, बिल्कुल एकदम क्लियर है। एक ये सवाल आपके सामने है। अब इस सवाल के अंदर अगर मैं देखूं तो raw material consume, wages paid to the direct chargeable expense, oil and wastage, wages foreman, supervisor, मतलब बड़े सारे इसमें ना खर्चे देती हैं। और इसी का मैंने पीडीएफ जो है अपलोड कर दिया आप लोगों के नोट्स में, ठीक है ना, जिसमें आपको दिक्कत नहीं होगी। तो एक ना बड़े सारे खर्चे गिवन है और इसी खर्चे के हिसाब से हम क्या करने वाले हैं, इस सवाल को सॉल्व करने वाले हैं। और जो अभी तक आपने सीखा है, अभी आपका टेस्टिंग चल रहा है, मान के चलो, क्या आपने जो सीखा है आपको याद है या फिर आपने खत्म कर दिया उसको, देख लेते हैं। तो इस सवाल को करने का, इस टाइप के सवाल को करने का सबसे आसान तरीका होता है पहले ना फॉर्मेट लिख लो, यानी हेडिंग हेडिंग लिख लो पहले ही, फटाफट क्या करना है फिर फिल करना है। हम ऐसा कभी भी नहीं करेंगे कि पहले प्राइम कॉस्ट ढूंढ ढूंढ के निकालेंगे, फिर ये निकालेंगे वो निकालेंगे, ऐसा नहीं करने वाले हैं। हम क्या करेंगे, बड़ी सीधी सी बात है, पहले ही हम क्या करेंगे यहाँ पे अपने हेडिंग लिख लेंगे। छह हेडिंग तो याद ही है सर। और रही बात सर कितने लाइन छोड़ना है, एक एक लाइन ही छोड़ना है, बाकी नोट बना के तो लिख ही देते हैं हम।
ये हमारा फॉर्मेट बन गया, तैयार हो गया कॉस्ट शीट का। किसका? कॉस्ट शीट का। सर डेबिट नहीं लिखोगे? अरे कॉस्टिंग में डेबिट क्रेडिट का कोई काम नहीं है, ठीक है। ये इसके आगे कंटिन्यू करूँगा मैं, जैसे यहाँ भर जाएगा तो आगे लेके जाऊँगा। तो ज्यादातर सवाल में ना डब्ल्यू आई पी होता नहीं है, तो मैं सबसे पहले ऐसे सवाल में जब फॉर्मेट बनाता हूँ ना तो क्वेश्चन में, तो मैं देखता हूँ डब्ल्यू आई पी है कि नहीं है। अगर जो पार्ट नहीं है ना उस पार्ट को हम आगे शिफ्ट करते जाएँगे, एक पार्ट खत्म करते जाएँगे। मान लो डब्ल्यू आई पी नहीं है तो हमारा सीधा आ जाएगा फैक्ट्री कॉस्ट या नेट फैक्ट्री कॉस्ट आ जाएगा सीधा। तो डब्ल्यू आई पी है या नहीं है, है या नहीं है, है या नहीं है, है या नहीं है, है नहीं, क्या है बताओ? नहीं है। तो सर पहली हेडिंग इतने में आ जाएगा प्राइम कॉस्ट, इसके बाद इतने में आ जाएगा फैक्ट्री कॉस्ट। फैक्ट्री को नेट ही बोल देंगे क्योंकि डब्ल्यू आई पी नहीं है। इसके बाद जैसे ही फैक्ट्री कॉस्ट हम यहाँ पे आने वाला है, इसके बाद हमारा क्या आएगा, अगला जो हेडिंग आएगा हमारा, इधर से जोड़ जाड़ के हम ले आएँगे क्या, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन। इसके बाद आएगा कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड, इसके बाद आएगा कॉस्ट ऑफ, और लास्ट में हम लिख लेंगे सेल्स, और एग्जामिनर को जवाब मिल जाएगा उसका। ये सारे हमारे हेडिंग मैंने तैयार कर लिए, अब अंदर के कंटेंट लिख लेंगे। सबसे पहले है रॉ मटेरियल कंज्यूम, तो यहां का पार्ट है हमारा रॉ मटेरियल कंज्यूम, यहां का पार्ट है कंज्यूम। सर कितने रुपए हैं? बड़ी सीधी सी बात है, चालीस हजार। इसके बाद wages paid to the labour, अब बताया नहीं डायरेक्ट इनडायरेक्ट, तो आप मान लो ये डायरेक्ट है जब भी वेजेस लिखे तो यही आएगा वेजेस, डायरेक्ट है ना, वेजेस यहां लिख लेंगे कितने। इसके बाद बोलता है डायरेक्टली चार्जेबल एक्सपेंस, तो खुद ही डायरेक्टली बोल रहा है तो फिर हमें क्या सोचना, कितने रुपए, दो हजार। इसके बाद बोलता है OL and wastage, sir OL and wastage तो फैक्ट्री में आता है ना, तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं, एक हेडिंग डाल लेते हैं, कौन सा, फैक्ट्री ओवरहेड, एक हेडिंग डाल लेते हैं फैक्ट्री ओवरहेड, ओवरहेड का, और यहाँ पे डलेगा एक एडमिन, एडमिन एक्सपेंस, है ना, ये हेडिंग पहले डाल लेते हैं। फैक्ट्री ओवरहेड में बताते जाइएगा और मैं फिर क्या करूँगा, लिखता जाऊँगा। तो सबसे पहले हमारा क्या है, wastage, OL and wastage, OL लिख देता हूँ मैं, शॉर्टकट लिख रहा हूँ थोड़ा, कितने, सौ रुपए, मात्र सौ रुपए। हालाँकि मैं चाहूँ तो फैक्ट्री ओवरहेड के यहाँ पे वर्किंग नोट नंबर वन लिख दूँ और मेरे पास स्पेस होगा कहीं पीछे जाके इसको सबको प्लस कर लूँ, लेकिन मेरे पास लग रहा है कि इतने खर्चे नहीं होंगे, मैं यहीं पे लिख रहा हूँ। इसके बाद क्या है सर, वेजेस फॉर फॉरमैन, यही आएगा आपका, कितने रुपए, एक हजार। इसके बाद है store keeper wages, store keeper भी यही होगा। अब देखो स्टोर कीपर ना ऑफिस में भी हो सकता है और यहां भी हो सकता है, हम यहीं का मानेंगे बेसिकली। कितने रुपए? पांच सौ रुपए। इसके बाद क्या है? इलेक्ट्रिक पावर, तो पावर यहीं आएगा। हम पावर पे पहुंच गए ना, अब मेरे को लगता नहीं कि यहां पे कम पड़ जाएंगे। फैक्ट्री रेंट भी है, फिर office repair, renewal, factory plant. एक काम करते हैं, हम एक नए पेज पे चलते हैं और वहां पे सारे फैक्ट्री के खर्चे लिख लेते हैं, है ना? ऐसा कर ले। और नए पेज से मतलब है कहां लिखें, कहां लिखें बताओ। चलो यहीं एडजस्ट कर लेते हैं, छोटा छोटा लिखता हूं मैं अब, थोड़ा एडजस्टमेंट आपको करना पड़ेगा बस। मैं थोड़ा छोटा छोटा लिख लेता हूं। सबसे पहले क्या था बताओ दोबारा? ऑयल, ऑयल कितने का था? सौ रुपए। इसके बाद क्या था? वेजेस, कितने हैं वेजेस? हजार रुपए। इसके बाद स्टोर कीपर ना, स्टोर कीपर कितने? पांच सौ। इसके बाद पावर कितने सर? दो सौ रुपए। सारे फैक्ट्री के ही हैं। लाइटिंग, लाइटिंग पांच सौ। रेंट कुछ नहीं बताया, फैक्ट्री का मान के आगे बढ़ो, लिखा हुआ है दो हजार। यानी ये जो ऑफिस का लाइटिंग, एक मिनट, लाइटिंग फैक्ट्री हो गया और ये ऑफिस हो गया, यानी दो है, तो ऑफिस वाला भी साथ का साथ बताना चाहिए ना आपको। मैं लिख लेता हूं लाइटिंग, यहां लिख लिया ना मैंने, ऑफिस का हेडिंग बना लिया है। कितने रुपए ऑफिस का? दो सौ। किधर? ये तो जोड़ के दे रखा है। देखो कहता है भैया सात सौ रुपए का ना हमारा टोटल आया, जिसमें पांच सौ फैक्ट्री के अंदर यूसेज हुआ है और ऑफिस के अंदर दो सौ का यूसेज हुआ है, ऐसे दे रखा है, ठीक है ना। इसके बाद रेंट की बात करते हैं, फैक्ट्री का दो हजार और यहां का रेंट, यहां का रेंट एक हजार, ठीक है। इसको थोड़ा छोटा करें, अकाउंट्स में सबसे बड़ी समस्या यही है।
चलिए क्वेश्चन तो बड़ा बड़ा दिखेगा, चिंता ना करें। इसके बाद क्या है सर? इसके बाद सर रिपेयर है, रिपेयर एंड रिन्यूअल। और रिपेयर किस किस चीज का है सर? कहता है कि फैक्ट्री का भी किया, प्लांट का और मशीनरी का और ऑफिस का भी किया। तो फैक्ट्री वाला तो फैक्ट्री में आ जाएगा, रिपेयर रिपेयर आ जाएगा ना। तो मैं दोनों को जोड़ के लिख रहा हूं, ठीक है, मेरे पास स्पेस की कमी है तो मैं दोनों को जोड़ के लिख रहा हूं। यहाँ पे एक तो ये 500 आने वाला है और एक क्या आएगा, 1000 आएगा, यानी टोटल यहाँ पे कितना आ गए, 1500। ये सवाल समझ में आया? और ऑफिस का इसने अलग से दे रखा था प्रेमिसेस का, तो रिपेयर यहां पे मैं अलग से लिख रहा हूं, कितने, 200 रुपए। समझ में आ रहा है सारा? इसके बाद डेप्रीशिएशन, डेप्रीशिएशन में बोलता है ऑफिस का ये है और प्लांट एंड मशीनरी, तो बट ऑब्वियस है कि फैक्ट्री का ही होगा ये, ठीक है ना। तो डेप्रीशिएशन ले लेते हैं। ऑफिस का क्या डेप्रीशिएशन है, 500। दूसरा नहीं बताया तो फैक्ट्री का अजम्पशन ले लेंगे। अब यहां जगह नहीं बची, 200, चलो करते हैं, आगे चलते हैं। और क्या दे रखा है हमें, कंज्यूमेबल स्टोर। अब कंज्यूमेबल स्टोर कहां का होता है सर, याद है कुछ कराया था? ऐसे ऐसे कुछ आइटम अगर आ जाए जैसे भूल जाते हो आप, तो, तो मैं आपको याद दिला दूं कि ये जो लिखा है ना इसमें सब कुछ डाल दिया मैंने। क्या कंज्यूमेबल स्टोर है यहां पे, दिख रहा है इसमें 7 नंबर पे, हाँ देखिए कंज्यूमेबल स्टोर। तो यहां से भी लिस्ट से भी आप क्या कर सकते हो, चेक कर सकते हो कि अगर आपको दिमाग से ना रहे कि भैया ये कहां जाएगा। तो मैंने मैक्सिमम डालने की कोशिश की है। कंज्यूमेबल स्टोर डाल दे फैक्ट्री में, कितने रुपए, 1000। टोटलिंग में बड़ी दिक्कत होगी यहां पे, मुझे लगता है टोटलिंग में बड़ी दिक्कत हो जाएगी। चलिए इसके बाद क्या है, कंज्यूमेबल स्टोर, मैनेजर का सैलरी। सर मैनेजर कहां पे है ये बताया नहीं है, तो फैक्ट्री में ही मानो मैनेजर हो सकता है और ऑफिस में भी मैनेजर हो सकता है, दोनों जगह हो सकता है। इसके बाद डायरेक्टर का फीस, डायरेक्टर हमेशा कहां होता है सर, ऑफिस में ही बैठता है डायरेक्टर, ठीक है ना। तो मैनेजर का सैलरी कहां लिखें सर, मैनेजर का सैलरी यहीं लिखना है, एडजस्टमेंट मारना पड़ेगा यहाँ, ज्यादा बचा नहीं है। इसके बाद सेलिंग का होगा मेरे हिसाब से, थोड़ा इसे यहाँ ले जाएं और यहाँ लिखते हैं मैनेजर सैलरी, कितने रुपए हैं, 2000। इसके बाद मैनेजर सैलरी के बाद क्या है हमारा, डायरेक्टर फीस। ये ऑफिस में ज्यादातर बैठते हैं तो मैं ऑफिस का मान के यहां लिख देता हूं कितने। और एक चीज बताऊं ना, कॉस्टिंग के अंदर ना अजम्पशन बहुत ज्यादा देना पड़ता है हमें कि सर ये ऐसा हुआ होगा तो यहां पे ये मान रहे हैं। आप देखो मैनेजर बोल नहीं रहा और डायरेक्टर बोल नहीं रहा, हमें क्या पता कहां बैठ रहा है भाई। अगर हमारे सामने हो वो तो हम पूछ ले भाई तू कहां बैठा था बता दे, फिर उसके हिसाब से बना लेंगे। अब नहीं पता तो आपको अजम्पशन और ये नोट डालने पड़ेंगे।
आपको कहता है office printing and stationery, telephone charges, postage telegram, salesman commission, ये तो बात का आ जाएगा। तो ये आएगा प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी, यही आएगा। और क्या है? टेलीफोन भी यही आएगा, पचास रुपए। और क्या है? पोस्ट, पोस्टेज भी आपका ऑफिस का ही है। और छोटा करते हैं, पोस्टेज भी यही आएगा। कितने? सौ रुपए। आप देखते जाइएगा और मैं तो सुनता जा रहा हूं। सौ रुपए। इसके बाद सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन आ गया, तो सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन यहां आ जाएगा हमारा, नहीं यहां थोड़ी आता है। सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन तो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड के बाद आता है, है ना। क्या क्या है सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन में चेक कर लेते हैं। सर सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन में दे रखा है हमें, क्या क्या गिवन है चेक करिए आप। सबसे पहले सेल्समैन का क्या दे रखा है हमारा सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन में? कमीशन, मैं कमीशन लिख रहा हूं, कितने? पांच सौ रुपए। इसके बाद ट्रैवलिंग एक्सपेंस, फिर आपका एडवर्टीजमेंट कितने? पांच सौ। इसके बाद सर वेयर हाउस कहां होता है? हाँ ये एग्जैक्टली ये कहां होता है? फैक्ट्री में होता है। इसके बाद कैरेज, लेकिन ना वेयर हाउस ना यहां भी होता है सेलिंग डिस्ट्रीब्यूशन के टाइम पे। इसके बाद क्या है? कैरेज आउटवर्ड, कैरेज आउटवर्ड तो यहीं आएगा। कितने? बस एक वेयर हाउस रह गया, इसको एडजस्टमेंट मारना है, वेयर हाउस को एडजस्टमेंट करना है ना। हाँ सही कह रहा हूं। प्राइम कॉस्ट चलो भैया ऊपर, यहां पे लिख दिया वेयर हाउस, कितने? दो सौ रुपए। अब मैं अगेन कह दूं वेयर हाउस ना आपका ऑफिस में, मतलब कि सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन का भी हो सकता है। ऐसा होता है ना, जैसे कि मैं एक पॉइंट बना लेता हूं कि भैया यहां से सारा सामान बिकेगा। हमने क्या है, फैक्ट्री से ट्रक का ट्रक सामान लाया तो रोड पे थोड़ी खड़े हो जाएंगे लेके, एक गोडाउन बनाएंगे और गोडाउन में रखा, मैंने बोला यहां से फटाफट सब माल उठा के ले जाओ, लेके जाओ और बेचो इसे, तो वो हो जाएगा कहाँ का, सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन का। और फैक्ट्री में तो होता ही है वेयर हाउस, तो मैं कंसीडर कर रहा हूं फैक्ट्री का है, जैसे कि आपको बताया गया तो मैं फैक्ट्री के हिसाब से कर रहा हूं, ठीक है। अब इसके आंसर मैंने कहा ना ये यहां भी आ सकता है, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब स्टॉक, स्टॉक तो था ही नहीं इस सवाल के अंदर, बड़े आसान सा सवाल बन गया। तो अब पहला क्या आएगा सर, प्राइम कॉस्ट। इसके बाद क्या निकलेगा सर, फैक्ट्री, दो लाइन नहीं आएगा यहां, यहां भी दो लाइन नहीं आएगा इनफैक्ट।
यहां आएगा फैक्ट्री, और फैक्ट्री के बाद ये आएगा प्रोडक्शन। यहां पे कुछ है नहीं, तो हम क्या करेंगे ना, देखो जो चीजें नहीं है उस लाइन को मैं देखो कैसे हटाता जाऊंगा। यहां पे क्या आएगा ये, अब यहां पे कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन और गुड्स ऑफ सोल्ड है ही नहीं, तो हम ये मान के चलेंगे जब ओपनिंग और क्लोजिंग स्टॉक है ही नहीं, इसका मतलब सर ये खत्म हो जाएगा। ये चीजें मैं सिखा रहा हूं, तो इसका मतलब सर जब वो चीजें है ही नहीं तो यहां पे डायरेक्टली क्या आ जाएगा सर, सारा माल बिक गया जब क्लोजिंग स्टॉक है ही नहीं, तो ये आ जाएगा cost of goods sold, directly ये आएगा। समझे बात आप? क्योंकि हम प्रोडक्शन लिख रहे थे तो प्रोडक्शन लिखने का मतलब इतना माल बनाया और कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड का मतलब इतना माल बेचा। अब सीधी सी बात है, बनाया वो सारा ही बेच दिया, तो या तो आप प्रोडक्शन सिर्फ वर्ड इस्तेमाल कर लीजिए या कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड ले जाइए उसको उठा के, आपकी मर्जी है, वो एक स्टेप ऊपर ले जाएंगे आप। इसके बाद हमारा सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन इसके अंदर आ जाएगा। तो बताइए सबसे पहले इसको प्लस करके क्या आ रहा है, पहले वाले का 52, इसको अलग मार्कर से रेड से लिख देते हैं, इसको है 52। अब 52 का साथ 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 जोड़ना है आपने, क्या आ रहा है 11, ये टोटल 11,000 नहीं, आप 52,000 भी जोड़ेंगे ना, हाँ तो ये ऐसे जुड़ेगा। देखो ये जुड़ा ना तो इसको छोड़ना नहीं है, इसको भी लेके चलना है। इसके बाद इसके बाद यहां लिखते हैं 65,000, इसके बाद यहां पे आ जाते हैं, यही आ जाएगा 65,750। अब इसके बाद ये जोड़ लेते हैं 67,100 रुपए, ठीक है। अब सेल प्रॉफिट वगैरह था नहीं तो ये सवाल हमारा यहीं पे हो जाता है खत्म। क्वेश्चन में कहता है calculate the prime cost. Question ने बोला भैया कैलकुलेट करिए, क्या प्राइम कॉस्ट निकालिए। नहीं दिख रहा होगा बच्चों को, मैं थोड़ा नीचे कर दूं। और कहता है फैक्ट्री कॉस्ट निकालिए, निकाल दिया। टोटल प्रोडक्शन कॉस्ट निकाल दिया, कॉस्ट ऑफ सेल्स निकालिए, वो भी हमने सारी चीजों को स्टेप बाय स्टेप निकाल दिया है। अब ना इसका ना आप मान लेते हैं कि इस कुछ खर्चे उठा के मैं यहां पे लिख दूं, तभी तो टोटल यही आएगा। लेकिन यहां पे एग्जामिनर जो चेक करेगा ना आंसर, वो हेडिंग वाइज चेक करेगा कि प्राइम कॉस्ट कितना आया। जैसे जीपी एनपी, अगर आप जीपी एनपी ट्रेडिंग और पीएनएल को अगर बीच में से हटाई दो और नेट प्रॉफिट तो आना ही है। तो सेम यहां पे वो हेडिंग वाइज चेक करेगा, क्या प्राइम कॉस्ट आपका इतना सही है, फिर क्या फैक्ट्री कॉस्ट सही है, क्या इसका कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन या कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड सही आ रहा है, फिर सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन आ रहा है, फिर आपका कॉस्ट ऑफ सेल्स आ रहा है, ये हेडिंग वाइज। लेकिन फिर भी आपके इसके हेडिंग में फर्क आ सकता है, जैसे कि वेयर हाउस, मैंने वेयर हाउस को कहां डाला, फैक्ट्री में। क्या पता एग्जामिनर के आंसर शीट में सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन, तो नोट अगर डाल दिया ना, we will be considered as a factory, it can be also possible के आपका सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन का हो सकता है। एग्जामिनर खुश, पूरे नंबर देगा आपको। सेम ऐसे कुछ ऐसे खर्चे हैं जो कि आपका कॉन्फ्लिक्ट कर रहा होगा, जैसे डायरेक्टर सैलरी दोनों जगह हो सकता है, जैसे कि आपका मैनेजर का सैलरी सर दोनों जगह मैनेजर हो सकता है, तो मुझे जैसे जहाँ सूटेबल लगा वैसे डाला, आप भी उसी के हिसाब से चलेंगे, ठीक है। किसी को डाउट? सर नहीं, क्वेश्चन करें, क्वेश्चन करें, करते करते याद हो जाएगा। हाँ बिल्कुल, सारे जो टेबल है क्वेश्चन करते करते आपको डेफिनेटली याद हो जाएगा, कोई दिक्कत कोई परेशानी यहाँ तक बताइए। तो ये था हमारा एक सवाल, वैसे तो हमें और भी क्वेश्चन करने हैं इसके, लेकिन अभी नहीं। तो आज स्टार्टिंग है तो बस हमने सिंपली क्या करा, कहाँ तक खत्म कर लिया सर, हमने इसको खत्म कर लिया, बेसिक बेसिक चीजें cost sheet के अंदर जो हम कर सकते थे वो सारे पॉइंट को हमने बेसिक बेसिक चीजें को कवर कर लिया है cost sheet के अंदर। किसी को डाउट बताइए, करेक्ट कर लीजिएगा। इसका टोटल 63 नहीं था, इसका टोटल क्या था बच्चों ने बताया कि सर ये टोटल 63 नहीं है, तो मैंने देखा भाई सही बोल रहे हैं। कितना आ रहा है इसका टोटल? 61,200 आ रहा है। तो सर इसका अगर 61,200 है तो इसका भी टोटल चेंज हो जाएगा। कितना बन रहा है इसका टोटल? 63,950। तो सर ये भी चेंज हो जाएगा, ये भी 63,950 ही बनेगा, है ना, 63,950। नाउ ये चेंज होके आ जाएगा हमारा, तो बस एक चीज ये बताना था, 65,300 रुपए। कॉस्ट के अंदर अजम्पशन और प्रैक्टिस बहुत जरूरी है। अजम्पशन मतलब अब इसमें खर्चे में देख लो, कई बार रेंट लिखा है तो एक कई बच्चे तो बोल देंगे भैया रेंट सर ऑफिस फैक्ट्री का भी तो हो सकता है, आप कैसे डाल रहे हो ऑफिस के अंदर, तो उसकी बात सही है। तो हमें कुछ अजम्पशन लेना पड़ता है और उसके लिए स्पेशली नोट डालना पड़ता है। आप किताब भी देखोगे ना, जो भी पढ़ोगे उसके नीचे नोट मेंशन होता है कि हमने इसको ये अज्यूम किया है। तो बेस्ट वे होता है, जिसके भी out of out of marks आए ना, जो पढ़ रहे थे मेरे पास पहले बच्चे, उनसे मैंने एक ही बात पूछा कि भैया ऐसे आपने कैसे लिखा पेपर, कैसे प्रेजेंट किया, तो उनका कहना था कि हर चीज का ना जो हमें लग रहा था ना, हमने हर किसी का नोट दिया। बड़ी सीधी सी बात है। तो ये थोड़ा छोटा सा सवाल है लेकिन है टेक्निकल। ये वाली तो कॉलम बनाते ही नहीं, छोड़ो हटाओ, कभी कभी जरूरत पड़ती है वैसे, लेकिन अभी नहीं बना रहे। अरे हम्म, क्या कहता है? रॉ मटेरियल परचेज है, वर्क ओवरहेड है। वर्क एवर ओवरहेड का मतलब फैक्ट्री ओवरहेड, याद है ना मैंने कहा था फैक्ट्री ओवरहेड के वर्क ओवरहेड, तो यहाँ कैलकुलेट करके दे रखा है। स्टॉक दे रखा है, रॉ मटेरियल ओपनिंग, लेकिन यहाँ पे और फिनिश गुड्स, यहाँ पे देखिएगा ना फिनिश गुड्स जो ओपनिंग है ना ये किलो में है, थोड़ा ध्यान से देखेंगे, यहाँ बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट चर्चा करने वाले। क्विंटल्स बोल लो, केजी बोल लो, यूनिट बोल लो, कुछ भी है, और उसका अमाउंट भी गिवन है सर हमें, ठीक है ना। कहता है work in progress sir, work in progress के अंदर दे रखा है आपको ओपनिंग भी दे रखा है और क्लोजिंग भी दे रखा है, डब्ल्यू आई पी भी, ऑफिस एंड एडमिन एक्सपेंस दे रखा है, सेल्स दे रखा है, एफजी का। तो बड़ी सीधी सी बात है, सबसे पहले प्राइम कॉस्ट बड़ा छोटा सा पॉइंट में आ जाएगा हमारा, मैं पहले लिख लेता हूं प्राइम कॉस्ट। इसके बाद क्या आएगा हमारा ग्रॉस, है ना, क्योंकि इसके डब्ल्यू आई पी भी है। इसके बाद क्या आएगा नेट फैक्ट्री, इसके बाद क्या आएगा कॉस्ट ऑफ, इसके बाद क्या आएगा कॉस्ट ऑफ, इसके बाद क्या आएगा कॉस्ट ऑफ सेल्स, और लास्ट में थोड़ा छोटा कर दिया मैंने, लास्ट में लिख लेंगे हम सेल्स, ठीक है, लाइन भी डाल दिया। ये छह पॉइंट याद और इसके बीच में होने वाले ट्रांजैक्शन याद, तो चैप्टर में कोई जान नहीं है। ये लो, इसको भी कलरफुल कर देते हैं थोड़ा, कौन सा कलर ले, रेड ले लेते हैं। छोटा सवाल है इसलिए थोड़ा सा कर देते हैं ताकि आपको याद रहे। ये बहुत ज़्यादा हो गया, चलो कोई नहीं। सबसे पहले रॉ मटेरियल परचेस यहाँ आ जाएगा, ऊपर क्या लिखेंगे कॉस्ट शीट फॉर्मेट मैंने पहले पूरा डिटेल में दिया हुआ है, ठीक है ना। इसके बाद क्या है वर्क ओवरहेड यहां आ जाएगा।
कितने रुपए का है? बीस हजार। इसके बाद रॉ मटेरियल है ओपनिंग प्लस कितने का है? चार हजार, बस छोड़ देते हैं। इसके बाद कहता है एफजी ओपनिंग, तो सर एफजी की बात करें तो इनके बीच का दूरी है कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन और इसका, तो यहाँ प्लस हो जाता है ओपनिंग स्टॉक और माइनस हो जाता है सर क्लोजिंग स्टॉक। तो ओपनिंग स्टॉक बोलता है सर 800 क्विंटल है और रेट का नहीं बताया इसने, बट ये बता दिया 3200 का है। ठीक है सर, अब क्लोजिंग देखेंगे क्या बनता है हमारा। वर्क इन प्रोग्रेस का ओपनिंग और क्लोजिंग भी है, वो इसके बीच की कहानी है, तो प्लस ओपनिंग और माइनस क्लोजिंग। सर क्या W I P, W I P इसको हटा ही देते हैं, ये बड़ा परेशान कर रहा है मेरे को, हटाओ। ठीक है चलो। इसके बाद कहता है हमारा ओपनिंग का जो है डब्ल्यू आई पी 900 और क्लोजिंग का 3200। इसके बाद कहता है ऑफिस एंड एडमिन एक्सपेंस 1600 रुपए, तो कहां की कहानी है इनके बीच का, office admin, office and admin कितने 1600। सेल्स फिनिश गुड्स 60,000। अब इसको करने से पहले एक कहानी समझ लेते हैं, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जिसको ये वाली बात समझ में आ गई ना, अब वाली जो मैं समझाने वाला हूं, समझो चैप्टर उसके लिए कुछ नहीं बचा फिर चैप्टर के अंदर, ऐसा कुछ नहीं बचा, लास्ट पॉइंट ही बचता ही है। सर इसके अंदर क्या है ऐसी बात, मैं अगर कहूं ना सोल्ड, ब्रैकेट में मैं लिख रहा हूं यूनिट, ध्यान रखिएगा सोल्ड और ब्रैकेट में मैं लिख रहा हूं यूनिट, इसको अलग कलर से भी कर देता हूं आपके लिए स्पेशल, ब्रैकेट में यूनिट, जो भी सोल्ड यूनिट होता है ना हमारा, वो पता है कैसे निकलता है, ओपनिंग स्टॉक का क्या सर यूनिट प्लस प्रोडक्शन का, सर प्रोडक्शन का क्या सर यूनिट, अमाउंट का कोई रोल नहीं है यहां पे, माइनस क्लोजिंग स्टॉक का क्या सर, यानी सारा कमाल यहां पे है सर यूनिट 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 का, सारा कमाल है यूनिट का। अरे अब है क्या कहानी ये, मैं केजी की बात करता हूं। मान लो मैं 50 किलो, मैं 50 किलो चीनी खरीद के लाता हूं, मैं 50 किलो चीनी खरीद रहा हूं, तो that is purchase. अगर मैंने बना बनाया खरीदा तो that is production, यही प्रोडक्शन है, ठीक है। और मेरे पास शुरू में 10 किलो पड़ा था, तो आप मुझे एक जवाब दीजिए, बड़ी सीधी सी बात कहता हूं, मेरे पास टोटल कितना पड़ा हुआ है? यानी टोटल सर 60 किलो आपके पास चीनी है जिसे आप बेचने के लिए अवेलेबल है। यानी शुरू में 10 किलो थे, 50 खरीद लिए, टोटल कितने पड़े हुए हैं हमारे पास? टोटल पड़ा हुआ है हमारे पास 60 किलो। अगर मैं बोलूं मेरे पास ना 25 किलो बचा हुआ है, बचा हुआ है, अगर मैं बोलूं मेरे पास 25 किलो बचा हुआ है, तो अल्टीमेटली आपने सोल्ड कितना किया ये पता चल जाएगा। क्योंकि 60 किलो में अगर आपने 25 बचा लिए तो 35 मैंने खा थोड़ी लिए होंगे, बेच दिए मैंने। तो ये बन गया हमारा एक चेन। अब इसके अंदर आपसे कुछ भी निकलवाया जाए, बड़ी सीधी सी बात है, अगर आपको ओपनिंग स्टॉक पता हो, परचेज पता हो और क्लोजिंग स्टॉक पता हो तो आप सेल्स निकाल सकते हैं। अब सेल्स को ध्यान से नीचे से पढ़िएगा। सेल्स में आपने क्या करा सर, सेल्स के अंदर मैं बीच के पॉइंट्स को हटाने वाला हूं, मैं बीच के पॉइंट्स को हटा रहा हूं, इसे भी हटा देते हैं, यही पड़ा हुआ है सर। ये क्या था हमारा, इसको प्रोडक्शन मान लेते हैं, प्रोडक्शन है ये। ये क्या है सर, ओपनिंग स्टॉक है। ये सर क्या है, क्लोजिंग स्टॉक, बचा हुआ मतलब क्लोजिंग स्टॉक। अब देखिए सेल्स कैसे आया, सेल्स को निकालने के लिए आपने ओपनिंग स्टॉक पहले लिया 10 किलो, है ना, फिर उसमें जोड़ा आपने प्रोडक्शन कितने, और फिर उसमें घटाया आपने कितने, 25, तभी तो जाके बना आपका ये। तो इसी बिहाफ पे हमने क्या बनाया सर, एक छोटा सा एक फॉर्मूला बना लिया है। मैंने बोला कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, मुझे सिंसियरली जवाब दीजिएगा, हजार रुपए। मैंने एक प्रोडक्ट बनाया है, कुछ भी बनाया, एक्स वाई जेड जितने भी प्रोडक्ट बनाए उसका खर्चा मेरा हजार आया है। और मैंने बताया सर मैंने यूनिट जो बनाया ना वो बनाए मैंने 500 यूनिट। मैंने यूनिट कितने बनाए, 500 यूनिट बनाए, और उस पर टोटल बनाने का खर्चा जो आया है ना मेरा कितना आया सर, हजार आया। टोटल कितना खर्चा आया? मैं जानना चाहता हूं मेरा पर यूनिट कॉस्ट क्या है, मेरा पर यूनिट कॉस्ट क्या है। जितने बच्चे लाइव में बचाएंगे वो पर यूनिट कॉस्ट, लाइव वाले बच्चों का भी देख लेते हैं क्या चल रहा है, बताइए पर यूनिट कॉस्ट क्या है।
आदित्य कहते हैं हजार रुपए, दो रुपए, ओ माय गॉड, पचास हजार रुपए, दो रुपए, दो रुपए। साहब पर यूनिट कॉस्ट होगा दो रुपए, क्योंकि आप एक यूनिट का थोड़ी बना रहे हैं, एक यूनिट का नहीं है आपका ये कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, यानी कुछ सामान बनाया जिसका खर्चा आपके ऊपर पड़ा हजार का, और आपने यूनिट तैयार किया। सर ये तैयार यूनिट है, तैयार यूनिट है, आपने यूनिट कितना तैयार किया? पाँच सौ। पाँच सौ के यूनिट को तैयार करने के लिए आपने कितने खर्च दिए, कितने पैसे फूक दिए? हजार। तो आपका एक यूनिट का कीमत कितना पड़ गया सर? दो रुपए। एक यूनिट का कीमत कितना पड़ गया? दो रुपए। यहां तक की कहानी हर बच्चों को समझ में आ गया क्या? यहां तक की कहानी हर बच्चों को समझ में आ गया? बिल्कुल सर, यहां तक की कहानी हमें समझ में आ गया। आगे चलते हैं, कुछ बच्चे आगे का आंसर दे रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, फिर भी हम देखते हैं जो बच्चे हैं। मान लो <laughs> मैंने प्रोडक्शन किया, मैंने प्रोडक्शन किया सर, प्रोडक्शन किया मैंने, और मेरा खर्चा जो आया वो आया पचास हजार। जो मेरा खर्चा आया ना, that is हमारा पचास हजार। समझो पहले बात को। अब खर्चा इतना आने के बाद जो मैं यूनिट बना पाया, यूनिट प्रोड्यूस कर पाया, यूनिट प्रोड्यूस कर पाया, वो मैं कर पाया सर हजार यूनिट। यानी मेरे पचास हजार रुपए पॉकेट से लग गए, जिसमें से मैं माल हजार यूनिट तैयार कर पाया, और जिसमें से मैं सोल्ड कर पाया, जिसमें से मैं सोल्ड कर पाया, यानी मैं बेच पाया मार्केट में आठ सौ यूनिट। बड़ा सीधा सा सवाल है कि मैंने प्रोडक्शन किया जिसमें मेरा खर्चा मेरे पॉकेट से कितना लग गया? पचास हजार। और कितने यूनिट बना पाया मैं? एक हजार यूनिट बना पाया। और एक हजार बनाया उसमें से मैं कितने बेच पाया? तो मेरा सवाल नंबर वन, क्या मेरे पास कोई क्लोजिंग स्टॉक है सर? क्या मेरे पास कोई क्लोजिंग स्टॉक है? बताइए। लाइव वाले बच्चे कमेंट में जवाब देंगे, क्या मेरे पास क्लोजिंग स्टॉक है या नहीं है? यस सर है। तो है तो कितना है? दो सौ। ये हमने फाइंड कर लिया। पहले यहां तक समस्या सब समझ में आ रहा है। अब मेरा सवाल है कि बताइए मेरा पर यूनिट कॉस्ट क्या है? पर यूनिट कॉस्ट क्या है, कौन बताएगा? पर यूनिट कॉस्ट क्या है, कौन बताएगा? लाइव वाले बच्चे फटाफट बताएं, आप बहुत सुस्त चल रहे हैं अभी।
पर यूनिट कॉस्ट, तो जवाब आ गया सर पचास रुपए। पर यूनिट कॉस्ट क्या जवाब आया सर? पचास। सर कैसे निकाल रहे हो आप? मैंने कहा भैया सिंपल सी बात है, पचास हजार का खर्चा आया है और हजार यूनिट बनाया है, तो इसका मतलब कितने आ गए? पचास रुपए पर यूनिट कॉस्ट है, ठीक है। अब मैंने कहा पर यूनिट कॉस्ट पचास रुपए, तो पचास रुपए के हिसाब से जो मैंने बनाया था वो कितने यूनिट बनाया था? एक हजार। कितने इसमें से बिक गए? आठ सौ। तो जो ये दो सौ यूनिट बचे हैं वो किसमें से बचे होंगे? इसी में से बचे होंगे। अगर मैं पूछ लूँ क्लोजिंग, क्लोजिंग स्टॉक जो है उसका वैल्यू बता दीजिए आप, क्लोजिंग स्टॉक का वैल्यू बता दीजिए, तो आप बोलेंगे सर दो सौ बचे हैं और पचास रुपए का एक तो वही तो था, तो जवाब आएगा आपका सर दस हजार। किसको समझ में नहीं आया ये बात? पहले देखिए ये बात समझ में आ गया सभी को? समझ में आ गया? बच्चों ने जवाब दे दिया, वेरी वेरी गुड। दस हजार रुपए का जवाब आ चुका है। कुछ बच्चे हजार शायद टाइपिंग एरर हो सकता है, और अगर जानबूझ पता नहीं था हजार लिखा है तो भाई पूछ लेना कि हजार क्यों आया, वो दस हजार आएगा। यानी सर बड़ी सीधी सी बात है, अगर आप मुझे पर यूनिट कॉस्ट बता दो, यानी आप बोलना चाहते हो मुझे, मैं आपकी बातें सुन सकता हूं कि अगर आप मुझे पर यूनिट, पर यूनिट कॉस्ट बता दो, बता दो तो मैं आपको क्लोजिंग स्टॉक का वैल्यू बता सकता हूं मैं। यानी आपको दो चीजें चाहिए क्लोजिंग स्टॉक को वैल्यू बताने के लिए। एक सर आप मुझे बता दीजिए कि क्लोजिंग स्टॉक का यूनिट कितने हैं, और एक आप बता दीजिए कि पर यूनिट कॉस्ट कितना है। बाकी काम तो हम कर देंगे कि क्लोजिंग स्टॉक का वैल्यू कितना आएगा, वो हम इजीली कर सकते हैं सर। फिर बाकी का काम तो हम इजीली कर सकते हैं। अब देखिए एक और सवाल पूछा जाएगा आपसे, ऐसी बात नहीं बनेगी। ये फॉर्मूला देख रहे हो ना, याद है ना ये फॉर्मूला क्या था? एक और सवाल पूछें, यहीं पे छोटा छोटा लिख के पूछते हैं। मैंने आपको दिया ओपनिंग स्टॉक, ओपनिंग स्टॉक का यूनिट हजार, और फिर मैंने दिया क्लोजिंग स्टॉक का यूनिट बारह सौ, और मैंने यहां दिया हमने सेल्स किया है यूनिट, यूनिट बारह हजार या दस हजार आठ सौ, बारह हजार कर दिया। I want to know कि हमने माल कितना तैयार किया, हमारा प्रोडक्शन कितना है।
प्रोडक्शन कितना है? क्वेश्चन मार्क। आपके सामने ये फॉर्मूला लिखा है, इस फॉर्मूले को नजरअंदाज बिल्कुल भी ना करें, इस फॉर्मूले से ही ये सॉल्व होने वाला है। तो बताइए प्रोडक्शन कितना होगा? प्रोडक्शन कितना होगा? एक बच्चे का जवाब आ गया सर ग्यारह हजार आठ सौ, बारह हजार दो सौ, बारह दो सौ, बारह दो सौ, बारह दो सौ की लाइन लग गई है। तो सर सही जवाब मुझे भी नहीं पता, चेक कर लेते हैं, इसी को कंटिन्यू करते हैं। सेल्स की जगह पे सर सेल्स का यूनिट रख दो बारह हजार is equal to opening के जगह पे ओपनिंग का रख दो हजार, प्रोडक्शन के जगह पे एक्स रख लेते हैं और माइनस क्लोजिंग के जगह पे क्लोजिंग बारह सौ। तो सर ये वाला और ये वाला हो गया माइनस प्लस करके दो सौ, और दो सौ हुआ माइनस का, और इसको इधर उठा के लाएँगे तो क्या हो जाएगा बारह हजार। तो जो जिन बच्चों का बारह हजार दो सौ आया उनका जवाब एकदम करेक्ट था, एकदम करेक्ट था उनका जवाब। ठीक है, एक और सवाल पूछ ले आपसे, एक और सवाल पूछ लेते हैं। सर ओपनिंग स्टॉक चार हजार, क्लोजिंग स्टॉक छह हजार, सेल्स सेल्स तीस हजार, production production cost production cost तीन लाख बीस हजार। कॉस्ट यूनिट नहीं बोला मैंने, प्रोडक्शन मैंने कॉस्ट बोला है, मैं दे रहा हूं आपको तीन बीस। आपको क्या क्या निकालना है ध्यान से सुनिएगा, मैं बड़े सारे सवाल पूछने वाला हूं। नंबर वन, आप मुझे बताइए production, production unit number one. Number दूसरा सवाल, क्लोजिंग स्टॉक वैल्यू, कि क्लोजिंग स्टॉक का कितना वैल्यू होगा, क्लोजिंग स्टॉक का वैल्यू कितना होगा, जल्दी बताइए। प्रोडक्शन यूनिट कितना है और क्लोजिंग स्टॉक का वैल्यू कितना होगा। बत्तीस हजार, बत्तीस हजार, सूरज का भी जवाब आ गया, सहदाब का भी जवाब आ गया, पहले का चाहत ने जवाब दे दिया बत्तीस हजार, और एक रुपए पर यूनिट जवाब आया है मेरे पास।
बत्तीस हजार, सभी का बत्तीस। पहले सवाल का जवाब मिल गया सर, पहले सवाल का जवाब आप सभी ने दिया है और बहुत अच्छे तरीके से आपने बताया बत्तीस हजार कैसे आया। एक बार मैं इसको डिस आ, मतलब डिटेल बता भी दूं। आपने कहा सर हमारा सेल्स दे रखा है तीस हजार is equal to opening stock कितने हैं चार हजार, सर प्रोडक्शन नहीं पता तो एक्स और माइनस कर दिया क्लोजिंग that is six thousand. तो कुछ ऐसे ही आपने मुझे एक्स की वैल्यू निकाल के बता दी, क्या बत्तीस हजार। क्लोजिंग स्टॉक की वैल्यू कौन बताएगा? क्लोजिंग स्टॉक का वैल्यू, क्लोजिंग स्टॉक का वैल्यू। चलिए एक और सवाल ऐड कर लेते हैं इसमें। नंबर तीन, per unit cost, per unit cost, per unit cost क्या आएगा? क्योंकि जब तक पर यूनिट कॉस्ट नहीं निकालोगे क्लोजिंग स्टॉक नहीं बता सकते। बच्चों ने बता दिया सर क्लोजिंग स्टॉक ही बता दिया। पर यूनिट कॉस्ट कितना आ रहा है? दस रुपए का। पर यूनिट कॉस्ट दस रुपए का है और क्लोजिंग स्टॉक छह का है, तो वेरी वेरी सिंपल, काफी बच्चों ने जवाब दे दिया साठ हजार। इसका मतलब सर हमें अब आप क्लोजिंग स्टॉक की वैल्यू मत दो, बस हमें बता दो प्रोडक्शन की यूनिट कितनी है और हमें बता दो प्रोडक्शन की कॉस्ट कितनी है, क्लोजिंग स्टॉक की आप फाइंड करके निकाल सकते हो। सीधी सी बात है। पिछले सवाल में आ जाइए, पिछले सवाल में आ जाते हैं अब हम। सर पिछले सवाल की कहानी देखिए, पिछले सवाल की कहानी देखिए सर क्या कहता है, हम आपको ओपनिंग स्टॉक बता रहे हैं, हम आपको ओपनिंग स्टॉक बता रहे हैं और साथ के साथ कहता है एडवर्टीजमेंट का जो भी एक्सपेंसेस वगैरह हुआ है वो 40 पैसे पर यूनिट सोल्ड हुआ है और during the month 12,800 quintal community were produce. यानी सर क्वेश्चन ने आपको प्रोड्यूस दे दिया, कितने दे दिए? 12,800 दे दिया। क्वेश्चन ने सेल्स बता दिया in the terms of amount, question ने सेल्स बता दिया इन टर्म्स ऑफ अमाउंट। यहां पे हेयर आपको सेल्स कितने यूनिट किया है क्या बताया सवाल ने? सेल्स कितने यूनिट किया है नहीं बताया। तो बड़ी सीधी सी बात है सर, ओपनिंग स्टॉक कितना था? ओपनिंग स्टॉक कितना था सर? 800 यूनिट। प्रोडक्शन कितना किया? 12,000। टोटल कितने हो गए? 13,600। अगर कोई क्लोजिंग स्टॉक, आप देखो आपको सेल्स का यूनिट अगर मैं बता दूं, लेट्स फॉर एग्जांपल मैं सेल्स का यूनिट बता देता हूं कि मैंने सेल्स यूनिट किया है, सपोज करो मैं बोलता हूं 13,000। अगर मैं बता दूं सेल्स का यूनिट 13,000 है तो झट से आप क्लोजिंग स्टॉक बता सकते हो। ठीक है, बता सकते हो या नहीं बता सकते? बता सकते हो। अगर मैं सेल्स का यूनिट ना दूं तो भैया क्लोजिंग स्टॉक बताना इंपॉसिबल है।
तो अब यहाँ पे क्या माने हम? ऐसे सिचुएशन में मानेंगे कि जितने बने उतने बिक गए, यानी सेल्स पता है कितने यूनिट है, एग्जामिनर ने चालाकी से बताया नहीं, तो सेल्स पता है कितने यूनिट होंगे, 13,600। तो क्या मुझे यहाँ पे क्लोजिंग स्टॉक कुछ मिलने वाला है या नहीं है? नहीं मिलेगा, ये होने वाला है जीरो। आने वाले सवाल में आपको क्लोजिंग स्टॉक के तरीके जो सीखा है ना कॉन्सेप्ट वो आएगा अभी, अभी अप्लाई करके देखेंगे हम। तो पहले ये बताइए ये समझ में आया कि नहीं आया, यहाँ क्लोजिंग स्टॉक जीरो होगा? पहले इस बात का जवाब दो, क्लोजिंग स्टॉक क्या रहने वाला है हमारा? जीरो रहने वाला है। हर किसी को क्लियर है कि सर यहाँ पे क्लोजिंग स्टॉक जीरो होगा, और इसके लिए आप स्पेशली क्या दोगे, नोट दोगे, we assume that there all stock, यानी अमाउंट डाल दोगे जितना बारह तेरह हजार छह सौ ऑल यूनिट या all quintal of stock will be sold. ठीक है सर, अब बोलता है कि सर 40 पैसे का खर्चा आएगा एक क्विंटल बेचने में। तो सर बड़ी सीधी सी बात है, एक क्विंटल बेचने में सेलिंग एक्सपेंस आ रहा है आपका 40 पैसे का, तो अब तो कहानी आसान हो गई ना, आपने कितने यूनिट बेचा ये पता चल गया, कितने यूनिट बेचे, अब मल्टीप्लाई कर दीजिए, 5440 आ गया। कहानी अब पूरा हमारा फिल हो चुका है, कोई दिक्कत? अब फटाफट से कुछ नहीं करना सर, बस 28,000 टोटलिंग के लिए मैं अलग कलर ले लेता हूं और उससे हो जाएगा 28 और ये हो जाएगा हमारा 48,000। एक बार इसको माइनस करिएगा, 32 में से 900 गए तो कितने बचे, 960 है, हाँ 22 40, इसको माइनस कर दीजिए 48,000 में से 45 760, इसको प्लस करेंगे 1600, 47 360, ये भी प्लस हो जाएगा 50,560, इसको भी प्लस करेंगे 56,000, और आपको निकल गया बीच में कहानी 4,000 का। तो ये सवाल भी हमने डन कर लिया। इस सवाल में क्या सीखने को मिला सर? इस सवाल में सीखने को मिला कई बार आपको सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन का पॉइंट में दे सकता है खर्चा, तो लेकिन आपको सेलिंग एंड सेल्स आपने कितने यूनिट करा पता नहीं चलेगा, तो एक अजम्पशन लेके हम करेंगे। ठीक है सर, क्लियर है ये पॉइंट। और सवाल देखें, चलिए और सवाल देखते हैं, कौन सा देखना है हमें ये भी चेक कर लेते हैं। ये भी सवाल देखेंगे। क्वेश्चन में मजे की बात है, प्राइम कॉस्ट दे दिया जो निकालते हैं, ठीक है, कहानी यहां थोड़ा सा अलग। तो चलिए एक और सवाल देखेंगे।
चलिए सर, अब एक बात जीवन में याद रखिएगा कि जब भी कैलकुलेशन से हम नीचे से ऊपर जाएँगे ना, तो जो चीजें हम प्लस किया करते थे वो माइनस हो जाता है, और जो चीजें माइनस किया करते थे वो क्या हो जाता है, प्लस हो जाता है। कहानी उल्टी हो जाती है, सिंपल सी बात है। और इसमें कोई ट्रिक और कोई लॉजिक नहीं है, बहुत सीधी सी बात ही है ये तो। आप सबसे पहले प्राइम कॉस्ट दे रखा है तो प्राइम कॉस्ट की एक लाइन डाल लीजिए सर। ये लीजिए, प्राइम कॉस्ट दे दिया सवाल ने, प्राइम कॉस्ट दे दिया सवाल ने। सर कितने है प्राइम कॉस्ट? सर एक लाख रुपए, एक लाख का प्राइम कॉस्ट है सर, ये लीजिए। इसके बाद सर डायरेक्ट वेजेस देता है, लिख देते हैं ना यहीं पे डायरेक्ट वेजेस। सबसे पहले रॉ मटेरियल, रॉ मटेरियल भी है क्या, एक्सपेंस ऑन परचेज दे रखा है तो परचेज लिखिए, परचेज ले रखा है, कितना है हमारा, अच्छा वो एक्सपेंस है, चलिए एक्सपेंस यहां लिख लेते हैं, ऑन परचेज कितने का है, पांच हजार है, पांच हजार है, इसको सही से लिख देते हैं, पांच हजार। इसके बाद क्या दे रखा है हमें, नहीं मैं ओपनिंग से चल रहा था ना, opening stock plus opening stock minus closing stock दस हजार और पंद्रह हजार, तो ये आता है हमारा, और वो भी माइनस का। चलिए सर एक्सपेंस भी ले लिया, डायरेक्ट वेजेस यहीं आ जाएगा, डायरेक्ट वेजेस, डायरेक्ट वेजेस कितना है, पचास हजार। सवाल कहता है compute the raw material purchase, इसका मतलब देखो यहां पे कि सिर्फ और सिर्फ यही मिसिंग है, इस पूरे कहानी में यही मिसिंग, मिसिंग है, तो नीचे से ऊपर चले जाते हैं। तो अगर हम इससे ऊपर जाएँगे तो जो प्लस कर, जो प्लस का सिंबल है माइनस होगा, क्योंकि हम नीचे प्लस करते हुए उतरे थे। तो सबसे पहले ये माइनस हो जाएगा पिचानवे, और ये माइनस हो जाएगा पैंतालीस, और ये प्लस हो जाएगा, तो जवाब हमें मिल गया। कितने रुपए आ गए हमारे, पचास हजार रुपए आगे। बच्चों ने जवाब दे भी दिया था ऑलमोस्ट, सर आंसर आया है पचास हजार रुपए, बिल्कुल करेक्ट। समझ में आ रहा है? चलिए और भी एक सवाल आपके लिए, ठीक है। मशीन आवर रेट है, प्रोडक्शन है, और ये भी कुछ कुछ आसान आसान सा सवाल है, करते हैं आपके लिए। हाँ जितने भी सवाल होंगे ना छोटे छोटे थोड़े से, देखो मेरा काम है कि आपको सारा करा देना, सारे टाइप के क्वेश्चन करा देना, बाकी आप जितने मर्जी क्वेश्चन करो उसमें रुकना नहीं चाहिए, ऐसा लगे कि इस टाइप का क्वेश्चन हमने किया हुआ है। इसलिए मैंने बड़े छांट छांट के सारे क्वेश्चन जो थे ना, और ऐसा नहीं कि मैं किताब के सारे क्वेश्चन करा रहा हूं आपको, मैं प्रैक्टिकल हो चाहे आपके बुक के एग्जाम्पल हो, उसमें से जो मेन मेन सवाल थे वो निकाल के मैं करवा रहा हूं आपको, और जो सिमिलर टाइप के क्वेश्चन थे वो करवाने की जरूरत है नहीं, वो तो टाइम सिर्फ वो आप किताब में से खुद करेंगे, ठीक है ना। तो sir prepare cost sheet from the following, ठीक है सर, यहां तो बोल ही दिया cost sheet, तो सबसे पहले क्या लिख लेते हैं हम, प्राइम कॉस्ट सबसे पहले लिख लेते हैं, प्राइम कॉस्ट। इसके बाद क्या आता है, डब्ल्यू आई पी है क्या, नहीं है, तो फैक्ट्री कॉस्ट, फैक्ट्री कॉस्ट। इसके बाद क्या आएगा, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन। अच्छा फिनिश गुड्स है ही नहीं, तो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड, क्योंकि फिनिश गुड्स भी इसमें। इसके बाद क्या आएगा सर, कॉस्ट ऑफ सेल्स, और लास्ट फाइनल सेल्स। तो आपको एक आइडिया हो गया होगा कि हम किस तरीके से एक स्टेप को अगर आगे नहीं दे रखा हो, क्वेश्चन पढ़ने के बाद पता चल जाएगा, तो किस तरीके से आपको स्किप करना है, ये भी एक आपको आना चाहिए। इसके सर नंबर तो नहीं कटेंगे, कोई नंबर नहीं कटेंगे, जब है ही नहीं तो क्या करेंगे। बच्चे थोड़े से जब ज्यादा पढ़ने लग जाते हैं तो बहमी किस्म के हो जाते हैं, क्योंकि उनको डर लगता है ये करेंगे तो ये नहीं कटेगा, ऐसे लिखेंगे तो ऐसे नहीं कटेगा। ऐसा कुछ नहीं है जी, भाई सवाल सही होना चाहिए बस। रॉ मटेरियल कितने का खरीदा सर रॉ मटेरियल, पंद्रह हजार। डायरेक्ट लेबर कितने का, नौ हजार। मशीन आवर और मशीन आवर रेट फैक्ट्री में चलेगा, कहता है भैया हमारा फैक्ट्री ओवरहेड लिख लूं यहां, कहता है मशीन जो चलेगा ना वो नौ सौ घंटे चलेंगे, मैंने ओके। बोलता है दिहाड़ी लगेगी एक घंटे के पांच रुपए, मैंने कोई बात नहीं, आपको मिलेंगे कितने, समझे ये बात। प्रोडक्शन कहता है सत्रह एक सौ यूनिट करेंगे, ठीक है सर, सत्रह हजार एक सौ यूनिट। आगे कहता है सेल्स हमने सोलह हजार यूनिट किया, गड़बड़ हो गई।
कितने यूनिट बेचे? तो यहाँ पे क्या बचा? कितने? 1100। और हमने इसको क्या डाल दिया सीधा? Good sold. Cost of good sold से पहले हमारे पास क्या आएगा? कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन आएगा। समझ में आ रहा है आपको? तो मैं लिख लेता हूँ फैक्ट्री के बाद कॉस्ट ऑफ गुड सोल्ड के बाद, क्योंकि क्लोजिंग स्टॉक ही आएगा। एडमिन है क्या? Selling and price, selling and overhead, office overhead है बिल्कुल। तो मैं यहाँ लिख लेता हूँ। चलो कैसे एडजस्ट करें, कोई बात नहीं, एडजस्ट कर लेंगे। इसको उठा के ले गए ऊपर, यानी सर यहाँ पे फैक्ट्री के बाद क्या आता है हमारा? कॉस्ट ऑफ, यानी लास्ट कॉन्सेप्ट करने के बाद कम से कम इतना तो हमें समझ आया कि भैया क्लोजिंग स्टॉक भी निकाल सकते हैं हम, ठीक है। सर यहाँ कहता है सर कि सेलिंग एंड ओवरहेड कितना है हमारा, कहता है ट्वेंटी परसेंट सेलिंग ओवरहेड है, twenty percent of work cost. Work cost का मतलब सर फैक्ट्री कॉस्ट का एक और नया नाम है, फैक्ट्री कॉस्ट का ही एक और नया नाम है। क्या नाम है फैक्ट्री कॉस्ट का? एक वर्क कॉस्ट, याद रखना है। कहता है जितना भी आएगा उसका ट्वेंटी परसेंट ये होगा। तो सर पहले ये निकाल लेना, चौबीस, चौबीस और पैंतालीस हजार गलती से कर दिया है, ये है सर पैंतालीस सौ, तो चौबीस इसमें जोड़ दोगे तो अट्ठाईस। कहता है कि ऑफिस का जो खर्चा है, कहता है जो ऑफिस का जो खर्चा है, ओवरहेड जो है वो इसका बीस परसेंट है, तो कितना होगा बीस परसेंट? सत्रह, सत्तावन सौ, सत्तावन सौ। कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन आ जाएगा कितने? चौंतीस हजार दो सौ। आपको पता है सर क्लोजिंग स्टॉक कितने हैं, आपको पता है कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन क्या है, है ना, चौंतीस हजार। आपको पता है प्रोडक्शन यूनिट कितने हैं, कितने हैं प्रोडक्शन यूनिट? सत्रह हजार एक सौ। क्वेश्चन खुद चिल्ला चिल्ला के कह रहा है ये सत्रह एक सौ। अब आपको देखो पिछले वाले सवाल जो हमने अभी प्रैक्टिस में किया था, क्या यहाँ पे क्लोजिंग स्टॉक का आप यूनिट तो निकालने में कामयाब हो गए सर? क्लोजिंग स्टॉक का जो यूनिट होगा वो यूनिट तो होगा कितना सर? ग्यारह सौ। लेकिन ये कितने से मल्टीप्लाई करें कैसे पता चलेगा? पहले हमें सीपीयू निकालना पड़ेगा, यानी cost per unit. Cost per unit कैसे निकलेगा? चौंतीस दो सौ और डिवाइडेड बाय सत्रह एक सौ, that is two rupees. तो यहाँ टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा बाईस सौ। वो भी किसमें सर? नेगेटिव में, क्योंकि ये क्या है? क्लोजिंग है। तो माइनस करेंगे जैसे ही बाईस सौ तो आ जाएगा बत्तीस हजार। अब आगे देखते हैं, सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन एक्सपेंस कहता है पचास पैसे, तो सर सेलिंग कोई बात नहीं सर, पचास पैसे कितने यूनिट बेचे हैं, सवाल खुद ही चिल्ला के कह रहा है सोलह हजार, तो कितने हो गए आठ हजार, कितने हो गए ये चालीस हजार। कहता है लो भाई मैंने बेच दिया चार रुपए पर यूनिट के हिसाब से, अच्छा ये भी हमसे निकलवाओगे, तो यानी सोलह हजार गुणा में चार, तो कितने का बेचा अड़सठ हजार, तो बीच का डिफरेंस क्या आएगा प्रॉफिट, कितने का आ गया प्रॉफिट अट्ठ, हाँ तो चौसठ ही तो, अच्छा सिक्सटी फोर होगा, मैंने अड़सठ लिख दिया, सिक्सटी फोर, तो ये लीजिए। तो एक इस प्रकार का सवाल हो सकता है। तो देखो जिसको अगर वो वाला कॉन्सेप्ट नहीं क्लियर ना, कौन से वाला सर, आ, वो वाला closing stock opening stock per unit, ये कर ही नहीं सकता वो सवाल, वो परेशान रहेगा कैसे कर दिया इतना सारा बड़ा कुछ, बहुत कुछ निकाल लिया इसने तो। तो यहाँ पे ये कमाल था। बच्चों का जवाब आया चौबीस हजार, तो मैंने अट्ठाईस लिख दिया था, तो जवाब सही है चौबीस हजार, ये भी बदलेगा है ना, तो चौबीस हजार ठीक है। इसमें ये भी मजेदार क्वेश्चन। तो अब देखो क्या चीजें सीखा हमने इस, इस वाले सवाल में, क्या सीखा हमने कि कई बार आपको किसी हेड का एक्सपेंस, चाहे आपका सेलिंग हो एडमिन हो, वो पिछले वाले हेड पे डिपेंड कर सकता है, जैसे कि यहाँ पे था। और दूसरा क्लोजिंग स्टॉक चाहे प्रोडक्शन कुछ भी निकालने को आ सकता है। मजा तब आ जाता जब यहाँ पे क्वेश्चन में ना आप प्रोडक्शन भी नहीं देता, उसके जगह पे सेलिंग का यूनिट दे देता, तो हमें क्या निकालना पड़ता फिर प्रोडक्शन यूनिट तो दे ही रखा था। अब मैं मान लो मैं कह दूं कि मैं प्रोडक्शन का यूनिट नहीं देता हूं, तब भी मैं निकाल सकता हूं सर, बस मुझे क्या दे दो आप क्लोजिंग का यूनिट दे दो, तब भी मेरा निकाला जा सकता है। चलिए किसी को कोई डाउट? अगला सवाल कौन सा है देखते हैं अगली क्लास में, बाकी मैं इसका आंसर करूंगा। एक ये सवाल है आपके होमवर्क के लिए, इसके अंदर भी ध्यान से करिएगा। Twenty percent of work cost लिखा हुआ है, मेरे ख्याल सेम सवाल रिपीट हो गया ये तो, हाँ है ना, तो ये तो नहीं है भाई, ये तो नहीं है जी, सेम सवाल रिपीट हो गया, वही हो गया रिपीट, ध्यान नहीं दिया मैंने। ये सवाल क्या कहता है आठ। चलिए एक ये सवाल होमवर्क में रहेगा, आप नोट कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर एट है, होमवर्क में मैं देने जा रहा हूं। क्वेश्चन नंबर नाइन भी होमवर्क रहेगा। इसके अंदर देखिएगा मजे की बात है, यहाँ पे कुछ है दिक्कत, 160% ऑफ फैक्ट्री यानी 100 से भी ऊपर चला गया ये तो। और क्वेश्चन नंबर दस भी आपका होमवर्क में रहने वाला है। और, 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 और ग्यारह भी होमवर्क में है। ग्यारह तो अभी कर लिया था शायद, कर लिया था, अमाउंट चेंज कर दिया ना, तो ये तो होमवर्क में हो ही गया ना। बारह ये मैं करा दूंगा, तेरह ये भी मैं करा दूंगा अगली क्लास में, चौदह ये होमवर्क में है, ये तो सिर्फ भरना है आपको, फिल करना है, नहीं हुआ तो मैं कराऊंगा, मैं बाकी लिख रहा हूं, ये शीट कल आपको मिल जाएगी सभी को। पंद्रह और ये लास्ट क्वेश्चन है, और लास्ट क्वेश्चन का मतलब मुश्किल थोड़ी होता है, ये भी होमवर्क में है। यानी अगली क्लास में चैप्टर खत्म, अगली क्लास में ये वाला चैप्टर आपका हो जाएगा खत्म। महेश्वरी मित्तल विच एडिशन, इसमें एडिशन नहीं है, बस ले लीजिए जो भी पिछले साल का भी चल जाएगा और इस this year का भी चल जाएगा, क्योंकि इसमें कोई बदलाव आया नहीं आपके सिलेबस में। लेकिन हाँ, तीन चार साल पहले का लीजिएगा तो प्रॉब्लम आ जाएगा। यानी अगली क्लास में सर हम ये चैप्टर को क्या करने वाले, खत्म, और जिसके जो भी डाउट है सारे डाउट बोर्ड पे मैं एक एक करके सॉल्व करने वाला हूं इसके। अब डाउट ले लेते हैं बच्चों के। कई बार ना एक ऐसा सवाल आ जाता है एग्जाम में जो कि आप देख के बड़ा हैरान हो जाओगे। प्राइम कॉस्ट के क्या क्या नाम थे, ये कहता है चार नंबर में आया हुआ सवाल है, ऐसा नहीं कि मैंने ये लिखा है, चार नंबर में ये आया हुआ सवाल है। कई बार पूछ लेता है कि इन यूनिट्स को, इन यूनिट्स को कैसे मेजर किया जाएगा, आप ये बता दीजिए। मेजर करने की बात करते हैं वो सर, मेजर करने की बात करते हैं, जैसे कि आप तेल को कैसे करोगे, तो तेल को आप किलो में थोड़ी ना कर सकते हो, चीनी को आप लीटर में नाप सकते हो क्या? नहीं। तो ऐसे कुछ एक पॉइंट्स होते हैं, उसको किस मेजरमेंट में किया जाता है वो बताना होता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल आपका क्या क्या है, और इस ये एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, ऐसा नहीं कि नहीं आया, दो नंबर तीन नंबर में कहता है कॉस्ट यूनिट, जैसे ब्रिक्स, ब्रिक्स को कैसे नापोगे, पर थाउजेंड ब्रिक्स के अंदर नापा जाएगा आपका। यानी जब भी कभी आप ब्रिक्स ईंटें लेने के लिए जाओगे तो आप ऐसे नहीं बोल सकते कि इसको अगर बोलोगे तो वो कैसे चलता है, थाउजेंड के काउंटिंग में चलता है आपका, ठीक है ना, रेट होगा थाउजेंड के काउंटिंग में। सर आपका कैलोरीज पर टन, पर टन ऑफ कोल रेज, कोयला है ना, ये थोड़ा सा एरर होगा यहाँ पे, ये कोल का होगा, कोक होगा या कोल होगा, इसको अभी रहने देते हैं। टेक्सटाइल को कैसे नापते हैं, पर यार्ड्स और पर आपका बेल होता है ऑफ क्लॉथ, आपका बेल का मतलब थान कह लो, है ना, कपड़े को कैसे बोलते हैं, थान कपड़े का, उसमें नापा जाता है, या यार्ड्स गज में नापा जाता है, चार गज, पांच गज, छह गज। नॉर्मली मीटर भी नापा जाता है, लेकिन मीटर काउंटिंग में नहीं होता। रियल लाइफ में हम बोलते हैं ना ढाई मीटर, सवा मीटर, बट एक्चुअल मेजरमेंट ये लिख के आना है। इलेक्ट्रिसिटी को कैसे नापा जाता है सर, पर यूनिट में नापा जाएगा या फिर आपका इलेक्ट्रिसिटी जो भी पर यूनिट, क्योंकि उसी के हिसाब से देते हो कितने यूनिट बिजली का बिल आया उस पर पेमेंट करेंगे। ट्रांसपोर्टेशन कंपनीज कैसे नापते हैं, पैसेंजर किलोमीटर नापेंगे या टन किलोमीटर, दो होते हैं उनके पास नापने का मेजरमेंट का तरीका, या तो बोलते हैं भैया पैसेंजर किलोमीटर या टन, बाकी आगे ये चैप्टर भी करेंगे।
स्टील मिल्स कैसे नापते हैं? पर टन के हिसाब से नापते हैं या थाउजेंड आपका स्क्रू होता है, उनका शीट होता है स्टील वालों का ना, बड़े बड़े शीट होते हैं, तो उसमें नापा जाता है आपका। इसके बाद बात करते हैं गैस का, गैस को कैसे नापते हैं? क्यूबिक में नापा जाता है, क्यूबिक में। कार को कैसे होता है हमारा यूनिट मैन्युफैक्चरिंग में। ऐसे निकल है हमारा पर स्क्वायर मीटर। इसके साथ साथ कुछ एक पॉइंट और है जिसके लिए मैं अलग से डाल दूंगा, जैसे कि ऑयल को किसमें नापा जाता है, ऑयल को तो ऑयल मैंने लिखा नहीं, देखते हैं कहीं आगे तो नहीं लिखा है, नहीं ऑयल नहीं लिखा, तो ऑयल को नापा जाता है बैरल में, बैरल, बैरल होता है आपका कि आपका इतने बैरल लीटर, और एक बैरल लीटर में सौ, सौ लीटर होता है आई थिंक से, उसमें नापा जाता है। पेशेंट्स को कैसे नापोगे, पेशेंट्स को कैसे मेजर करोगे? बेड शीट में, क्योंकि पेशेंट्स क्या होता है बेड शीट। होटल को कैसे नापोगे? होटल रूम में, ठीक है ना। तो ये कुछ मेजरमेंट के तरीके हैं जो कि आपको सीधा सीधा सवाल पूछेगा वो। इस ये चैप्टर खत्म हो गया, अगली क्लास के अंदर मटेरियल शुरू होना है, और अगली क्लास थोड़ा सा टाइम रिवाइज कर रहा हूं, छह बजे से नौ बजे तक की क्लास है अगली, कौन सी आपकी जो अपकमिंग फ्राइडे है। तो उस क्लास के अंदर एक मेरे को पूरा टॉपिक है, उस टॉपिक को मैं तोड़ तोड़ के नहीं कराना चाहता, मैं एक ही साथ कराना चाहता हूं, जो आपने सेमेस्टर वन में भी करा हुआ है, लीफो फीफो वाला एक कॉन्सेप्ट था मटेरियल के अंदर, आपने याद होगा अगर आपने सेमेस्टर वन में पढ़ा है कोचिंग वगैरह या फिर देखा, तो उसमें एक LIFO FIFO weighted average last in first out first in last out के नाम से टॉपिक्स था। उस पूरे टॉपिक को ऑलरेडी आप कर चुके हो, तो तीन घंटे के सेशन में वो पूरा टॉपिक खत्म करो ना, एग्जाम में उसमें से दस नंबर का सवाल पूछा ही पूछा जाता है लगभग। तो मैं उसको एक अगले फर्दर क्लास के ऊपर पोस्टपोन नहीं करूंगा। तो अगली क्लास छह बजे है, याद रखिएगा, छह से नौ रहने वाली है क्लास, जब तक टॉपिक खत्म नहीं हो जाता है नेक्स्ट क्लास का। क्योंकि कॉस्टिंग का भी मैं सिलेबस वैसे ऑलरेडी कुछ बच्चे कहेंगे कि सर कॉस्टिंग का सिलेबस मैंने ऑलरेडी वैसे तो डाला हुआ है फोल्डर में, खत्म हो चुका है आपका, जिसे करना है भैया कर लीजिए, लेकिन फिर भी मैं लाइव क्लास बोल के करता हूं तो मैं लाइव क्लास में सेम उसी तरीके से लेके चलूंगा। तो थोड़ा एक लंबी क्लास ले लेते हैं सेशन, देखेंगे फिर, ठीक है। तो किसी को दिक्कत नहीं होनी चाहिए क्योंकि आज ही ये चैप्टर खत्म कर लेंगे हम, और अगली क्लास में एक और चैप्टर हमारा लगभग वही उठाऊंगा। कुछ बच्चों का कहना था सर आप ना मुश्किल मुश्किल वाले चैप्टर ना अभी मत कराओ, हमारा इंटरेस्ट ना खत्म हो जाता है, फिर आसान आसान करा दो, तो इसलिए मैं पहले आसान आसान चैप्टर करा दूंगा। और इस बार जिन बच्चों के इंटरनल होंगे प्लीज मुझे बताइएगा, अलग से फोल्डर अपलोड करके आपको सबसे पहले मैं करवा के दे दूंगा। चलिए सर, सबसे पहले देख लेते हैं सवाल में क्या कहता है। सवाल में कहता है the book of record of the Anand manufacturing company present of the following data for the month of August 2016। Direct labour कहता है सर 16,000 है, और कहता है जो डायरेक्ट लेबर 16,000 है that is 160% of factory overhead. यानी सर सबसे पहले हमारा क्या आता है? प्राइम कॉस्ट। सबसे पहले क्या आता है? प्राइम कॉस्ट। उसके बाद यहां पे डब्ल्यू आई पी देख लें, है सर डब्ल्यू आई पी, तो क्या आएगा हमारा? ग्रॉस आएगा, ग्रॉस फैक्ट्री। उसके बाद आएगा सर नेट फैक्ट्री। उसके बाद आएगा कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, और उसके बाद आएगा कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड, और लास्ट में आ, दो स्टेप और रह गए ना, इसके बाद आएगा सर कॉस्ट ऑफ सेल, और उसके बाद आएगा सर सेल्स आ जाएगा। कहानी यहां पे खत्म हो जाएगी। इसको भी फॉर्मेटिंग में डाल देते हैं पहले ही। चलिए सर क्या कहता है क्वेश्चन में? डायरेक्ट लेबर कहता है, तो सर डायरेक्ट लेबर तो यहीं का पार्ट है, है ना। डायरेक्ट लेबर, डायरेक्ट लेबर है हमारा 16,000, लेकिन कहने का अंदाज देखो, कहता है भैया डायरेक्ट लेबर 16 है, ब्रैकेट में कहता है ये जो डायरेक्ट लेबर है ना what ever amount factory में, यानी जो फैक्ट्री ओवरहेड होगा ना, जो फैक्ट्री ओवरहेड होगा उसका 160% है। यानी यहां पे अगर 100 रुपए हुआ ना तो ये 160 होगा। यानी जो डायरेक्ट लेबर दे रखा है वो बढ़ा के दे रखा है फैक्ट्री ओवरहेड से, कितना? 160%। तो निकालने का तरीका क्या रहेगा इसका? वेरी वेरी सिंपल। हम फैक्ट्री ओवरहेड में अगर निकालते हैं तो फैक्ट्री ओवरहेड निकलेगा हमारा 16,000 है, लेकिन 16,000 तो है नहीं, तो ये 160% के बराबर है, तो डिवाइडेड बाय 60 इंटू में 100 करेंगे, that is आपका आ जाएगा, यानी ये 10,000 रहा होगा तब जाके ये 16 बनेगा। सर ये तो समझ में आ गया, अगर ये होता 15,000 तो कैसे करते हैं, तब भी मैं यही करता, 15,000 और डिवाइडेड बाय 160, यानी जितने परसेंट के बराबर है उसे क्या करते हैं सर हम डिवाइड में कर लेते हैं। यहां तक आपको बात क्लियर हो जानी चाहिए। पहले बताइए किसी को इसमें डाउट 10,000 में समझ में आया ये?
Sir today my first class from which books you are giving question. मैं बुक रेफर में हमेशा महेश्वरी मित्तल, मैंने फर्स्ट क्लास में बताया, जितने बच्चे ज्वाइन हो रहे हैं फर्स्ट क्लास के अंदर, मैं उन सभी बच्चों को कहना चाहूँगा कि प्लीज आप पिछली क्लासेस देखेंगे तो ये समझ में आ जाएगा। और कॉस्ट अकाउंट की सबसे मजे की बात करूँ ना, तो कोई चैप्टर आपस में लिंक नहीं होता, हर चैप्टर की कहानी अपनी चलेगी इसके अंदर। अगर जो बच्चा इस चैप्टर जैसे आज एंड है, बोलेगा सर कल तो आप दूसरा कराओगे तो हम कैसे करेंगे, तो भैया उससे कोई लेना ही देना नहीं है, कोई लिंक नहीं है किसी भी चैप्टर का। सर क्वेश्चन एंड सॉल्यूशन वाली पीडीएफ अपलोड नहीं हुई है, नहीं हुई है, मैं देख लूँगा। क्वेश्चन वाली तो अपलोड करी थी, बाकी मैं अभी देख लूँगा। चलिए, कुछ बच्चे बुक के लिए भी बोल रहे थे तो वो भी रेडी हो जाएगा, कल मिल जाएगा आपको। सर इसके बाद क्या कहता है, यहाँ तक कहता है कॉस्ट ऑफ गुड सोल्ड। अब मजे की बात देखो, कॉस्ट ऑफ गुड सोल्ड, अच्छा इसका मतलब इसने मुझे ये दे दिया, ये दे दिया मुझे, सीधा हेडिंग उठा के दे दिया, ठीक है। आगे कहता है इन्वेंट्री अकाउंट शो, ठीक है ओके। कहता है रॉ मटेरियल 8000 ओपनिंग और क्लोजिंग, तो आपका ओपनिंग स्टॉक 8000 और क्लोजिंग स्टॉक 8600, तो माइनस का हो गया ना, माइनस छह सौ। डब्ल्यू आई पी यहां जाएगा, ओपनिंग स्टॉक डब्ल्यू आई पी का कितने, 8000, और माइनस क्लोजिंग डब्ल्यू आई पी कितने, 12000, माइनस चार। इसके बाद फिनिश गुड्स एफजी कहां आता है, इसके बाद सीओजीएस तो निकलता है, प्लस ओपनिंग स्टॉक कितने, 14000। बस पुट करना है डेटा, देखो माइनस क्लोजिंग स्टॉक कितने, 18000, तो सर ये आ जाएगा 4000 नेगेटिव का, ठीक है ना। इसके बाद यहाँ पे क्या कहता है सर, अदर डेटा गिवन है, कोई बात नहीं। सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन कहता है कि सेलिंग एक्सपेंस चौंतीस सौ रुपए है, तो यहाँ आएगा कॉस्ट ऑफ सेल्स से पहले, यानी कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड के बाद, तो यहाँ पे सेलिंग एक्सपेंस लिख देते हैं। कुछ बच्चों को नहीं दिख रहा, कोई बात नहीं, अभी मैं इसको एडजस्ट भी कर देता हूं। सेलिंग एक्सपेंस, सेलिंग एक्सपेंस कितना है सर, चौंतीस हजार रुपए, चौंतीस सौ, कोई बात नहीं, चौंतीस सौ। इसको थोड़ा नीचे लेके जाया जाए। सेलिंग एक्सपेंस के बाद क्या दे रखा है, जनरल एंड एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंस, तो एडमिन एक्सपेंस कहां आता है सर, नेट फैक्ट्री के बाद, तो सीधा लिख दें यहां पे एडमिन।
एडमिन एक्सपेंस कितने रुपए एडमिन एक्सपेंस? छब्बीस सौ रुपए। तो ये पता है क्वेश्चन कैसा है, आपको फॉर्मेट अगर याद है तो बस फिल करते जाओ, आपको कहानी समझ में आ जाएगा और आंसर भी समझ में आ जाएगा इसका कि क्या होने वाला है। ठीक है, चलिए इसके बाद देखते हैं क्या कहता है। सेल्स फॉर द मंथ पिछहत्तर हजार रुपए। ओके, सेल्स पिछहत्तर हजार है, लीजिए जी पिछहत्तर हजार रुपए। ठीक है, you are required prepare statement showing cost of goods manufacturing sold and the profit earn कितने हैं वो बताइए। ऑनर्स में भी आया हुआ है, सीए में भी आया हुआ है, bcom में भी आया हुआ है, कई बार ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, यानी एक तरीके से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कह सकते हैं। तो सर स्टेटमेंट को अब हमें प्रिपेयर करना है। इसने बोला कि required statement showing cost of goods manufacturing, मतलब कितने मैन्युफैक्चरिंग हुआ है कॉस्ट का, यानी प्राइम कॉस्ट भी पूछ रहा है एक तरीके से। हम नीचे से ऊपर चलेंगे, ठीक है, ये 56 है, ऑल्दो मैं इसके बाद जाऊंगा तो इसको अगर मैं प्लस करूं तो ये आएगा हमारा निकल के छप्पन और तीन कितने होते हैं, छप्पन और तीन फिफ्टी नाइन फोर हंड्रेड, और इन दोनों के बीच का डिफरेंस अगर ले लिया जाए कितने आ जाएंगे, एक तो प्रॉफिट तो निकाल ही लिया मैंने, प्रॉफिट तो निकाल लिया हमने, करेक्ट। अब आते हैं ऊपर, चलिए सर नीचे से ऊपर जाते हैं, ये आ गया। अब इसकी बात करते हैं, तो छप्पन में चार जोड़ देंगे साठ हजार। मैं इसको नए मार्कर नए कलर से लिख लेता हूं ताकि आपको देखने में और समझने में आसानी हो। ये आ गया सर साठ हजार। अब और ऊपर जाएंगे तो ये आएगा, तो ये प्लस में तो माइनस करेंगे तो क्या आ जाएगा सत्तावन चार सौ। और ऊपर जाएंगे तो यहां पहुंचेंगे चार हजार है तो इकसठ चार सौ। और ऊपर जाएंगे तो यहां पहुंचेंगे दस हजार है इक्यावन चार सौ। और ऊपर जाएंगे तो यहां पहुंच जाएंगे तो कितना आ जाएंगे, तो ये है हमारा रॉ मटेरियल परचेज। मैं कैसे लिखूं इसको, थोड़ा नीचे कर दिया। ये हो गया हमारा क्या, required prepare statement showing goods manufactured, यानी रॉ मटेरियल परचेज छत्तीस। अगर बोलते हो गुड्स मैन्युफैक्चरिंग में कितना खर्चा है तो ये आ जाएगा सर इक्यावन हजार चार सौ। लो जी हमारा ये स्टेटमेंट बनके हो गया तैयार। आंसर वैसे दे रखा है आपकी किताब जिसने ले रखी होगी किताब में भी ये क्वेश्चन है, आप चेक कर सकते हैं। मेरे ख्याल ये चौथे या पांचवें इलस्ट्रेशन के आसपास किताब में मिल जाएगा आपको। सर पिक में फुल स्क्रीन शो नहीं हो रहा, ओके नाउ देखिए चेक करिए, क्लियर क्वेश्चन।
मिला ऑनर्स के बुक में कौन से नंबर पे? इधर होगा, कोने की साइड होगा, 160% लिखा होगा। इस साइड देखो, इस साइड, हाँ यही तो नहीं है। एम एन अरोड़ा बुक दोनों सेम ही है, लेकिन मैं महेश्वरी मित्तल को फॉलो करूँगा। मैनेजमेंट में मैं एम एन अरोड़ा लेके चलता हूँ। बुक में क्वेश्चंस आगे पीछे हुए पड़े हैं। 21, हाँ चल जाएगी। मिल गया आंसर, चेक कर लीजिए। क्लियर? किसी को डाउट? सर कंटेंट में sol है, है? अच्छा कंटेंट में, हाँ कंटेंट में सॉल्यूशन डाल रखा है मैंने, एक बार आप चेक करिएगा तो मिल जाएगा डेफिनेटली। क्लियर? चले नेक्स्ट। चलिए सर अगला सवाल आता है सवाल नंबर 10। बच्चों ने इसका भी डिमांड किया है कि सर प्लीज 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 इसे भी करवा दे होमवर्क में। तो चलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट, अरे ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल एक तरीके से। देखिए वॉइस एसएमएस के डाउट मैं डेफिनेटली आप सभी के लूँगा, अभी कमेंट में लिख दीजिए सर प्राइम कॉस्ट कैसे आया है इक्यावन चार सौ। बच्चे पूछ रहे हैं सर प्राइम कॉस्ट बताइए हमें। ओके प्राइम कॉस्ट, देखिए प्राइम कॉस्ट इक्यावन चार सौ कैसे आया, मैं यहाँ पे फिर से बना देता हूँ। मैं कैसे चला ऊपर, मेरी चढ़ने की गति को देखिएगा। मुझे ये गिवन था, मैंने इसमें ये प्लस किया तो मैं यहाँ पहुँच गया, ये पता चल गया। फिर मैंने इसमें ये माइनस किया तो यहाँ पहुँच गया, फिर ये गिवन था इसको प्लस किया तो यहाँ पहुँच गया, फिर ये माइनस किया तो यहाँ पहुँच गया। यानी वेरी वेरी सिंपल, जो चीजें माइनस है वो मैं ऊपर जाते टाइम पे प्लस करता गया और जो चीजें प्लस है उसे माइनस करता गया और इस जगह पे मैं पहुँच गया और मैंने इसका आंसर दे दिया। नेक्स्ट सवाल करते हैं। कंप्यूटर से ज्वाइन नहीं हो पा रहा है, शायद आज इनेबल करना भूल गया हूँ मैं। अभी एक बार मोबाइल से देख लीजिए, ज्यादा तो क्वेश्चन नहीं है, नहीं है, तीन चार क्वेश्चन है, छोटे से क्लास, एक बार मैनेज करिए, मैं इसको चेक कर लूँगा। सर इस सवाल में क्या सिखाओगे? चलिए सर सवाल नंबर 10, एक बार आप मुझे ये भी बता दीजिएगा जितने बच्चे लाइव में, ये सारे क्वेश्चन मैंने थोड़ा कलरफुल टाइप करा दिया है, तो ये आपको क्लियर विजुअल रहता भी है या नहीं रहता? क्योंकि पहले वाले व्हाइट वाले थोड़े से बच्चे बोलते थे समझ में नहीं आ रहा है, दिखने में दिक्कत थी। तो आप एक बार बता दें कमेंट में कि ये विजुअल है या नहीं है। Sir manufacturing cost raw material purchase करते हैं, हाँ बिल्कुल, परचेज को ही मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट बेसिकली क्या होता है, प्राइम कॉस्ट को ही मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट कहते हैं। चलिए सर क्या दे रखा है, मटेरियल यूज इन मैन्युफैक्चरिंग पचपन सौ रुपए। तो पहले हेडिंग लिख लें हम, सबसे पहला हेडिंग प्राइम कॉस्ट। अब देखते हैं सर ग्रॉस लिखे नेट, डब्ल्यू I P तो है नहीं इसमें, तो क्या आ जाएगा हमारा फैक्ट्री कॉस्ट।
इसके बाद क्या आ जाता है सर? कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन। इसके बाद क्या आ जाता है? कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड। इसके बाद क्या आ जाता है? कॉस्ट ऑफ सेल। और लास्ट का तो आपको पता ही है, प्रॉफिट निकल जाना है। लास्ट में तो आपको पता ही है कि प्रॉफिट निकल जाना है। एक तो थोड़ा कलरिंग का ना, अब ठीक है। चलिए सबसे पहले manufacturing cost, manufacturing cost sir पचपन सौ रुपए। Material use in packing material, अब बात करिए पैकिंग कहां होता है? फैक्ट्री के अंदर। तो मैं यहां पे फैक्ट्री कॉस्ट वर्किंग नोट लिख दूंगा, क्योंकि ना मैं फैक्ट्री ओवरहेड कॉस्ट नहीं, फैक्ट्री ओवरहेड, क्योंकि यहां पे मैं जगह थोड़ा सा हो जाता है तो मैं लिख रहा हूं। तो मटेरियल यूज पैकिंग सर एक जगह और जा सकता है, ये आपने बोल तो दिया, पैकिंग सेलिंग के टाइम पे भी तो हो सकता है, है ना, तो दोनों जगह हो सकता है। तो ऐसी दुविधा के लिए क्या है नोट, कि हम मान के चल रहे हैं अगर ये गत्ते में पैक हो रहा है फैक्ट्री के अंदर तो ये फैक्ट्री का पार्ट है, अगर ये बेचते टाइम पे पैकिंग की बात कर रहे हैं तो कहाँ का पार्ट माना जाएगा आपका? Selling and distribution. कुछ नहीं बोला और आपका ऐसा कंफ्यूजन, जो आपके साथ कंफ्यूजन है वो मेरे साथ भी है, तो ऐसे सिचुएशन में आपको नोट देना होता है, we assume that that packing जो भी आपका मटेरियल कॉस्ट है, वैसे packing use in packing material कह रहा है तो मैं फैक्ट्री का अजम्पशन लेके कर रहा हूं। Material use in selling, material use in selling the product, तो सर ये मटेरियल यूज हुआ है पैकिंग में, फैक्ट्री में डाल दिया, मटेरियल यूज मैन्युफैक्चरिंग में यहां डाल दिया, और सेलिंग में अलग से बता दिया, अब दुविधा खत्म है ना। सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन, तो सर सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें तो पैकिंग, पैकिंग कितने रुपए sir? 150। Material use in factory, अब फिर से कह रहा है सर फैक्ट्री में 75। Material use in office admin expense कितने रुपए? एक सौ पच्चीस रुपए। Labour required in production, production में लेबर रिक्वायर्ड है तो यहाँ पे आएगा। कितने रुपए का लेबर है? एक हजार। लेबर दो तरीके का बताया था, एक प्रोडक्टिव एक अनप्रोडक्टिव। तो प्रोडक्शन में है तो प्रोडक्टिव लेबर है तो यहाँ आ जाएगा। Labour required supervision of the management of the factory, तो फैक्ट्री ओवरहेड में आ जाएगा ये लेबर, क्योंकि फैक्ट्री का सुपरविजन के लिए मैनेजर मैनेजमेंट के लिए दो सौ रुपए। एक्सपेंस डायरेक्ट फैक्ट्री पांच सौ रुपए, डायरेक्ट एक्सपेंस है। इसके बाद एक्सपेंस इनडायरेक्ट फैक्ट्री ओवरहेड आ जाएगा, कितने रुपए। इसके बाद एक्सपेंस ऑफिस एक सौ। इसके बाद डेप्रीशिएशन ऑफिस बिल्डिंग कितने रुपए? पचहत्तर, तीन सौ पचास, सेवेंटी फाइव। फैक्ट्री का डेप्रीशिएशन कितने? One seventy five. Selling expense कितने रुपए? तीन सौ पचास। फ्रेट ऑन मटेरियल, ये डायरेक्ट है सर, कैरेज या फ्रेट कह लो, कितने? पांच सौ। एडवर्टाइजिंग कहां होगा? कितने? ये थोड़ा सा ना मिक्स सा हो गया, इसको मैं थोड़ा कलरफुल कर देता हूं आपके लिए। इसको कर देते हैं सर येलो, इसे व्हाइट रहने देते हैं, बस इसको हटा देते हैं, इसको कर देते हैं ये, ठीक है, तीनों एक्सपेंस हो गया। अब मुझे बस फटाफट से यहां पे क्या करना है, टोटलिंग करना है। बताइए पहले का टोटल एक हजार पिछहत्तर, दो सौ, एक सौ पिछहत्तर, बताइए पंद्रह सौ पचास। तो factory overhead sir, factory overhead देखना है तो वर्किंग नोट नंबर वन में जाइए आप, पंद्रह सौ पचास। फैक्ट्री ओवरहेड के बाद हमारा आ जाएगा एडमिन, एडमिन एक्सपेंस, ये एडमिन ओवरहेड कितने आ जाएंगे? पांच सौ, छह सौ, छह सौ पच्चीस। देखना है, ओके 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 ओके, तीन सौ पिछहत्तर। देखना है तो जाइए वर्किंग नोट नंबर तीन। कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन के बीच में जो आता है, यहाँ पे आता है हमारा opening stock that is zero, closing stock that is zero. अब आ जाता है यहाँ पे सेलिंग एक्सपेंस। सेलिंग एक्सपेंस जो कि आया 600, देखना है तो वर्किंग नोट नंबर दो में जाइए। समझ में आया ये कैसे किया मैंने? आप एग्जाम में ऐसे कर सकते हैं। लास्ट वाली लाइन के लिए assume that all product manufacturing are sold, सब बेच दिया गया। Sold selling price obtain 25% on selling price. कहता है कि भैया हमने सारा बेच दिया, पहले निकाल तो लो कितना होता है, तो ये चेक करते हैं तो छह सात सात हजार पांच सौ, तीन सौ पच्चीस एडमिन, सही सही बताओ। तो ये छह हजार सात हजार पांच सौ और ये हो जाएगा पंद्रह आठ हजार, बताओ कितना होगा, आठ हजार पचास। ये बताओ क्या आ रहा है एडमिन, तीन सौ पच्चीस, ये तीन सौ पच्चीस है, तीन सौ पच्चीस यहां लिखा नहीं ना मैंने, ठीक है। अब इसको ऐड कर लेंगे आठ हजार में तो तिरासी सौ पच्चीस, इसको ऐड कर लेंगे तो तिरासी सौ पचास और छह नवासी सौ। अब बात कर लेते हैं सेल्स की। कहता है जी हमने जो भी सेल्स किया है ना, क्या ये ये छह सात, अच्छा नौ हजार पचास, तो ये हो जाएगा हमारा ये पिचहत्तर, ये कितना होगा चौरानवे सौ छह, दस हजार। कहता है कि एज्यूम दैट प्रोडक्शन सेल हो गया पच्चीस percent of the selling price. अब ध्यान दीजिए, यानी कहता है जो भी हमारा यहां पे होगा प्रॉफिट, वो प्रॉफिट कितना होगा पच्चीस परसेंट। किसका पच्चीस परसेंट होगा सर? सेल्स का। पच्चीस परसेंट किसका होगा हमारा? सेल्स का। लेकिन सेल्स तो पता नहीं है, ठीक है ना। तो आपको दो तरीके हैं, आप फॉर्मूला लगा लीजिए सीधा, sales is equal to cost plus में प्रॉफिट। सेल्स नहीं पता एक्स, कॉस्ट पता है आपको दस हजार और प्रॉफिट इसका पच्चीस परसेंट है, तो एक्स बाई क्या आ जाएगा फोर। इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो three x by is equal to चार हजार डिवाइडेड बाय तीन, कितने आ गए पॉइंट में आ गया, कितना है पॉइंट में तेरह हजार तीन सौ। तो ये आ गया तेरह हजार तीन सौ तैंतीस और ये आ गया तैंतीस सौ तैंतीस का प्रॉफिट। अगर ये कहता है ना ऑन कॉस्ट, तो मैं इसी के ऊपर सीधा पच्चीस परसेंट ऐड कर लेता। और बकायदा ऐसे परसेंटेज के लिए टेबल आपको पता होना चाहिए। हालांकि मैं अगर मैं बताऊं तो यहां पे चार चीजें आपको ध्यान में रखना होता है परसेंटेज के टर्म्स में, कि जो प्रॉफिट है वो सेल्स पे है या फिर प्रॉफिट कॉस्ट पे है। इसको मैं एक बार करके दिखाता हूं, समझिएगा बात को। यानी सर प्रॉफिट वाला जो पंगा है ना, इसमें क्या दिक्कत आता है, मान लेते मैंने आपको दिया सेल्स सौ रुपए और मैंने जीपी दे दिया आपको टेन परसेंट और मैंने पूछा जी कॉस्ट बताइए, तो कैसे निकालोगे सर? फॉर्मूला यही रहेगा, sales is equal to cost plus में जीपी। तो सेल्स हमें पता है सौ रुपए, कॉस्ट नहीं पता सर, यही तो निकालना है, और जीपी पता है सर कितने पे, दस परसेंट, कुछ नहीं बोला यहां पे तो आप मानोगे दस परसेंट सेल्स पे, तो that is ten. तो बड़ी सिंपल सी बात है, इधर उधर करके आप जो भी करके आप निकाल लोगे क्या, नाइन्टी रुपीज, ठीक है ना। दूसरा केस देखिए, मैंने कहा सेल्स सौ रुपए और जीपी कहा मैंने ऑन कॉस्ट, ऑन कॉस्ट पच्चीस परसेंट, आप कॉस्ट निकालिए। तो सर यहां पे अगेन फॉर्मूला जो पुट करेंगे क्या निकालेंगे, sales is equal to cost plus GP. Sales पता है सौ रुपए, कॉस्ट नहीं पता, एक्स, जीपी किस पे कहता है सर, जीपी कहता है कॉस्ट पे, तो अब एक्स का 25 यानी एक्स बाई फोर, इसको सॉल्व करेंगे तो five x by four is equal to hundred और एक्स की वैल्यू सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा हमारा एट्टी रुपीज, ठीक है। यानी आप इन दोनों सवाल को पहले आप देखिए, इन दोनों सिचुएशन को देखिए। एक बार तो मैंने ऐसा कुछ एक्स वैक्स वाली कहानी नहीं करा और एक बार मैंने एक्स वैक्स वाला कहानी कर लिया, जैसे इसमें नहीं किया और इसमें मैंने करा है। यहां पे सेल्स दे रखा है सर, यहां भी सेल्स दे रखा है, यहां पे जीपी दे रखा है, यहां भी जीपी दे रखा है, फर्क है। यहां पे जीपी किस पे है, सेल्स पे है, और यहां पे जीपी किस पे है, कॉस्ट पे। तो जब कॉस्ट पे होगा फॉर्मूला अप्लाई करिए, जो चीजें मिसिंग है उसको एक्सेलेरेट करके फटाफट आप कर सकते हैं। इसका शॉर्टकट भी बता देंगे अभी सर। इसके बाद देखा जाए तो अगर मुझे कॉस्ट मैं आपको दे दूं सौ रुपए और मैं जीपी कहूं ऑन कॉस्ट, मान लो मैंने कहा 25%, तो आप मुझे सेल्स निकाल के बताइए क्या होगा। तो जवाब आता है सर फॉर्मूला क्या लगेगा, वही लगेगा ना भैया, प्लस में जीपी। सर सेल्स पता है क्या? नहीं पता। कॉस्ट पता है क्या? पता है हमें कॉस्ट सौ रुपए, और जीपी किस पे है सर? जीपी इसके ऊपर है, तो सीधा 25 हो गया ना, तो 125 आ गया हमारा। अगले पॉइंट को चौथा केस देखिए, ये चार पॉइंट में ही सारा समझदारी होती है बच्चों की कि, कि समझ जाते हैं कि क्या करना है क्या नहीं करना है। मान लो मैंने यहां पे कॉस्ट दिया आपको और कॉस्ट that is hundred और जीपी ऑन सेल्स दे दिया मैंने that is twenty percent. Sir आप निकालिए क्या सर, सेल्स निकालिए। फॉर्मूला लगाओ क्या, sales is equal to cost plus में जीपी। सेल्स पता है क्या? नहीं पता। कॉस्ट पता है? जी पता है। जीपी किसकी बात कर रहा है? सेल्स पे, तो एक्स बाय फाइव। इधर सॉल्व करेंगे तो आप माइनस कर देंगे तो ये आ जाएगा हमारा four x by four x by five. पूरा सॉल्व करेंगे तो is equal to hundred. X की वैल्यू जब आप सॉर्ट आउट करेंगे ना, आप इसे आराम से घर पे ना जैसे कि नोट करेंगे तो डेफिनेटली चेक कर लीजिएगा एक बार, मैं जल्दी जल्दी कर रहा हूं यहाँ पे। इसको करेंगे तो ये आ जाएगा सर आपका एक्स का वैल्यू सेवेंटी फाइव रुपीज आ गया। अब घुमा फिरा के एग्जामिनर के पास ना एक ही बातें हैं जो कि एग्जामिनर पूछता है। हाँ अच्छा 125 आ रहा है। घुमा फिरा के एग्जामिनर एक ही बात पूछता है। अच्छा सेल निकाला है ना, क्या पूछता है सर घुमा फिरा के एग्जामिनर एक ही बात। एक बात वो होता है, ये मान लेते हैं कॉस्ट, ये मान लेते हैं सेल्स। कॉस्ट के ऊपर अगर मैं बात करूं, परसेंटेज में निकाल के चल रहा हूं, कॉस्ट के ऊपर अगर मैं 20% होगा तो सेल्स पे होगा 16.66%, that is one by six. अगर मैं कॉस्ट पे 25% की बात करूं तो ऑटोमेटिक इस पे बन जाएगा हमारा 20%। इस पे अगर मैं आपका 33.333 that is one by three बात करूं तो यहां पे होगा सर 25%। अगर यहां पे मैं 50% की बात करूं तो यहां पे होगा 33.33% that is one by three. तो इन्हीं परसेंटेज को पूछता है। मान लो आपको सेल्स दे दिया और डायरेक्ट सेल्स पे पूछ ले तो कहानी में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन कॉस्ट दे दे और सेल पे पूछ ले, सेल्स दे दे और कॉस्ट पे पूछ ले, ऐसे अगर बदल दे तो परसेंटेज अप्लाई करोगे चेंज करके। जैसे हमारे वाले सवाल में कहता है सेल्स पे 25%, तो यहां आ रहा है, और हमें गिवन क्या था, सेल्स नहीं पता था, हमें गिवन क्या था, कॉस्ट, क्योंकि निकाला था। तो कॉस्ट पे कितने परसेंट निकालोगे, 33। तो आप यहां पे आंसर देखोगे डायरेक्टली 33% हमारा यहां पे आ गया। उस केस में हमें इतना सॉल्व करने की जरूरत नहीं है। अगर ये समझ में आया है तो ठीक, नहीं तो मैं डिटेल वाला टॉपिक भी मैंने बता दिया कि ऐसे ऐसे कर सकते हैं। बताइए किसी को डाउट?
सेकंड केस बता दो, फर्स्ट केस बता दो। अब देख लीजिए एक बार मैंने पूरा बताया है, फिर से देखिए। सर परसेंटेज कैसे निकाली है? ये परसेंटेज ना फिक्स है, मैंने पहले एक बार प्रैक्टिस करके, एग्जामिनर ऐसे पूछेगा तो इसका ऐसे आंसर होगा, वो मैंने लिख के याद कर लिया है। तो ऐसे ही आपको याद कर लोगे तो थोड़ा कैलकुलेशन इजी हो जाएगा। जैसे मुझे याद था वहां के 25 है तो 33 होगा, लेकिन मैं डायरेक्ट 33 कहता तो आप परेशान हो जाते। अब मैंने बता दिया 33 कर लो या फिर एक्सलेट करके कर लो आप। हिना केस टू क्लियर है आपका, आयुष आपका क्लियर है, तो आगे बढ़े हम। क्लियर सर, क्लियर है फर्स्ट और बाकी सर कह रहे सर फर्स्ट और बाकी, बस तुषार समझ में नहीं आया। केस टू बता दो एक बार। देखो केस वन, केस वन में आप नोटिस करिए, ध्यान दीजिए क्या दे रखा है, सेल्स, और यहां सिर्फ जीपी बोला है, ग्रॉस प्रॉफिट। जब कुछ ना बोला हो तो मान लो सेल्स पे है, तो ये भी सेल्स है और जीपी भी सेल्स पे है, तो सीधा आपको पता है कि 10% जीपी होगा और कॉस्ट में से सीधा 90 आ जाएगा। ये तो मैंने एक्स्ट्रा पार्ट करा है, आप डायरेक्टली भी निकाल सकते हो। लेकिन सेकंड में देखिए सेल्स है और जीपी किस पे कह रहा है, कॉस्ट, तो ऐसे सिचुएशन में कॉस्ट को आपको एक्सलेट करना पड़ेगा। और जो जीपी कहता है ये किसके ऊपर डिपेंड करता है, कॉस्ट के ऊपर, इसलिए मैंने इसके ऊपर कॉस्ट पे निकाला। एक्स बाई फोर कैसे आया, आप 25% जब निकालेंगे ना एक्स का, एक्स गुना में 25 बाई में 100, तो ये आप सॉल्व करेंगे तो एक्स बाई फोर ही आएगा। इसके बाद थर्ड केस में देखिए क्या है, कॉस्ट, और यहां पे भी कॉस्ट है, तो डायरेक्टली 100 का 125 आ गया। यहां पे कॉस्ट है और जीपी किस पे है, सेल्स पे, तो फिर लेट एक्स करके हमने सॉल्व किया है। और ये कुछ टेबल बताया जो कि ऐसे सॉर्ट आउट हो सकता है हमारा चाहे तो। Okay sir, question number 12, raw material, direct wages, factory overhead, opening stock, WIP तो है नहीं। सबसे पहले क्या लिखें सर, प्राइम कॉस्ट, फिर क्या लिखें फैक्ट्री कॉस्ट, फिर क्या लिखें? कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, फिर क्या लिखें? कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड, और फिर लिखेंगे कॉस्ट ऑफ सेल्स, और लास्ट में लिखेंगे सर सेल्स। इसको थोड़ा एडजस्टमेंट कर देते हैं। चलिए, रॉ मटेरियल देता है तो यहां आ जाएगा हमारा raw material. Sir raw material 6000, direct wages देता है 5000, फैक्ट्री ओवरहेड 24000, 2400, ओपनिंग स्टॉक एफजी, यहां ध्यान दीजिए ये 200 किलो है और आठ सौ आठ सौ रुपए का है, तो ओपनिंग स्टॉक किसका है? एफजी का, ठीक है, 800 रुपए का और 200 किलो। तो अगर मैं ओपनिंग स्टॉक का रेट निकालूं तो सर रेट क्या होगा? रेट होगा 800 डिवाइडेड बाय 200, यानी 4 रुपए का हिसाब किताब बन रहा है, ठीक है। चलिए अभी तो लिख लेते हैं, ओपनिंग यहीं यहीं पे आएगा ना आपका ओपनिंग, तो ओपनिंग स्टॉक प्लस करते हैं, अमाउंट दे रखा है हालांकि, तो मेरे लिए बहुत अच्छी बात है जो कि मैं 800 रुपए लिखने जा रहा हूं। क्लोजिंग स्टॉक कहता है सर फिनिश 400 किलो है, तो सर क्लोजिंग स्टॉक कितने हैं? 400 केजी, लेकिन हमें यह नहीं पता कि ये कितने रुपए का है। तो क्लोजिंग स्टॉक हमारा है सर 400 केजी, और 400 केजी को देखें तो इसको मल्टीप्लाई रेट से कर दे तो हमारा मकसद कामयाब, मतलब कि पता चल जाएगा हमें। कहता है फिनिश प्रोडक्ट हमने बेचे दो हजार, बीस हजार रुपए का, सोल्ड किया हमने 20,000 का, लेकिन पता है कितना बेचा हमने सर? 3000 केजी। यानी सर ओपनिंग स्टॉक भी है, क्लोजिंग स्टॉक भी और ये भी सारी चीजें हैं। तो इसका मतलब सर मैंने बताया था sales unit is equal to opening stock plus में परचेज, यानी प्रोडक्शन कह ले, मैं परचेज लिख दिया मैंने, प्लस में माइनस क्लोजिंग। तो सर सेल्स पता है सर तीन हजार, ओपनिंग पता है सर दो सौ, प्रोडक्शन नहीं पता, माइनस क्लोजिंग पता है सर चार सौ। यहां से जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो दो सौ माइनस यानी ट्वेंटी एट हंड्रेड केजी क्या आ जाएगा हमारा, यही आएगा ना, ट्वेंटी एट हंड्रेड केजी आ जाएगा प्रोडक्शन। हाँ बत्तीस सौ आएगा, अच्छा बत्तीस सौ आ जाएगा, ओके प्लस हो जाएगा इधर आके ना, तो थर्टी टू हंड्रेड आ जाएगा। सर यहां प्राइम कॉस्ट की बात करें तो प्राइम कॉस्ट ग्यारह हजार, फैक्ट्री कॉस्ट की बात करें तो तेरह हजार चार सौ। सर एडमिन नहीं है क्या? एडवर्टीजमेंट है, profit desired thirty percent on sale, बात खत्म, एडमिन है ही नहीं, लो तेरह हजार चार सौ। तो यानी सर तेरह हजार चार सौ, आप बत्तीस सौ किलो जब आप बना रहे हो तो आपका खर्चा हो रहा है तेरह हजार, तो आप बताइए एक किलो का कितना खर्चा आएगा? तो आप कैसे निकालेंगे सर? तेरह हजार चार सौ डिवाइडेड बाय बत्तीस सौ, कितने आ रहे हैं बताइए? फोर पॉइंट सेवन फाइव ये रेट आया, इससे मल्टीप्लाई कर देंगे इसको, तो ये हमारा आठ सौ तो ये रह जाए, हाँ तो सोलह सौ पिछहत्तर माइनस का, और इसको तो यहीं आठ सौ लिख देते हैं, ठीक है, ये आ गया, कहानी ये थी इसमें। अब आगे कहता है एडवर्टीजमेंट सेलिंग एक्सपेंस, तो सेलिंग एक्सपेंस यहां आ जाएगा सर। सेलिंग एक्सपेंस कितना है सर? चौदह सौ पिछहत्तर। इनको जोड़िए घटाइए, कॉस्ट ऑफ सेल्स आएगा, जोड़िए घटाइए जो भी करना है, ग्यारह हजार। और नीचे कहता है प्रॉफिट सेल्स पे थर्टी परसेंट, तो थर्टी परसेंट कितना होगा प्रॉफिट? और ये अगर आप जोड़ते भी हैं तो ये आएगा कितना हमारा चौदह हजार, तेरह, ये तो गड़बड़ हो गई, प्लस किया आपने। कहता है कि profit desire is thirty percent on sales, thirty percent sales का मतलब सेल्स छह हजार है, बीस हजार है, छह हजार होना चाहिए, तो ये चौदह होना चाहिए, कहीं गड़बड़ी करिए, चेक करिए फटाफट। छह पांच ग्यारह, चौबीस सौ तेरह, तेरह चार सौ पे आठ सौ हम प्लस कर देते हैं और माइनस कर देते हैं, ये सही करा नहीं यहाँ पे प्लस माइनस, आठ सौ प्लस करोगे चौदह तो आ ही जाएगा। हाँ अरे आठ सौ प्लस करोगे तो बारह पांच सौ पैसे चौदह आएगा ना, ऊपर बारह, ये कितना आएगा बारह, अब चौदह आ जाएगा, आ तो गया, ठीक है ना, बन गया हिसाब। तो जो उसने बोला था, हालाँकि प्रॉफिट निकालने को बोला गया था, ये रेट ना किसी काम का नहीं था, नहीं देता तब भी निकाल लेते हैं। ये था हमारा सवाल नंबर बारह। सीओजीएस बारह पांच सौ पच्चीस बच्चों ने बता दिया, प्रॉफिट सिक्स के, बिल्कुल सही। सर अगले सवाल पे चलिए, ये भी करेंगे, इसमें तो कोई डाउट नहीं है, ये सिंपली फॉर्मेट वाला क्वेश्चन है, इसमें कोई डाउट होना भी नहीं चाहिए, फॉर्मेट वाला क्वेश्चन है आपका, हो जाएगा ये। और, और, और अभी मैंने करा दिया twenty percent on cost price वाला, सारी बातें करा दी है, वही है, मेरे ख्याल सेम क्वेश्चन तो नहीं है, अमाउंट चेंज है, तो पहला जो कराया हो जाएगा वो। बस मेरा एक टारगेट रह गया लास्ट ये क्वेश्चन कराना, ठीक है, तो लास्ट क्वेश्चन करते हैं। चलिए सर, सर ओपनिंग में चार और क्लोजिंग में चार पॉइंट अठारह, ऐसा डिफरेंस क्यों? भाई डिफरेंस आता है ना, पुराने टाइम पे लेबर पांच रुपए लिया करता था, तो कल बनाया था लेबर ने पांच रुपए, आज लेबर छह रुपए के हिसाब से काम कर रहा है, तो उस वजह से क्लोजिंग स्टॉक में डिफरेंस आ जाता है। चलिए सर क्या क्या है यहाँ पे, स्टॉक है, रॉ मटेरियल परचेज है, मैन्युफैक्चरिंग, चलो डब्ल्यू आई पी तो नहीं है। सबसे पहला प्राइम कॉस्ट, दूसरा फैक्ट्री कॉस्ट, तीसरा कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, चौथा क्या होगा कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड, पांचवा क्या होगा कॉस्ट ऑफ सेल्स, और लास्ट सेल्स, जो हमने पहले ही सीख रखा है। तो आप चैप्टर देखेंगे, चैप्टर इतना मुश्किल नहीं है, ये मुश्किल बोलना बेकार है इस चैप्टर को।
सबसे पहले क्या कहता है, पढ़ लेते हैं सवाल को। कहता है prepare a cost sheet show the total cost production and cost per unit. अच्छा सर, यहाँ पे प्रोडक्शन भी बताना है और कॉस्ट पर यूनिट भी बताना है, कोई बात नहीं। And goods manufacture by the company of the month July, also find out the cost of sales. Cost of sales भी निकालना है, मतलब ये भी निकालना है। तो हम cost sheet में सारी उनकी जो भी उम्मीद होती है, जो भी क्वेश्चन होता है, सब पूरा कर देते हैं। पहला कहता है रॉ मटेरियल एक अप्रैल को, तो opening stock sir raw material का ओपनिंग कितने का? तीन हजार, कलर चेंज। इसके बाद क्या कहता है sir, raw material purchase, purchase कितने का? अट्ठाईस हजार। इसके बाद कहता है raw material at the end minus closing stock कितने का? चार पांच सौ, ये माइनस का हो जाएगा, है ना। मैंने ऊपर नीचे कर दिया, ऐसा कोई फर्क नहीं पड़ता। मैन्युफैक्चरिंग वेजेस यहीं आएगा, इसको नीचे लेके आओ। मैन्युफैक्चरिंग वेजेस कितने? साठ, अच्छा सेवन। इसके बाद डेप्रीशिएशन ऑन प्लांट, कहां? फैक्ट्री में, तो मैं यहां लिख लेता हूं एडमिन, सॉरी फैक्ट्री ओवरहेड। यहां वर्किंग नोट बना लेते हैं, फैक्ट्री ओवरहेड डेप्रीशिएशन पहला पार्ट सर कितने रुपए हैं? पंद्रह सौ। Loss on sale of plant, plant के ऊपर हमारा क्या हुआ है? लॉस हुआ है। तो सर यहाँ पे दो तरीके के लॉस हो सकते हैं, या हो सकता है इसको एबनॉर्मल लॉस मानिए या मानिए नॉर्मल लॉस। तो जो भी हमारा लॉस होगा प्लांट पे, हम अगर ये एबनॉर्मल हुआ तो ये cost sheet का पार्ट ही नहीं होता हमारा, ठीक है ना। ये हमारा फाइनेंशियल का खर्चा होता है और पी एंड एल का पार्ट माना जाता है। लेकिन यहाँ पे आप ऐसा भी मान सकते हो कि अगर ये नॉर्मली होता रहता है इस तरीके का, तो यहाँ एड ऑन कर सकते हो। मैं अभी इस पे स्टार बना देता हूं, बाद में थोड़ा और डिटेल में बात करेंगे। फैक्ट्री रेंट, रेंट कितने हैं? तीन हजार। ऑफिस रेंट तो एडमिन रेंट कितना है? पांच सौ। जनरल एक्सपेंस कहां जाएगा? कुछ नहीं पता, मैंने यहां डाल दिया। Discount on sales, selling and distribution कितने? एडवर्टीजमेंट एक्सपेंस कितने? इनकम टैक्स हमारा फाइनेंस का पार्ट होता है, इसको नहीं लेंगे, इग्नोर करेंगे इसको। The number of unit produce जुलाई में तीन हज़ार यूनिट किया है। तो एक बार मैं फिर से फाइनेंस के खर्चे आपको याद दिला देना चाहता हूँ कि हमने किए थे ये। सर कहाँ किया था ये? ये रहा, नहीं बारह पे भी है, हाँ यहाँ से देखिए, यहाँ पे बताया था प्योरली फाइनेंशियल इनकम है, इनकम की बात कर रहे हैं तो हम खर्चे पे अभी। और एक ये था एबनॉर्मल गेन और लॉस, लॉस और gain on sale of fix assets, बात आ गई ना, वो प्लांट एंड मशीनरी बेचा था। Loss on sale of fix assets और loss to business property on account, theft, fire occur, ये कौन सा होता है? एबनॉर्मल गेन होगा या एबनॉर्मल लॉस होगा। तो इसके अंदर आपका एबनॉर्मल लॉस और एबनॉर्मल गेन, यहाँ पे प्योरली फाइनेंशियल इनकम था और ये था हमारा सर पूरा का पूरा खर्चा जिसमें इनकम टैक्स भी आया हुआ था। Item exclude from cost account, मतलब कॉस्ट अकाउंट करते टाइम पे इन आइटम को हम देखेंगे ही नहीं, ये पढ़ा था हमने। सर किस किस आइटम को नहीं देखेंगे? जैसे कि आपका appropriation of sinking fund, dividend paid, tax and income, income के ऊपर टैक्स, प्रॉफिट तो टैक्स आ गया, क्या कह रहा है यहाँ पे, उसे देखा ही नहीं जाएगा। और किसे नहीं देखेंगे? Transfer, general reserve, excess provision, amount return of as a goodwill, आपका chargeable charitable donation, loss on sale of investment building and etcetera, आपका expense on transfer of the company office, और क्या था interest on bank loan, mortgage extra, और ये सारे खर्चे हैं जिसको नहीं लिया जाएगा। साथ के साथ ये भी ऐसे वही इनकम है, उसी का पार्ट चल रहा है जिसको इग्नोर करना है। तो सर ये भी वही चल रहा है जिसको क्या करना है, इग्नोर करके चलना है। तो हमारे सवाल के अंदर मैं अगर आपसे पूछूँ, जो हम सवाल कर रहे थे, ये रहा हमारा सवाल, तो इसके अंदर दो बातें आई, एक आया loss on sale of plant and machinery, क्योंकि ये एबनॉर्मल लॉस है तो इसलिए हम इसको क्या कर देंगे, इग्नोर कर देंगे, ये प्योरली फाइनेंस का है। दूसरा इसके बीच में एक क्या डाल दिया उन्होंने, इनकम, ये भी हम इग्नोर करके चलेंगे क्योंकि ये किसका खर्चा है, फाइनेंस का खर्चा है। यहाँ तक क्लियर आ रही है बातें आपको समझ में? चलिए सर सब कुछ लिख लिया हमने, अब लिख दें फैक्ट्री कॉस्ट वेस्ट जो भी लिखते हैं हम। अभी एक काम तो बाकी है main sir, factory overhead, factory overhead बताइए पैंतालीस सौ।
इसके बाद फैक्ट्री के बाद क्या आएगा सर? एडमिन। एडमिन कितने हैं? नौ सौ रुपए। इसके बाद क्या आएगा सर? प्लस माइनस, ठीक है, तो प्लस माइनस देख लेंगे अभी क्या करना है। अब नीचे वाली लाइन भी पढ़ लेंगे। सेलिंग एक्सपेंस को लिख ही देते हैं, कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड के बाद सेलिंग एक्सपेंस ये भी नौ सौ, नौ सौ, ठीक है। फटाफट टोटल करो इसको, तैंतीस और चार सैंतीस, अड़तीस, अड़तीस। अब कहानी यहां पढ़ते हैं। कहता है the stock of finish goods was 200 and 400 unit, यानी सर फिनिश गुड्स का जो स्टॉक है ना 200 है और 400 है, 200 और 400 ऑन एक साथ एंड 31। तो ये वाला जो दे रखा है ओपनिंग और ये दे रखा है क्लोजिंग है। Respectively the total cost of unit hand on, जो एक साथ को था ना उसकी कीमत कितनी थी? All the had been sold during the year and all these had been sold, बाकी जो बच गया उसे बेच दिया, कहने का मतलब ये है। तो सर ओपनिंग स्टॉक का तो पता ही है हमें कितने हैं, लेकिन सर क्लोजिंग स्टॉक का नहीं पता। तो प्रोडक्शन और सबसे पहले हमें निकालना पड़ेगा अगेन वही कहानी प्रोडक्शन यूनिट, क्योंकि यहां पे हमें ओपनिंग स्टॉक पता है, क्लोजिंग पता है और सेल्स पता है। देखिए कहता है कि कितने हजार नंबर बेचे, तो यहां प्रोडक्शन पता चलेगा, समझ रहे हो। तो यहां क्या होगा हमारा sales is equal to opening stock plus production और माइनस क्लोजिंग स्टॉक। तो सेल्स हमें पता है तीन हजार, ओपनिंग स्टॉक पता है दो सौ, प्रोडक्शन एक्स है और ये चार सौ, तो कहानी वही आ गई यहां पे बत्तीस सौ है ना, बत्तीस सौ। कहानी वही आ गई, बत्तीस सौ रुपए हमारा निकल गया क्या सर प्रोडक्शन। अब बत्तीस सौ यूनिट का खर्चा आ रहा है हमारा अड़तीस नौ सौ, बत्तीस सौ यूनिट का, तो पर यूनिट कॉस्ट क्या होगा अड़तीस नौ सौ डिवाइडेड बाय बत्तीस सौ, बताइए क्या आ रहा है। हाँ twelve point sixteen, twelve point one six ले लो, कहानी खत्म करो। तो अब यहां पे जो आएगा ना क्लोजिंग स्टॉक वो आएगा चार सौ इंटू में ट्वेल्व पॉइंट वन सिक्स। आप पूरा मल्टीप्लाई कर लो उसे, बताओ क्या बनता है। अड़तालीस बासठ कर लेते हैं। अब इसे करिए ऐड, छत्तीस, अब इसको भी प्लस कर दीजिए, ये कॉस्ट ऑफ सेल्स आ गया, यही पूछा था, also find cost of sales. पैंतालीस कितने, सात सौ अड़तीस। इसमें नो, दो नोट डलेंगे। नोट नंबर वन कि जो प्लांट पे हमारा लॉस हुआ था taken as abnormal loss not consider in the cost sheet. Note number two, income tax हमारा फाइनेंस का खर्चा है इसलिए यहाँ पे नहीं लिया गया। इसका आंसर अगर उसे आप नॉर्मली मानते हो ना प्लांट का, तो वहाँ पे देखो आंसर क्या बदलाव होगा। बदलाव ये होगा जो अड़तीस नौ सौ है ना, ये अड़तीस नौ सौ में यहाँ पे और हमारा ये खर्चा जो था कितने का, तीन सौ का जुड़ जाएगा, तो अड़तीस नौ सौ और तीन सौ कितने हो जाएँगे, उनतालीस दो सौ, और इसको डिवाइड करना पड़ेगा बत्तीस सौ, तो रेट क्या है बताओ, टू फाइव, बारह पॉइंट टू फाइव। तो ऐसे सिचुएशन में ट्वेल्व पॉइंट टू फाइव से इसको मल्टीप्लाई कर देंगे हम, और फिर यहाँ जो आएगा वो कहानी कुछ और आएगा, टू फाइव से बिल्कुल एग्जैक्ट नंबर आ जाएगा। तो हमें नंबर पे नहीं जाना, जो हमने किया उसको क्या डाल दिया हमने, नोट डाल दिया। क्वेश्चन में कहता था कॉस्ट शीट बनाइए आपका production cost per unit goods manufacturing by the company month July, तो पर यूनिट भी निकालना है, तो जो मैन्युफैक्चरिंग किया है तो यही मैंने निकाल तो दिया। पर यूनिट क्या था ये मैन्युफैक्चरिंग का, बारह पॉइंट वन सिक्स भी हो सकता है, बारह पॉइंट टू फाइव भी हो सकता है, डिपेंड ऑन कि आप उस तीन सौ को क्या मानते हैं। तीन हजार यूनिट प्रोडक्शन की है, बच्चे कह रहे हैं सर प्रोडक्शन की यूनिट तीन हजार यूनिट है, मैंने गलत पढ़ लिया नंबर, अरे गड़बड़ करवा दिया, सब गलत, दोबारा करते हैं अब। सर प्रोडक्शन दे रखा है तो सेल्स यूनिट नहीं पता था, तो प्रोडक्शन कितने यूनिट है, तीन हजार। अब सेल्स तो वैसे भी नहीं निकलना, प्रोडक्शन तीन हजार यूनिट दे रखा है, कॉस्ट कितना आ रहा है हमारा अड़तीस नौ सौ डिवाइडेड बाय तीन हजार। अब निकालो कॉस्ट क्या है, एक कॉस्ट ये आएगा, क्या आया ट्वेल्व पॉइंट नाइन सिक्स, और एक कॉस्ट ये भी आ सकता है उनतालीस दो सौ, वैसे ये होगा नहीं, तीन हजार, क्या आया ये ज़ीरो सिक्स, ये तो अजम्पशन के ऊपर है, मैं ट्वेल्व पॉइंट नाइन सिक्स ले रहा हूँ, ठीक है, ट्वेल्व पॉइंट नाइन सिक्स सबको काटो अब, तो ये होगा सर चार सौ इंटू ट्वेल्व पॉइंट नाइन सिक्स। अब बताइए पिचासी कर दे, इक्यावन पिचासी। अब बताइए छत्तीस पाँच सौ पंद्रह। अब ये कुछ सैंतीस चार सौ, अब ये बिल्कुल ठीक, ठीक है। पर यूनिट कॉस्ट पूछा है, क्या है हमारा सर, ये है। दो क्वेश्चन क्या पूछता है, कॉस्ट शीट बनाइए, production cost per unit goods manufactured by the company, और लास्ट में बोलता है कॉस्ट शीट। तो सारी चीजें निकाल दी, ऑल्दो जो एग्जामिनर को चाहिए होगा वो लिख देंगे। लेकिन आप एग्जाम में ना एक कोशिश और करेंगे कि जैसे जो जो पूछा हुआ है, जैसे बोलता है कि cost sheet total cost of production, total cost of production, तो नीचे एक ना आंसर भी लिख दीजिएगा। ये पूरा सॉल्व करने के बाद answer total cost of production जो आ गया हमारा, जैसे कि आ गया अड़तीस नौ सौ। उसके बाद बोला कि कॉस्ट पर यूनिट सीपीयू आ गया ट्वेल्व पॉइंट नाइन सिक्स। ये एक ना लिख भी दीजिए अलग से नीचे आंसर, ताकि एग्जामिनर को हाईलाइटेड रहे कि जो क्वेश्चन में रिक्वायरमेंट थे बच्चे ने बता तो दिया और कैसे बताया वो इस वे में बताया है। इसमें मार्क्स कटने के चांसेस आपके ना के बराबर होते हैं और नोट देना जरूरी है आपको। क्लियर? हमें कैसे पता चलेगा कि नॉर्मल है कि एबनॉर्मल है? जितने भी फिक्स एसेट्स के लॉसेस होते हैं ना, वो सारा एबनॉर्मल ही माना जाता है। क्लियर? चलिए सर, इसके बाद हमारा सवाल था ये पंद्रह और एक ये सवाल था, ये भी हो जाएगा। तो लगभग हमारा ये चैप्टर होता है मेरी तरफ से खत्म। आपके बुक के अंदर सवाल दे रखे हैं, बुक के सवाल के क्वेश्चन प्रैक्टिस कर सकते हैं। बाकी मैंने जो सवाल मैंने दिए थे इसके सॉल्यूशन भी दे दिए, कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चन भी मैं प्रैक्टिस के लिए अब डालूँगा उसके अंदर, आ, जिसके के आंसर मैं दे दूँगा अब।